Okay okay, hi hello hi hello hi. एक सेकंड में Telegram पे अपडेट कर दूं कि भैया हम लाइव आ चुके हैं, क्योंकि आज है हमारा जीवन का आखिरी social science, मतलब जीवन में तुम आखिरी और social science का पेपर देने वाले हो, अनलेस एंड अनटिल तुम इलेवन ट्वेल्थ में ह्यूमैनिटी स्ट्रीम चूज करते हो, तो तुम्हारा ये लाइफ का लास्ट social science का पेपर है, ठीक है। और उसकी ये लास्ट लाइव स्ट्रीम है जो हमारे चैनल के ऊपर कर रहे हैं। इसके बाद एक प्रेजेंटेशन के ऊपर वीडियो आएगा तो आएगा, उसके अलावा और कोई वीडियोस अलाइन नहीं किए गए हैं, क्योंकि आठ आठ दस दस घंटे आखिरी दिन किसी की स्ट्रीम देखना मेरे, मतलब मैं पर्सनली होता तो मैं नहीं करता, डेफिनेटली कुछ बच्चों को हेल्प हो रही है उससे, पर एक्चुअली इससे होता क्या है कि हमारे पास जो सेल्फ स्टडी का टाइम होता है वो थोड़ा सा कम पड़ जाता है। बट आज हम वो चीज नहीं करने वाले, आज हम फटाफट एक से डेढ़ घंटे के अंदर अंदर सारे हमारे जो padhle के वन पेज नोट्स है जो हमने बहुत ही खूबसूरत तरीके से बना रखे हैं, इनके थ्रू अपना रिवीजन कर लेंगे। अब ये रिवीजन ऐसा नहीं होगा कि तुमको कुछ नहीं आता तो तुमको इससे कुछ आने लग जाएगा, ठीक है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है साल भर की पढ़ाई हम एक घंटे में जीरो से लेकर हंड्रेड तक नहीं कर सकते। हाँ, हम सेवेंटी से हंड्रेड कर सकते हैं, सिक्सटी से हंड्रेड कर सकते हैं, एटी से हंड्रेड कर सकते हैं, नाइंटी से हंड्रेड कर सकते हैं, पर जीरो से हंड्रेड पॉसिबल है ही नहीं। तो अगर तुम जीरो पे हो तो मैं तुमको रिकमेंड करता हूं, देखो मैं नहीं चाहता हूं कि तुम्हारा किसी भी सेशन से टाइम वेस्ट हो, भले इससे व्यूइंग बढ़ जाएगी, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, पर मैं तुमको रिकमेंड करता हूं कि अगर तुमने बिल्कुल कुछ नहीं पढ़ा है तो अभी पीवाईक्यूज प्रैक्टिस कर लो, ठीक है, जो तुमको Telegram पे देखने को मिल जाएंगे। बट ये ये चैट थोड़ी बड़ी कर देना और ये वाली हटा देना भले। तो आज हम देखने वाले हैं पूरा का पूरा social science एक घंटे के अंदर अंदर। और तुम लोग मुझे बताओ चैट के अंदर पहले क्या हालचाल चल रहा है भाई, बिल्कुल आग वाग लगा देनी आज तो, बिल्कुल सबको लेके आ जाओ, अपने जितने भी दोस्त हैं, अपने परिवार वालों को भी बिठा लो, मम्मी पापा को बिठा लो, बोलो कि आप भी देखो बैठ के जबरदस्ती। ओके, अब का लेट हो यार, आ तो गए। चलो इधर ना वो एनालिटिक्स लगा देना लाइव वाला। चलो, बहुत ही सुंदर, बहुत ही शानदार। और आज हम बिल्कुल पूरे मूड में आए हैं भाई आग लगाने के लिए, तो हम स्टार्ट कर देंगे फटाफट। पर पहले तुम लोगों को चैट के अंदर पूरा जोश दिखाना पड़ेगा कि बहुत खतरनाक है, क्योंकि डरने वरना से कुछ नहीं होगा। देखो मेरी बात सुनो, अब तो छह बज गई है, है ना, अब तुमको डर लग रहा है कि भैया कुछ नहीं आ रहा, ये नहीं आ रहा, तो अब तो वैसे ही हमारे पास में ज्यादा ऑप्शन बचा नहीं है, तो फालतू डर के दिमाग खराब करने से कोई मतलब है नहीं। भैया ये बोलना बहुत आसान है पर पेपर देने आप नहीं जा रहे हो, हम जा रहे हो, ठीक है, मुझे पता है, मैं भी गया था पेपर देने के लिए और फिर मैं वापस भी आ गया था, पर मुझे नंबर अच्छा आता, मुझे दस में से दस आता है, इसीलिए मतलब मेरे टाइम पे वो सीजीपी सिस्टम चल रहा था, ठीक है। चलो पांच हजार लाइव व्यूइंग हमने क्रॉस कर ली है चालू होते सही, दैट्स वेरी नाइस। और आज इस एक घंटे को बिल्कुल तोड़ फोड़ तरीके से करेंगे, और छोटा सेशन है इसलिए एनर्जी बहुत तेज होगी, तो पहले तो हम लोग थोड़ा सा जॉगिंग करके ऐसे तैयार हो जाते हैं, ठीक है। चलो थोड़ा सा थोड़ा सा पंप अप कर देते हैं अपने आप को, ठीक है, कि हम बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। और मैं बहुत एक्साइटेड हूं इसके लिए, क्योंकि हम बहुत फटाफट चीजें डिस्कस करने वाले हैं। आ, चलो कोई पर्टिकुलर समस्या हो तो बताओ चैट के अंदर। भैया you are too cute handsome है, जितनी भी तारीफ है ये तुम लोग भर भर के करना कल, ठीक है। कल जब पेपर देख के आओ तुम्हें पेपर में सच में मजा आए तब तारीफ करना, तब Instagram पे स्टोरियां चढ़ाना लग जाना कि ये हमारे प्रणय भैया है, ठीक है। मैं सबकी स्टोरी रीशेयर करूंगा, ठीक है, सबको बराबर का मौका मिलेगा। पर आज हम मेनली इस पे डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। आज किसी की क्यूटनेस काम नहीं आने वाली है, किसी की कोई हैंडसमनेस, हैंडसमनेस क्या होता है यार भैया, चाहे जो चाहे जो मत बोला करो। चलो एनी विच वेज, पूरी एनर्जी के साथ में बिल्कुल आग तैयारी करने के लिए हम तैयार हैं। कितने लोग देख रहे हैं भाई, बहुत तगड़ी बात है भाई, बहुत ही शानदार। तो आज हम कंप्लीट कर लेंगे। सबसे पहले किससे स्टार्ट करें बताओ चैट के अंदर। पहले हमेशा देखो, मुझे तुम लोगों का ट्रेंड पता है, तुमको सबसे पहले History पढ़नी है तो सबसे पहले History कर लेते हैं। अच्छा, आज हमने तीन बजे एक और सेशन किया था जिसमें हमने सारे डेट्स डिस्कस कर ली। मात्र सत्रह से अठारह मिनट का सेशन है, तुम्हारे पूरी की पूरी डेट्स उसमें कवर हो जाएंगी। उसकी जो पीडीएफ है वो तुमको इस सेशन के बाद में Telegram पे मिल जाएगी। तो कंटेंट की कोई कमी नहीं है, मतलब जितना पढ़ना उतना पढ़ लो, तुमको समस्या ही नहीं जीवन के अंदर, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया। तो अब सब लोग तैयार हो? पहले बताओ कोई पर्टिकुलर समस्या चल रही है जीवन के अंदर अभी अभी हाल फिलहाल में समस्या क्या चल रही है? कुछ ऐसा है जो भैया बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा है, मतलब आपके सारे सेशन देख ले फिर भी हमारे कुछ पल्ले नहीं पड़ रहा है, हम बिल्कुल बर्बाद ही होने वाले हैं, ऐसा कोई लग रहा है कि सब लोग थोड़ी ठीक ठाक पोजीशन पे आ चुके हो? मैं पहले चैट देख लूं, तुम्हारी हालत समझ लूं पहले, मैं आके बड़बड़ करके पढ़ा के चले जाऊं वो मुझे नहीं चाहिए, ठीक है। लेस मोटिवेशन, अरे भाई अगर तुम आखिरी के छह घंटे में सेल्फ मोटिवेशन नहीं ला पा रहे हो तो पिछले एक साल में तुमने क्या किया, ठीक है। समझो मेरी बात, अब मोटिवेशन मोटिवेशन नहीं चाहिए, अब बस आग चाहिए। हो गया मोटिवेशन का जमाना, अब मोटिवेशनल वीडियो मत देखना, अब मोटिवेशनल वीडियो से मोटिवेशन नहीं आएगा, अब मोटिवेशनल वीडियो से वो पंद्रह मिनट तुम्हारे वेस्ट होंगे जो तुम पंद्रह मिनट में एक आंसर याद करके तीन नंबर ला सकते थे, ठीक है। तो अभी मोटिवेशन नहीं चाहिए, अभी बस ये चाहिए कि मैं तो कर ही लूंगा। फिर भले डिमोटिवेटेड हो, मोटिवेटेड हो, फेक मोटिवेशन लाओ अपने अंदर। देखो फेक मोटिवेशन भी असली मोटिवेशन बन जाता है। तुम बोलोगे कि भाई मैं तो कर ही लूंगा, ठीक है, मैं तो ये कर लूंगा, मेरे को कुछ नहीं आ रहा, मैं सब करके जाऊंगा। अरे ये कॉन्फिडेंस रखो ना, जिसको कुछ नहीं आता वो बच्चा भी तो जाके पूरे कॉन्फिडेंस पेपर देता है, तो तुमने तो फिर भी पढ़ रखा है यार, काई का लैक ऑफ कॉन्फिडेंस भाई। आग वाग लगा देंगे, वेबसाइट ओपन नहीं हो रहा है। देखो वेबसाइट में तुम लोगों ने इतना भरमार प्यार दिया है ना, मतलब इतना ट्रैफिक है वेबसाइट के ऊपर कि वेबसाइट का जो सर्वर है वो डाउन हो गया, मतलब पूरे फटे पड़े, ठीक है। जो हमारी टेक्निकल टीम है वहां से मेरे पास कॉल आया कि भैया ये क्या करते, मतलब वो तो भैया नहीं बोलते, पर ये क्या कर दिया तुमने, तो मैंने बोला हम नहीं करते, हमारे जो साथ वाले जो हमारे प्यारे प्यारे दोस्त भाई है ना वो कर लेता है ऐसा। पर इसलिए उसको टैकल करने के लिए Telegram पे सब कुछ डाल दिया है, क्योंकि ऐसा नहीं होना चाहिए कि वेबसाइट के चक्कर में तुम्हारी कोई कमी हो। चलो स्टार्ट करते हैं फटाफट। चलो भाई बहुत ही तगड़ी बात है, बहुत ही शानदार। हम हमारी लाइव व्यूइंग कितनी चल रही है एक बार मैं चेक कर लेता हूं, उसके बाद हम स्टार्ट कर देंगे। हमसे ज्यादा तगड़ी लाइव स्ट्रीम जो, ओ भाई साहब साढ़े छह हजार लोग लाइव देख रहे हैं, सब लोग आ चुके हैं, तो हम तैयार कर देते हैं फटाफट। Let's begin this live stream फटाफट। पहले तो दस हजार लाइक्स का टारगेट हिट कर दो। अच्छा एक चीज और मैं तुम लोगों से पूछने वाला हूं इसके बीच में, ठीक है, डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने एक फॉर्म डाल रखा है, ठीक है। मतलब इस फॉर्म के अंदर ना हमने पूछा है कि तुम्हारा टेंथ के बाद तुमको पढ़ने का जो सफर है वो तुम्हारा कैसा रहेगा, क्योंकि तुम्हारी मेन एग्जाम कल ही है, ठीक है, उसके बाद में फिर Hindi का पेपर बचा है बस। तो ये तुम्हारा फॉर्म हार्डली तुम्हारे दस सेकंड लगेंगे, पर डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है, ठीक है, ये वीडियो है अपना, ठीक है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है, इस लिंक पे क्लिक करो, ये जो पहली वाली है, और इस लिंक से तुम ना ये थोड़ा आइडिया दे सकते हो मुझे कि भैया तुम इलेवेंथ में क्या करने वाले हो, ठीक है, कौन सी स्ट्रीम लोगे, Maths Science लोगे, बायोलॉजी Maths लोगे, कॉमर्स लोगे, मतलब पीसीएम या पीसीबी लोगे, कॉमर्स लोगे, और तुम्हारे प्लान्स क्या है, जेई का प्लान है, नीट का प्लान है या फिर सीयूईटी का प्लान है। ये तुम डिस्क्रिप्शन में जो फॉर्म है उसमें भर के बता सकते हो। मैं ज्यादा इसके ऊपर अभी फोकस नहीं करूंगा, अभी हमारा मेन फोकस है नेशनलिज्म इन इंडिया। चलो स्टार्ट कर दे, क्या कर दे स्टार्ट भाई, बोलो जल्दी से चिल्ला के बोलो। ये शुरू के दस मिनट बस तुमको है ना थोड़ा पंप अप करने के लिए होता है और सारी जनता को यहाँ पे इकट्ठा करने के लिए होता है। बाद के जो हमारे पूरा समय होगा उसमें हम सिर्फ कर रहे होंगे। और ये हमारा चैनल के स्टैट्स है, लाइव स्टैट्स, ठीक है, कहां तक पहुंच गए हम भैया देख ले जरा, बहुत ही सुंदर, तीन लाख। वैसे हम, मुझे उम्मीद तो है कि हम अभी भी कर सकते हैं, ठीक है, ये बहुत ही तेजी से बढ़ते जा रहे हैं और इसी तेजी को हम आगे बरकरार रखेंगे। तुम लोग अपने सारे भाई बहन जितने भी दोस्त वोस्त हैं सबको उठा लाओ और सबसे सब्सक्राइब करो। तो चलो लेट्स बिगिन नेशनल इन इंडिया। ये जो वन पेज नोट्स हैं फिर से बता दूं तुमको Telegram पे इस सेशन के बाद में मिल जाएंगे, सेशन खत्म होते से मैं अपलोड कर दूंगा, ठीक है, या शायद कर भी चुका हूं मैं ऑलरेडी, तो एक बार चेक कर लेना तुम जाके, ठीक है। कर दे स्टार्ट, हाँ ना बोल दो भाई, चैट के अंदर आना बोल दो। चलो थोड़ी भाई वाली फील लेके आते हैं वापस से, ठीक है, yes yes come on come on, थोड़ा सा बॉक्सिंग वाली लेके आते हैं। आज तो मैंने नए जूते भी खरीद लिए भाई, तो मैं पूरी फील्ड में हूं आज। <laughs> भैया यार ओके चलो स्टार्ट कर देते हैं। सबसे पहला भाई नेशनलिज्म इन इंडिया, ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, ये सारे टॉपिक वाइज ऐसे क्वेश्चन है जो तुमसे पूछे जा सकते हैं। फीलिंग ऑफ नेशनलिज्म, भैया लोगों को पता किसी लगा कि हम साथ में आए, ठीक है, भैया लोगों को एकदम से ऐसी क्या दिमाग के अंदर चेत गई भावना कि यार हमको साथ में आके लड़ना है अंग्रेजों के खिलाफ, ऐसा क्या हो गया, ठीक है, मतलब एकदम से क्या हुआ कि लोग साथ, सब साथ में आ गए, ठीक है। तो भाई इसका रीजन है कि सब लोग जो है ना अलग अलग ग्रुप्स में थे, ठीक है भाई, सबके अपने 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 ग्रुप्स बने हुए थे, पर इन लोगों को इकट्ठा कैसे किया हमने, इन लोगों को इकट्ठा किया इनकी हमारी सबकी एक भावना से। हमारी एक भावना क्या थी कि हम दब दब के जी रहे थे, चाहे वो अमीर हो चाहे वो गरीब हो, सबके सब दब दब के जी रहे थे, और दब दब के जीना ये जो चीज है ये सब में कॉमन थी, तो हमने इस कॉमन चीज को अपना के सबको इकट्ठा कर लिया, ठीक है। दब दब के जीना, sense of being oppressed under colonialism, colonialism मतलब कि वो जो अंग्रेज हमारे ऊपर शासन कर रहे हैं, ठीक है, इससे एक बॉन्ड बना, ठीक है, जिससे सारे ग्रुप साथ में आ गए। आ गई बात समझ में? बहुत बढ़िया, पहला टॉपिक यहीं खत्म हो गया, ठीक है। अब देखो क्या हुआ, वर्ल्ड वॉर वन के बाद में क्या क्या चेंजेस आए। वर्ल्ड वॉर वन के टाइम पे ना बहुत सारी दिक्कतें चल रही थी, हमारे इंडियंस जितने भी थे उनके साथ भी दिक्कत चल रही थी, पूरी दुनिया में दिक्कत चल रही थी। अब दिक्कत क्या हुई कि अंग्रेज आए और जबरदस्ती हमारे घर से ले गए। मान लो कि मैं मैं बैठा हूं अपने घर में और अंग्रेज आए, ठक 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 ठक, मैं हाँ भाई क्या हुआ, अंग्रेज बोलते कि चलो आर्मी में भर्ती कर लो हमारे साथ। मैं मेरे को आने नहीं तुम्हारे साथ, अरे मुझे पकड़ के ले गए, अरे भैया, मतलब तुम समझ रहे हो, जबरदस्ती उठा उठा के आर्मी में भर दिया, ठीक है। हमारे इंडियंस इंडियंस जो थे, इंडियन हाउस होल्ड होते, मतलब मेरे जैसे लोग या मेरे बड़े भैया, मेरे पापा, जितने भी लोग थोड़े से दिख रहे थे कि आर्मी में डालने लगा, सबको जबरदस्ती आर्मी में भर्ती कर दिया। मेरी इच्छा हो या ना हो, मुझे आर्मी में जाना पड़ेगा और इनके लिए अपना खून बहाना पड़ेगा। मैं क्यों बहाऊं अपना खून, पर यह करना जरूरी था। तो ये समस्या बहुत बड़ी आई। पर लोगों को लगा कि यार चलो वर्ल्ड वॉर वन खत्म हो जाएगा तो थोड़ी शांति आ जाएगी, पर और नहीं आई, और दिमाग खराब हो गया, और बुरा हाल हो गया। क्यों? क्योंकि वॉर खत्म हुआ, पैसा खत्म हो गया सरकार के पास, सरकार के पास पैसा खत्म हो गया, तो सरकार ने क्या किया, लोगों से टैक्स लेना चालू कर दिया, और लोगों से टैक्स लेना चालू कर दिया तो लोग और गरीब हो गए, मतलब जो ऑलरेडी गरीब है वो और गरीब होने लग गया, ठीक है। और फिर सोने पर सुहागा भी आ गया, ठीक है। क्या सोने पर सुहागा आया? आ, इसी समय पे, इसी समय पे क्या हुआ कि आ, एक क्रॉप फेलियर भी हो गया, ठीक है।
क्रॉप फेलियर भी हो गया। तो इसी समय के अराउंड और दिक्कतें आ गई, मतलब पहले ही भुखमरी से लोग मर रहे हैं, ऊपर से तुम टैक्स भी बढ़ा दो, मतलब चित्त भी तुम्हारी पट भी तुम्हारा, और हम बेचारे बेवकूफ, ठीक है। देखो ये पीडीएफ ना बहुत ही बड़ी है, इसलिए थोड़ा लैग करेगा, तो मैं <laughs> तुम लोग समझ जाओ, ठीक है। तुम टेक्निकल बंदे हो, तुमको सब पता है, फोन वोन चलाता आता तुमको, ठीक है, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं। वैसे टेक्निकल तो मैं भी हूं यार, हमने भी टेक चैनल चला रखे हैं, <laughs> ठीक है। चलो फिर idea of satyagraha, Mahatma Gandhi South Africa से जनवरी 1915 में वापस आए, ये एक क्वेश्चन तुम्हारे यहीं तैयार हो गया, ठीक है। अब जब वो यहां आए तो उनको, उन्होंने सोचा कि यार उन्होंने वहां पर साउथ अफ्रीका में सत्याग्रह का आइडिया अपना रखा था। सत्याग्रह का आइडिया क्या है? नॉन वायलेंस से साथ में काम करना, मतलब मास एजिटेशन। मास का मतलब कि बहुत सारी जनता को एक कॉज के लिए साथ में इकट्ठा करना और बिना हथियार उठाए लड़ाई करना। तो गांधी जी को लगा कि ये चीज, अच्छा ये समझ में आ रहा है ना तुमको, पढ़ने में आ रहा है ना, पढ़ने में आ रहा है, आ ही रहा होगा यार, वरना अभी तक तो बोल ही देते हैं। थोड़ा एच डी एच डी में चला लो यार, मतलब इससे तुम करोगे तो फट जाएगा ये स्क्रीन, स्क्रीन फट जाएगी अंदर से, वो आग वाग निकलने लग जाएगी। तो महात्मा गांधी को लगा कि यार नॉन वायलेंस कर लेंगे तो काम हो जाएगा। तो गांधी जी ने ना यहां पर तीन सक्सेसफुल, ये मुझे लगा इंदिरा गांधी लिखा है, ये coming to India Gandhi fought three successful struggles. तो तीन आ, सत्याग्रह किए। सबसे पहले ये जो डेट है ये 1917 है, ठीक है। तो 1917 में चंपारण और खेड़ा और 1918 में अहमदाबाद, ठीक है। चंपारण वाला किसके लिए हुआ था फटाफट बताओ चैट के अंदर, चंपारण वाला किसके लिए हुआ था जल्दी से बताओ। खेड़ा वाला किसके लिए हुआ था और अहमदाबाद वाला किसके लिए हुआ था? कौन सा वर्कर्स के लिए हुआ था, कौन सा प्लांटेशन, कौन सा पेजेंट्स के लिए हुआ था, बताओ फटाफट। कौन सा इंडिगो प्लांटेशन वर्कर्स के लिए हुआ था, जल्दी बताओ चैट के अंदर। बहुत ही बढ़िया, ठीक है। तो ये चीज क्लियर हो गई, तो एक क्वेश्चन और तुम्हारा क्लियर हो गया। अब भैया इसके बाद में आती कहानी रोलेट एक्ट की। रोलेट एक्ट क्या था? रोलेट एक्ट का मतलब यह था कि कुछ भी तुम, मतलब सरकार बिना बोले किसी को भी जेल में पटक देगी। मतलब मैं अच्छा वाला रास्ते से जा रहा था, ठीक है, अब एकदम से सरकार आई और मुझे जेल में पटक दिया। अब मुझे पता है भी नहीं, ठीक है, मैं तो भेलपूरी खा रहा था, ठीक है, अब उनको पता नहीं किस बात की मिर्ची लगी जो मुझे उठा के ले गए, पर वो बताएंगे नहीं कि उनको किस बात की मिर्ची लगी ना, वो मेरे मुझे इंसाफ देंगे, ठीक है, वो बस बोल देंगे तुझे जेल में जाना है, तू बाहर क्यों निकला। मतलब कुल मिला के कहने का मतलब यह है कि अगर कुछ लोग साथ में बाहर निकलते दिख गए और सरकार की मर्जी हुई, सरकार का दिमाग खराब हो गया कि इसको जेल में डालना, तो पुलिस बिना किसी डिटेंशन के, बिना किसी ट्रायल के, बिना इंसाफ दिए उनको दो साल के लिए जेल में पटक सकती है। अब गांधी जी को लगा भाई ये तो कोई बात नहीं होती है, मतलब क्या लोग भेलपूरी खाना बंद कर देंगे क्या, ठीक है। तो इसलिए क्या किया, इसलिए क्या किया गया, रोलेट सत्याग्रह लॉन्च किया। तो अभी तक गांधी जी ने तीन सत्याग्रह लॉन्च किए, वो सक्सेसफुल हुए, तो उनको लगा कि यार सत्याग्रह वाली काम चीज तो काम कर रही है, तो अपन इसको थोड़े बड़े लेवल पे कर लेते हैं, है ना। अभी उन्होंने क्या किया, चंपारण में जो कुछ लोग थे, खेड़ा में जो कुछ लोग थे, अहमदाबाद में कुछ लोग थे, तो कुछ कुछ लोगों के लिए सत्याग्रह लॉन्च किया। अब उनको ऐसा चमका कि हम एक काम कर लेते हैं, हम बड़े लेवल पे सत्याग्रह लॉन्च करते हैं। अब रोलेट एक्ट जो था, इससे तो बहुत सारे लोग परेशान थे, यहां पर तो सिर्फ कुछ कुछ लोग परेशान थे, रोलेट एक्ट से बहुत सारे लोग परेशान थे। तो उन्होंने सोचा कि एक काम करते हैं, रोलेट सत्याग्रह लॉन्च करते हैं। मतलब इस जो घटिया लॉ ये लेके आ गए अपने मन मर्जी के हिसाब से, जिसके थ्रू हम भेलपूरी नहीं खा पा रहे हैं, उसके खिलाफ एक सत्याग्रह लॉन्च कर देते हैं, ठीक है। अब उस सत्याग्रह में क्या हुआ, इसको थोड़ा और जूम कर देता हूं, हो रहा है कि नहीं हो रहा है, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। इस सत्याग्रह में क्या हुआ, ये स्टार्ट कैसे हुआ, देखो ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, चले जा पहले ऊपर चले जा, वरना बाद में हैंग होगा। हाँ ठीक है, ये कैसे स्टार्ट हो भैया? 6 अप्रैल को स्टार्ट हुआ ये। कैसे? हड़ताल के साथ में सबसे पहले हड़ताल की गई, ठीक है। रैली वैली ऑर्गेनाइज, अरे पीला कलर, हाँ, रैली ऑर्गेनाइज की गई और लोकल लीडर्स को पिक कर लिया गया यहाँ से उठा के। आ, मतलब इससे क्या हुआ कि लोकल लीडर जो अमृतसर के थे, सरकार ने उनको उठा लिया, ठीक है। अब क्या दिक्कत हुई भैया? अब हुआ जलियांवाला बाग मैसेकर, ठीक है, जलियांवाला बाग हत्याकांड। यहां पर क्या हुआ कि लोग जो थे बैसाखी के दिन 13 अप्रैल 1919 को बैसाखी का अवसर था, लोग बेचारे वहां पर आराम से, ठीक है, मिलने जुलने आए थे, ठीक है, मतलब कि रिश्तेदारों से मिलने, ऐसी बातचीत करने। पर उस टाइम पे क्या हुआ था, यहां पर, यहां पर जब ये रोलेट सत्याग्रह चालू हुआ ना, तो क्या हुआ, रोलेट सत्याग्रह चालू हुआ तब क्या हुआ था कि कुछ लोगों, मतलब पुलिस, रोलेट सत्याग्रह हुआ, उसके बाद ब्रिटिशर्स ने क्या किया कि थोड़ा सप्रेस करना चालू किया। अब ब्रिटिशर्स ने उस चक्कर में किसी को मार दिया होगा, है ना, किसी के साथ में दस, 10 अप्रैल वाले दिन क्या हुआ था, किसी को क्या हुआ था 10 अप्रैल को, अरे 10 अप्रैल को क्या हुआ था, ठीक है, 10 अप्रैल को कुछ हो गया था, है ना, तो उसके चक्कर में क्या हुआ, हाँ वही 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 जो तो चार्ट बता रहा हूं। तो बेसिकली 10 अप्रैल को कुछ, 10 अप्रैल को एक थोड़ा सा लड़ाई झगड़ा हो गया था, तो उसके कारण क्या हुआ कि जनरल डायर ने मार्शल लॉ इंपोज कर दिया। मार्शल लॉ इंपोज कर दिया, इसका मतलब यह है कि अब उनकी चलेगी और वो ओपन फायर कर सकते हैं। ऊप्स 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 ऊप्स, थोड़ा ताड़ी बहुत करता हूं मैं, ठीक है। तो अब 13 अप्रैल 1919 को लोग जलियांवाला बाग के अंदर इकट्ठे हुए ऐसी त्योहार मनाने के लिए, और जनरल डायर बेवकूफ को लगा कि ये लोग यहां पे कुछ उल्टा सीधा वो करने आए हैं, तो जनरल डायर गया, उसने जलियांवाला बाग के अंदर गेट जितने भी थे एग्जिट बंद कर दिया और धड़ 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 ओपन फायर चालू कर दिया, और लोगों के वहां पर सबकी हत्या हो गई, सैकड़ों लोग मर गए, कुछ गोली लगने के कारण मरे, कुछ भगदड़ में मर गए, कुछ टेंशन, कुछ हो सकता है कि पैनिक से मर गए, मतलब मरे ऐसे कि परेशान हो गए, ठीक है। कितना बड़ा ट्रॉमा रहा होगा ये, लोग बेचारे आए होंगे अपने अपने गांव से यहां पर सेलिब्रेट करने के लिए, अपने बच्चों को छोड़ के आए होंगे, ठीक है, अपने पेरेंट्स को छोड़ के आए होंगे कि चलो मम्मी पापा मैं थोड़ा सेलिब्रेशन करके आता हूं थोड़ी देर में, ठीक है। कुछ लोग ऐसे मार्केट से घूमते घूमते आ गए होंगे कि चलो हम एक काम करते हैं, हम जलियांवाला बाग में चल चलते बैसाखी का अवसर चल रहा है तो थोड़ा बहुत मना के आ जाएंगे सेलिब्रेशन करके। ऐसे में अपने घर वालों को, बीवी बच्चों को घर छोड़ के आ गए होंगे बहुत सारे लोग। वहां गए तो वहां से पता चला कि ये लोग तो वापस ही नहीं आ पाए। क्यों? क्योंकि इस मूर्ख आदमी ने, कहां गया वो जनरल डायर, जनरल डायर, ठीक है, तो जनरल डायर ने क्या किया, जाके सबको मार दिया। और ये गधा ऐसा बोलता है कि ये मैंने इसलिए किया ताकि तुम सबको सबक मिले। अबे जूते से मारेंगे तुझे, ठीक है, स्केचर्स, वुडलैंड, नाइकी, एडिडास सबके जूते निकल जाएंगे और तुझे इतना पीटेंगे ना कि हिल भी नहीं पाएगा अपनी जगह से। अब जलियांवाला बाग का हत्याकांड हुआ, उसके बाद में लोगों की तो सनक गई, लोगों ने सोचा कि यार तुम तो मिलकर कुछ भी कर दोगे, मतलब तुमने तो अब, अब तो हद पार कर दी। तो लोग आ गए सड़कों पे, गवर्नमेंट ने और ज्यादा उंगली की, ठीक है, गवर्नमेंट ने और उनको ज्यादा सप्रेस करने की कोशिश की, ठीक है, लोगों का गुस्सा आया, लोगों को गुस्सा आया तो लोग सड़कों पे आ गए, सरकार ने उनको और चुप कराने के लिए और ऊपर से प्रेशर डाला। अब गांधी जी ने ये सारी चीज देखी, ऊपर से गांधी जी को लगा कि यार इसके कारण तो वायलेंस हो रहा है और हम वायलेंस चाहते ही नहीं, तो इसलिए गांधी जी ने कॉल ऑफ कर लिया मूवमेंट को, ठीक है। तो अब गांधी जी को ऐसा रियलाइज हुआ, सबसे पहले, सबसे पहली जो उनकी सीख थी वो रियलाइज हुआ कि उनको सारे रिलीजन्स को साथ में लेके चलना है, तभी जाके कुछ ना कुछ हो सकता है इस देश में, ठीक है।
अब इसी समय पे एक और इशू चल रहा था जिसको हम बोलते हैं खिलाफत इशू। खिलाफत इशू क्या है? वर्ल्ड वॉर वन खत्म हुआ, वर्ल्ड वॉर वन खत्म हुआ तो ऑटोमन टर्की जो थे उनकी डिफीट हो गई। अब लोगों के बीच में ऐसे अफवाह फैल गई कि भैया ऑटोमन टर्की जो है, जो ऑटोमन एम्पायर, देखो मैं तुम लोगों के भी चैट कम ले रहा हूं, वो इसलिए ले रहा हूं ताकि मैं इस सेशन को ज्यादा क्रिस्प बना पाऊं। चैट वैट हम कल भर के कर लेंगे, पर अभी मैं चाह रहा हूं कि मैं क्रिस्प कंटेंट बना पाऊं ताकि एक घंटे बाद भी कोई इसको देखे तो वो ये नहीं सोचे कि अरे तो चैट में ही बात कर रहे भैया सर, ठीक है। उनका मेन काम पढ़ना है, आज हम मेन काम पढ़ना कर लेते हैं, ठीक है। और मैं पूरी मस्ती मजाक में ट्राई कर रहा हूं आज भी, ठीक है। चलो अब खिलाफत इशू क्या है देखो। अब अब ऑटोमन एम्पायर जो थे, तो ऐसी अफवाह फैल गई लोगों के बीच में कि एक ऐसी पीस ट्रीटी साइन होने वाली है, हार्श पीस ट्रीटी, जिसके कारण ऑटोमन एम्पायर जो है उनकी सारी पावर्स छीन ली जाएंगी। अब इससे चूंकि ऑटोमन एम्पायर क्या थे, ऑटोमन एम्पायर कौन है, he is the spiritual, he was the spiritual head, ठीक है। तो स्पिरिचुअल हेड थे वो, तो लोगों को लगा कि यार ये हमारे, हमारे जो हेड हैं इनके साथ तो हम ऐसा होने नहीं देंगे कि इनकी पावर छिन जाए, तो लोगों को इसके खिलाफ भी गुस्सा था। तो अब गांधी जी को लगा कि भाई इस इंसिडेंट को और हमारा जो सत्याग्रह का इंसिडेंट है, इन दोनों को अगर हम साथ में मिला दें तो भाई हमारे दो मेजर रिलीजन साथ में आ जाएंगे। तो जो दो लीडर्स थे मोहम्मद अली और शौकत अली, ये गांधी जी के साथ में आए, इन्होंने बोला कि हम मिलकर काम कर लेते हैं। तो यहां से मिलकर काम करने पे स्टार्ट किया गया नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, ठीक है। अभी रॉलेट सत्याग्रह चल रहा था, अब नया आ गया non cooperation movement. Non cooperation movement जो गांधी जी की बुक थी हिंद स्वराज, हिंदी स्वराज नहीं हिंद स्वराज, ठीक है, 1909 में लिखी थी। महात्मा गांधी ने इसमें बोला कि ब्रिटिश गवर्नमेंट जो इंडिया में आई है ना वो सिर्फ हमारे कोऑपरेशन के कारण आई है, ठीक है। जब वो आ रहे थे ना तो हमने उनका साजन जी घर आए वो वाला करके गाना गा के उनका स्वागत कर दिया कि चलो आ जाओ घर में स्वागत कर लो हमारे, ठीक है। अगर हम पहले दिन भगा देते ना कि चल निकल यहां से, ठीक है, अगर हम सिमरन के पिताजी जैसे भगा देते शाहरुख खान को कि भाई तू आई मत यहाँ पे, हमको चाहिए ही नहीं तू, तो पहले ही दिन अगर हम कोऑपरेट करना बंद कर देते तो अंग्रेजों की कोई हिम्मत नहीं होती कि यहाँ पे आके ना एक दुकान भी डाल ले अपनी। पर हमने क्या किया, हमने साजन जी घर आए कर दिया, हमने सबको बुला लिया स्वागत करके, तो सबके सब आ गए, ठीक है। तो अब गांधी जी को रियलाइज हुआ कि हमारी गलती थी, हमने बहुत कोऑपरेट कर लिया, तो अब हम इनके साथ में कोऑपरेशन करना बंद कर देते हैं। तो इसलिए नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट लॉन्च किया गया। इसको खिलाफत क्यों ऐड कर दिया इसमें नाम, ताकि दोनों रिलीजन साथ में आ पाए, दोनों का कॉज तो एक ही है, लड़ना तो एक ही पार्टी के खिलाफ है, ठीक है। चलो तो ये कब चालू हुआ भैया, ये हुआ जनवरी 1921 में चालू, ठीक है। अब कैसे स्टार्ट हुआ देखो, अलग अलग लोकेशन पर अलग अलग चीज हुई, ठीक है। तो सिटी और टाउन्स में क्या हुआ, सिटी और टाउन्स में देखो, मेनली सिटी और टाउन्स में क्या कर सकते हो तुम, स्कूल जा रहे हो स्कूल जाना छोड़ दो, क्योंकि सारी चीजें सरकारी है तो सरकार जो जो भी चीजें प्रोवाइड कर रही है सबको त्याग दो। स्कूल जा रहे हो स्कूल जाना छोड़ दो, ठीक है। जो सरकार ने तुम लोगों को आ, मतलब सरकारी जो भी टीचर्स है नौकरी छोड़ दो, लॉयर्स है तो तुम लॉयर पे जाना लॉयर, मतलब वो करना बंद कर दो, कपड़े आ रहे फॉरेन के, फॉरेन के कपड़े जला दो, इंडियन कपड़े पहनो, तो ये सारी चीजें की, ठीक है, ये सारी चीजें की। इलेक्शंस बॉयकॉट कर दिए गए, ठीक है। इंडियन टेक्सटाइल्स, अब देखो क्या हुआ कि चूंकि हमने बाहर के फॉरेन क्लॉथ बंद कर दिए तो इंडियन हैंडलूम्स का प्रोडक्शन बढ़ गया, है कि नहीं? अरे बढ़ा कि नहीं बढ़ा बताओ चैट के अंदर, सब सही चल रहा है ना चैट में? हाँ ना बोल के बता दिया करो एक बार मेरे को बीच बीच में यार। उप्स सॉरी, मैंने गिरा दिया यार, मैं बहुत ही गंदा बच्चा हूं। और।
ठीक है, है ना, फील आ रही है ना? चलो अब देखो, ये तो कहां पे हो गया हमारा सिटी के अंदर, ठीक है। इसके बाद में कंट्री साइड में क्या हो रहा था भाई? कंट्री साइड में देखो सब लोगों का आजाद होने का ऑब्जेक्टिव अलग अलग था। भाई मुझे जूते लेने मॉल जाना है, मेरे दोस्त को फूड कोर्ट जाना है, किसी एक को आइसक्रीम खाना है, किसी एक को शर्ट लेना है, और किसी एक को बस किसी से मिलने जाना है, ठीक है, समझ जाओ किससे मिलने जाना है। तो सब लोगों को कुछ ना कुछ ऑब्जेक्टिव सबके अलग अलग है, पर सबकी मंजिल क्या है, सब अपने ऑब्जेक्टिव तक कैसे पहुंच सकते हैं भाई? मॉल जाके। सिमिलरली यहां पर सबके ऑब्जेक्टिव अलग अलग है। किसी का ऑब्जेक्टिव है आजाद होना, किसी का ऑब्जेक्टिव है कि हमारा जो टैक्स है वो कम कर दो, किसी का ऑब्जेक्टिव है कि हमको खुल के जीने दो, किसी का ऑब्जेक्टिव है कि हमारी सैलरीज बढ़ा दो, किसी का ऑब्जेक्टिव है कि टैक्सेस कम कर दो। पर सब ये सारे काम कैसे हो सकते हैं? आजादी से। तो आजादी की तरफ जाने के लिए ये सारे रीजन जो अलग अलग लोगों के, अगर हम इनको टाई अप कर ले, एक साथ मिला लें, तो फिर हम आजादी पा सकते हैं, है कि नहीं? ठीक है। तो यहां पर क्या हुआ कि जो कंट्री साइड में लोग थे उनका क्या ऑब्जेक्टिव था? उनका ऑब्जेक्टिव था अगेंस्ट तालुकदार एंड लैंडलॉर्ड्स, क्योंकि इनका रेवेन्यू बहुत ज्यादा हाई था, ठीक है। अब देखो यहां पर क्या हुआ कि बाबा रामचंद्र यहां के जो पेजेंट्स थे कंट्री साइड के, उनको लीड कर रहे थे, ठीक है। बाबा रामचंद्र कौन है भाई? बाबा रामचंद्र एक इंडेंचर्ड लेबर थे, ठीक है, जिनको जबरदस्ती मतलब कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे लेबर में ले जाया गया था फिजी में। अब वहां से जब ये रिटर्न आया तो इन्होंने यहाँ पर इनको पता चला कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चल रहा है, ये इंस्पायर हो गए और उन्होंने सारे पेजेंट्स को ज्वाइन कर लिया। अब जवाहरलाल नेहरू जी को पता चला कि भाई ऐसी बहुत ही बेहतरीन चीज चल रही है यहाँ पर, तो जवाहरलाल नेहरू गए वहां पर और उन्होंने अवध किसान सभा सेटअप कर ली बाबा रामचंद्र के साथ, ताकि ये चीज थोड़े और अच्छे लेवल पे हो पाए, ठीक है। अब ट्राइबल एरियाज में क्या हुआ? ट्राइबल एरियाज में क्या हुआ भाई? ट्राइबल एरियाज में क्या क्या हो गया? एक मिनट, हमारा टाइम क्या हुआ ना, हम टाइम पे चल रहे हैं ना, ठीक है, थोड़ा फटाफट करते हैं। ट्राइबल एरिया में क्या हुआ भाई? A militant guerrilla movement. Guerrilla movement क्या होता है कि हम ना सिर्फ नॉन कोऑपरेशन नहीं अपनाएंगे, हम थोड़ा बहुत हथियार भी उठाएंगे, ठीक है। ये 1920 से स्टार्ट हो गई। लोग थोड़े से गुस्से में थे क्योंकि लोगों की एंट्री बंद थी, ठीक है, फॉरेस्ट रीजन्स में। अब अल्लूरी सीताराम राजू जो थे उन्होंने वहां पर, जैसे कि यहां पर बाबा रामचंद्र ने हेड किया, वैसे यहां पर अल्लूरी सीताराम राजू ने हेड किया ट्राइबल एरिया के अंदर, ठीक है। और गुडेम के जो रेबल्स थे उन्होंने अटैक कर दिया पुलिस स्टेशन के ऊपर, और जो अल्लूरी सीताराम राजू है उनको फिर अरेस्ट कर लिया गया बाद में, और फिर उनको एग्जीक्यूट कर दिया गया, और बाद में फिर ये हीरो बन गए, ठीक है, लोगों के लिए एक मिसाल बन गए। अब क्या हुआ इस इंसिडेंट के बाद में चौरी चौरा इंसिडेंट होता है जो सबसे फेमस है, जो मेन कारण है नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट बंद होने का, ठीक है। जब चौरी चौरा इंसिडेंट हुआ तो लोगों ने क्या किया कि पुलिस स्टेशन जला दिया, लोगों को जिंदा जला दिया, मतलब कुछ पुलिसमैन को जिंदा जला दिया। तो गांधी जी को लगा कि यार ये तो सख्त खिलाफ है हमारे नॉन वायलेंस के लिए, ठीक है। तो आ रही बात, अच्छा समझ में आ रहा है ना, फील आ रही है कि नहीं आ रही है? फील की कोई कमी तो नहीं हो रही है ना भाई? तुम लोग यार अपने दोस्तों को क्यों नहीं लेके आए हो स्ट्रीम के अंदर? तुमको बोला था ना कि सारे दोस्तों को टकलाओ, दस हजार लाइव व्यूइंग चाहिए हमको यहाँ पे, सात हजार हुई है, वैसे ये भी बहुत अच्छी है, मैं तो हमेशा ज्यादा डिमांड करता हूं। देखो भाई यही जीवन का सत्य है, कभी भी कहीं सेटल नहीं होना, हमेशा आगे बढ़ते रहना, ठीक है। जो लोग भी बोलते हैं ना कि मैं संतुष्ट हूं, वो लोग संतुष्ट नहीं है एक्चुअली में, वो लोग संतुष्ट बस इसलिए बोल रहे हैं ताकि तुमको लगे कि वो संतुष्ट है और वो आगे बढ़ते जाए, ठीक है। और ये बात सही भी है, कभी संतुष्ट नहीं होना जीवन के अंदर। अगर तुम संतुष्ट हो तुम क्या बूढ़े हो गए क्या अभी से? भाई संतुष्ट होना साठ सत्तर की उम्र में, जब फार्म हाउस लेके बैठे हो अपनी बीवी के साथ में किसी किसी कहीं पे भी कोने में जो फार्म हाउस ले लिया हो तुमने, वहां पर बढ़िया सा एक गाड़ी रही तुम्हारी, मर्सिडीज खड़ी है, एक बीएमडब्ल्यू खड़ी है, एक ऑडी खड़ी है, सामने एक झूला है, झूले पे बैठ के अपनी वाइफ के साथ में बातें करो और बोलो कि हम सेटल हो गए लाइफ के अंदर। तब करो ना ये, अभी क्यों करना है? आ रही ना बात समझ में? तो सेटल वेटल नहीं होना, हमेशा और के लिए वो रखो, ग्रीड रखो, थोड़ा लालच तो होना चाहिए भाई, वरना क्या करोगे बैठे बैठे। और ये जितने भी लोग ऐसे होते हैं ना कि भाई पैसा वैसा कुछ नहीं होता, ये वही होते हैं जनरली जिन्होंने सबसे ज्यादा पैसा कमाया नहीं कभी, ठीक है। तो मतलब कुल मिला के मैं तुमको ये समझा रहा हूँ, ग्रीड मतलब अच्छी वाली ग्रीड, ऐसी नहीं कि मतलब तुम किसी को मारने वारने चले जाओ, ठीक है। चलो ओके, साइमन कमीशन, अरे हाँ अब देखो क्या हुआ कि इसी बीच साइमन अंकल आए, ठीक है। साइमन अंकल अपनी पूरी साइमन कमीशन क्या है भाई, देखो ब्रिटिशर्स ने सोचा कि अरे इंडिया के अंदर पता नहीं क्या चल रहा है, तो उन्होंने क्या किया कि कुछ समझदार लोगों की फौज को इंडिया में भेज दिया, ठीक है। उसको क्या बोला, साइमन कमीशन, जिसको हेड किया साइमन ने, ठीक है। अब वो आए इंडिया के अंदर, तो इंडियन ने अब साजन जी घर आए नहीं क्या, अब इंडियन क्या किया, अब इंडियन क्या बन गया, सिमरन के जो पिताजी थे उन्होंने शाहरुख खान की तरह, शाहरुख खान को जैसे भगा दिया था घर से बाहर, वैसे साइमन को यहां से भगा दिया, ठीक है। जैसे गो राज गो था वैसे गो साइमन गो हो गया, ठीक है। साइमन गो बैक करने लग गए लोग उसका, ठीक है। तो 1928 में आए और इनका बड़े प्यार से स्वागत किया, भगा भगा के, ठीक है। अब क्या हुआ देखो, अब क्या हुआ, 1900 अक्टूबर में, अ, 1929, अक्टूबर 1929 में लॉर्ड इरविन ने राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस ऑफर की, ठीक है। मतलब उन्होंने बोला कि हम एक काम करते हैं, हम एक राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस कर लेते हैं, क्योंकि लोग जो साइमन को घुसने नहीं दे रहे थे। तो यहां पर गांधी जी ने भी सोचा कि चलो ठीक है कर लेते हैं, पर गांधी जी की कुछ डिमांड थी और गांधी जी ने बोला कि अगर हमारी डिमांड्स पूरी नहीं हुई, गांधी जी ने अपनी 11 डिमांड्स बोल दी, ठीक है। अब गांधी जी ने सोचा कि अगर हमारी 11 डिमांड्स पूरी नहीं हुई तो हम सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट चालू कर देंगे। पर ऑब्वियसली बात है कोई डिमांड पूरी करने वाले थे ये लोग, ठीक है। हमारे यहाँ पे हमारे पापा मम्मी डिमांड पूरी नहीं करते, हम उनको बोलते पापा पी एस फोर लाके दो तो पी एस थ्री लाके दे देते हैं, ठीक है। मतलब मजाक कर रहा हूँ, वो सबसे ज्यादा डिमांड पूरी करते हैं अपनी, पर थोड़ा जोक वोक के लिए, <laughs> ठीक है। तो अंग्रेज तो क्या खाक मानने वाले थे, जब हमारे घर वाले नहीं मानते हमारे डिमांड तो, तो इसलिए उन्होंने डिमांड विमांड मना कर दी। फिर क्या हुआ, फिर क्या हुआ, गांधी जी ने बोला कि देखो मैंने तो पहले ही बोला था, ठीक है पापा, मैंने तो पहले ही बोला था कि अगर आप मुझे मोबाइल लाके नहीं दोगे तो मैं पढ़ना बंद कर दूंगा। तो गांधी जी ने तो पहले ही बोल दिया था कि तुम अगर 11 डिमांड पूरी नहीं करोगे तो मैं सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट ज्वाइन चालू कर दूंगा। तो अब समझते भैया सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट क्या। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का मतलब यह है कि जैसा नॉन कोऑपरेशन चलता था वैसा तो चलेगा ही चलेगा, पर यहां पर हम कोऑपरेट करने से मना तो करेंगे ही करेंगे, ये तो बेसिक सी चीज है। नॉन कोऑपरेशन में क्या कर रहे थे कि हम तुमको कोऑपरेट करने से मना कर रहे थे, तो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में ये फीचर तो है ही है कि हम इसमें कोऑपरेट करने से मना तो कर ही रहे हैं, पर हम इनके रूल्स भी तोड़ रहे हैं, ठीक है। अभी तक तो हम बोल रहे थे कि मैडम आप बोलोगे खड़े हो जाओ तो मैं खड़ा नहीं होऊंगा, पर अब मैं क्लास के अंदर खाना भी खाऊंगा, अब मैं क्लास के अंदर चौक डस्टर भी फेंकूंगा, अब मैं क्लास के अंदर तुम्हारे सारे रूल्स तोड़ूंगा। भाई ये करना नहीं है, एग्जांपल दे रहा हूं, ठीक है, वरना पता चला कल तुम डस्टर वस्टर फेंकने लग गए एग्जाम के अंदर और फिर मेरे पास में आ गया कि भैया आपने बोला था करने का तो हमने कर दिया, तो ऐसा नहीं करना, ठीक है। किसी का फोन आ रहा है, मैं फोन उठा लूं कि मैं लाइव ले लूं, है चलो salt march civil disobedience movement. तो महात्मा अब देखो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट कैसे हुआ, देखो गांधी जी को लगा कि हमको अगर इसकी नींव रखनी है तो ऐसा लॉ तोड़ के नींव रखनी पड़ेगी जिससे सब लोग कॉमनली रिलेट कर पाए। तो गांधी जी लगा, गांधी जी को लगा कि सबसे बेसिक चीज कौन सी, तो गांधी जी ने सोचा यार सबसे बेसिक चीज तो नमक है भाई, नमक तो सबकी थाली में होता है, नमक तो सब खाते हैं, बिना नमक के तो एक सब्जी नहीं बनती है। और सरकार ने क्या कर रखा था, नमक के ऊपर लॉ बना रखा था कि सरकार की परमिशन के बिना नमक नहीं बन सकती है। दूसरा, नमक पे टैक्स बहुत ज्यादा था, और तीसरा, इस पर सरकार की मोनोपोली थी, ठीक है। तो गांधी जी ने सोचा कि आम आदमी के लिए नमक बनाना बैन है और नमक सब लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, तो मैं नमक बना के दिखा दूंगा, ठीक है। तो गांधी जी ने डांडी मार्च चालू कर दी। डांडी मार्च चालू कर दी मतलब कि वो नमक बनाने के लिए साबरमती से लेकर डांडी तक पैदल गए, करीब करीब तीन सौ साढ़े तीन सौ किलोमीटर। कितना था यार वो एग्जैक्ट, 78 वॉलंटियर्स के साथ में 6 अप्रैल को डांडी पहुंचे। वहां पर उन्होंने ना सॉल्ट तोड़ के, सॉरी सॉल्ट बना के सॉल्ट तोड़ दिया। फिर अगेन सेम चीज हुई, फॉरेन क्लोथ बॉयकॉट हो गए, पेजेंट्स ने रेवेन्यू पे करने से रिफ्यूज कर दिया, ठीक है। अब ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या रिएक्ट किया इस पे, ब्रिटिश गवर्नमेंट भी चुप तो बैठने वाले नहीं है। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट का सिंपल फंडा तुमको पता है भाई, जैसे राजू की स्कीम थी 21 दिन में पैसा डबल करने की, ब्रिटिश गवर्नमेंट की और सिंपल स्कीम है। कोई भी दिख रहा है ना उधम करते हो, कौन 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 नया कोई मूवमेंट चालू कर रहा है, तू कर रहा है, चला तो जेल में पटक देंगे, ठीक है, ऐसे बोलते हैं। तू कौन कर रहा है, तुम में से कौन ज्यादा तेज चल रहा है, आ, तू चला जाता को जेल में पटक देंगे। तो उनको जो जो दिखता है ना कुछ भी करते हुए उनको जेल में पटक देता है। उनके पास इतना ज्यादा दिमाग नहीं है, ठीक है, उनके पास इतना सा दिमाग है कि हमको सबको जेल में डालना है, ठीक है। इतना दिमाग लगा लेते तो फिर भागा कैसे भाग जाते हैं, ठीक है। तो <laughs> हमने हमारा दिमाग ज्यादा तेज चला है उनसे। चलो बहुत ही बढ़िया। अब इससे क्या हुआ कि इन्होंने अरेस्ट करना चालू कर दिया। देखो सिंपल सी चीज, इस चैप्टर में क्या हुआ है, अंग्रेजों ने कुछ ना कुछ काड़ी की है, हम उसके खिलाफ गए हैं, अंग्रेजों ने थोड़ा मारा पीटी की है, हमने और ज्यादा मारा पीटी की, तो अंग्रेजों ने और खतरनाक मारा पीटी कर दी और फिर इस मूवमेंट को बंद कर दिया गया। This is the cycle of life and death of every single movement, ठीक है। सेम चीज यहां पर लड़ाई वड़ाई हो गई, गांधी जी को खुद को अरेस्ट कर लिया इस बार तो, मतलब अब तो इन्होंने अति कर दी, मतलब आप क्या गांधी जी को अरेस्ट कर लोगे सीधे, तो लोगों को और गुस्सा आ गया, ठीक है। तो महात्मा गांधी जी ने सोचा कि यार लोग वो पागल हो जाएंगे, ऐसा तो लड़ाई वड़ाई हो जाएगी, तो हम इस मूवमेंट को बंद कर देते हैं। फिर जो लॉर्ड इरविन यहां पर वो नहीं मान रहा था ना ग्यारह डिमांड, तो उन्होंने इरविन को फिर से बोला कि मेरी बात सुनो, कुछ कुछ अपन डिस्कस कर लेते हैं, इसके ऊपर समझौते पे आ जाते हैं, वरना लड़ाई झगड़े में तो तुम भी खत्म हो जाओगे, हम भी खत्म हो जाएंगे, कोई नहीं बचेगा। तो इसीलिए Mahatma Gandhi round table conference में गए लंदन, ठीक है। तो गांधी इरविन पैक्ट कब हुआ था, फिफ्थ मार्च 1931। तो वो क्या गए, लंदन गए। लंदन में उन्होंने कुछ कुछ अपनी डिमांड्स रखी, तो गवर्नमेंट ने बोल दिया कि चलो हम तुम्हारे सारे प्रिजनर्स रिलीज कर देंगे, ठीक है। गांधी जी ने बोला कि ठीक है हम थोड़ा सा शांति पकड़ लेंगे, मतलब इस टाइप से उन्होंने कुछ नेगोशिएट किया। पर फिर गांधी जी वापस आए तो वो निराश होके ही आए, ठीक है। मतलब जन गांधी जी की मैक्सिमम बात उन्होंने नहीं मानी और गांधी जी को उनकी बातें कुछ कुछ माननी पड़ी, ठीक है। मतलब कुल मिला के हमारी चीज जो थी, हमारा जो नेगोशिएशन था, हमारी जो डील थी, वो सही साथ मैच नहीं हुई, ठीक है। तो गांधी जी वापस आ गए। अब गांधी जी के पास में लंदन के अंदर ना स्नैपचैट था, ना Instagram था, ना Telegram था, ना यूट्यूब था, ना फेसबुक था, ना कुछ भी नहीं था। तो गांधी जी को पता नहीं चल पा रहा था कि उनके देश में क्या हो रहा है। अब गांधी जी जब बहुत दिनों बाद वापस अपने देश में आए तो उनको पता चला कि अरे बाप रे, ये अंग्रेजों ने क्या कर दिया है, क्या किया अंग्रेजों ने। अंग्रेजों ने भैया सबसे पहले तो जवाहरलाल नेहरू और गफ्फार खान जो गांधी जी के सबसे बड़े भक्त थे उनको जेल में पटक दिया। तो गांधी जी का वैसे दिमाग खराब हो गया कि मैं थोड़े दिन चला क्या गया, तुमने तो बिल्कुल खतरनाक काम कर दिया। उसके ऊपर उन्होंने कांग्रेस को इलीगल डिक्लेयर कर दिया, है ना। तो फिर गांधी जी ने सोचा कि भैया तुमने तो मानी नहीं, अब हम भी नहीं मानेंगे और हम सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट फिर से चालू कर रहे हैं, ठीक है। हमारा हो गया दिमाग खराब, तो सिविल डिसोबीडियंस फिर से चालू कर दिया। और कब चालू किया? 6 अप्रैल 1930 को, और वापस से बंद हो गया 5 अप्रैल 1931 को, ठीक है। तो ये कुल मिला के इसकी वापस से साइकिल, और देखो ये पहली स्टार्ट हो रही, पहली एंड डेट है, फिर वापस से रिस्टार्ट हुआ 1932 में और स्टॉप हुआ 1934 में। ये स्टॉप क्यों हुआ? क्योंकि इसका मोमेंटम धीरे धीरे कम हो गया, ठीक है। अच्छा, जो हमारा ये था नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, ये भी बंद इसलिए हुआ क्योंकि यार लोगों को बाद में रियलाइज हुआ कि देखो नौकरी वोकरी तो हमने छोड़ दी है, पर अब हम करें क्या। <laughs> मतलब उन्होंने पहले ताव ताव में आके नौकरी तो छोड़ दी, फॉरेन गुड्स तो जला दिए, कपड़े भी जला दिए, फिर उनको बाद में रियलाइज हुआ कि यार खादी क्लॉथ तो बहुत महंगा है, हम करें क्या। स्टूडेंट्स ने वो छोड़ दिया, तो स्टूडेंट्स ने बाद में सोचा कि यार देखो हम कॉलेज वॉलेज तो छोड़ के आ गए, अब पढ़ाई लिखाई क्या करेंगे, मतलब क्योंकि सारे इंस्टीट्यूट तो अंग्रेजों के ही हैं। टीचर ने सोचा कि हमको तो पढ़ाना आता है और सारे इंस्टीट्यूट तो सरकार के ही हैं, हम तो छोड़ के आ गए, अब हम घर पे रोटी कैसे लाएंगे, रोजी रोटी कैसे चलेगी, बीवी बच्चों का पेट कैसे भरेंगे। तो उन्होंने सोचा कि चलो फिर से काम पे चल चलते। तो ऐसे करके जो मूवमेंट है वो स्लो हो गई, ठीक है, क्योंकि प्रैक्टिकल बात नहीं थी ना। अब देखो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के लिमिटेशंस क्या कहते हैं कि इसमें मेजर जो रिलीजन, मैंने बोला कि जब तक एकता नहीं होगी तब तक uh, चीजें काम नहीं करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर दलित did not participate. अब देखो एक और चीज, तो दलित ने अगर पार्टिसिपेट नहीं किया तो उस टाइम पे क्या हुआ, बी आर अंबेडकर ने बोला कि दलित का पार्टिसिपेट, दलित का भी पार्टिसिपेशन नेसेसरी है, तो बी आर अंबेडकर ने इस टाइम पे एक सेपरेट इलेक्टोरेट डिमांड किया। बी आर अंबेडकर ने बोला कि भैया हम दलित, दलितों के साथ मिलके एक सेपरेट इलेक्टोरेट बनाएंगे, मतलब इनका एक अलग ही वो रहेगा, एक अलग ही इलेक्टोरेट सिस्टम रहेगा। और गांधी जी ये बात सुन के अनशन पे बैठ गए, ठीक है, फास्ट टिल डेथ, मतलब कि अनशन, आमरण अनशन, मतलब मैं कुछ नहीं खाऊंगा कुछ नहीं पीऊंगा, क्योंकि गांधी जी को लगा कि यार ये चीज गलत है, मतलब यहां पर हम सबको एक करने की कोशिश कर रहे हैं और यहां पर हम अगर ऐसा एक सेपरेट इलेक्टोरेट फॉर्म कर देंगे तो एक, एकता तो कभी आ ही नहीं पाएगी, तो ये तो समस्या हो जाएगी जीवन के अंदर। तो इसलिए हमने सोचा कि भाई ये तो हम नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो फिर उसके बाद में गांधी जी और बी आर अंबेडकर के बीच में एक समझौता हुआ, और समझौता कुछ ऐसा हुआ कि गांधी जी ने गारंटी कर दिया कि जब हम आजाद हो जाएंगे ना तब हम दलित को कुछ स्पेशल सीट्स दे देंगे, जो कि आज तक भी तुमको पता ही है, ठीक है। S C, S T, OBC, तो जितने भी लो कास्ट के लोग थे उनको आज भी रिजर्वेशन मिलता है, ठीक है। तो ये चीजें वहीं से कहीं ना कहीं है। अच्छा ये टॉपिक है, ये डायरेक्ट 5 नंबर पूछा ले जाएगा, तो अगर तुम इतने पॉइंट्स भी रट लेते हो तो तुम्हारा काम हो जाएगा। Sense of collective belonging, sense of collective belonging हमको क्या कह रहा है, सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंग हमसे ये कह रहा है कि देखो कि ऐसी चीजें जो हमको एक कर सकती है। भाई अगर आज मैं इस स्ट्रीम के अंदर, चाहे तुम कोई भी हो, कहीं भी बैठे हो, अगर मैं इस स्ट्रीम के अंदर कोई सा गाना चला दूं, मान लो वंदे मातरम चला दूं, ठीक है, मान लो मां तुझे सलाम चला दूं, या फिर मान लो भारत का झंडा लगा दूं, ठीक है, या फिर मान लो कि मैं कोई और पेट्रियोटिक सॉन्ग, क्या कहते हैं उस, क्या था, क्या गाना था क्या, आ, ये जो देश चला दूं स्वदेश का, ठीक है, या फिर मैं यहां पर भारत हमको जान से प्यारा है चला दूं, तो तुम लोगों के थोड़े से गूजबम्स से नहीं आ जाएंगे, तुम लोगों को फील ही नहीं आ जाएगी कि अरे वाह यार, मतलब ऐसा भाई जब 15 अगस्त, भले ही तुम पेट्रियोटिक हो नहीं वो अलग बात है, वैसे तो होना चाहिए सबको, पर जब भी हम 15 अगस्त के दिन अपने स्कूल में वो जो झंडा रहता है उसको जब भी ऐसे अनफोल्ड होते हुए देखते हैं तो ऐसा अंदर से ऐसा आह, ऐसी फील नहीं आती कि वाह यार इससे ज्यादा खूबसूरत और क्या हो सकता है, है ना। तो वो क्या हुआ वहां पर एक झंडा अनफोल्ड हुआ हमारे देश का, ठीक है, tricolour is unfolded, the respected, जिसके हम बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, ठीक है। तो जब हम उसको अनफोल्ड करते हैं, जब हम ट्राई कलर को अनफोल्ड करते हैं, तो हम सब लोगों को एकता वाली फील आती है ना, कि चाहे मेरे पास में खड़ा हुआ बंदा कोई भी है, हम उस एक फ्लैग को देख के गूजबम्स ला रहे हैं, हम उस एक फ्लैग को देख के प्राउड फील कर रहे हैं, हमारी आंखें भर आ रही है उस एक फ्लैग को देख के, हमें गूजबम्स आ रहे हैं, हमारे अंदर इमोशंस जाग रहे हैं उस एक फ्लैग को देख के। तो चाहे तुम्हारे पास वाला कोई भी हो, सबके अंदर सेम इमोशंस आता है, ठीक है। तो सारे सेम इमोशंस कैसे आए वो पूरी चीज यहाँ पर दे रखी है, जैसे अलग अलग सॉन्ग्स, प्रिंट्स, ठीक है, सिंबल्स, ठीक है। यहाँ पर फिर फोक आर्ट भी चलने लगा, ठीक है, लोग है ना जब इकट्ठे बैठते थे तो कुछ कुछ गाने गाने लग गए, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पर भारत माता की पेंटिंग भी आई, ठीक है, भारत माता की पेंटिंग भी आई, सही है, भारत माता की पेंटिंग भी आई, ठीक है। ट्वेंटी सेंचुरी में कहाँ गया यार हम, हाँ ये रहे, ठीक है। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी ने अपनी जो बुक थी आनंद मठ, उसके अंदर वंदे मातरम एक गाना भी लिखा था जो कि आज हमारा नेशनल सॉन्ग है। भारत माता की इमेज बनाई गई, ठीक है। फिर उसके बाद में ठीक है, फिर उसके बाद में क्या हुआ कि अलग अलग पार्टिसिपेंट्स ने अलग अलग मूवमेंट्स को कैसे देखा, वो चीजें लिखी हुई है, ठीक है। तो हमारा जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट था, जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट था, उसको रिच पेजेंट्स कुछ इस तरीके से देख रहे थे, पुअर पेजेंट्स कुछ इस तरीके से देख रहे थे और बिजनेस क्लास कुछ इस तरीके से देख रहे थे। ये हमारा हो गया कौन सा सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। इसमें वुमेन का पार्टिसिपेंट पार्टिसिपेंट कैसा था, इन्होंने काफी हद तक पार्टिसिपेट किया वुमेन ने, ठीक है। चलो, तो ये बिजनेस क्लास वाला जो एक क्वेश्चन है, मेरे मेरे से ना किसी ने Instagram पे पूछा था कि भैया एक क्वेश्चन था, बिजनेस क्लास ने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में क्या काम किया या इनके लिए क्यों बोलते हैं, तो ये पॉइंट है उसका, ठीक है। चलो, बिजनेस क्लास वालों को क्या लग रहा था कि भैया बिजनेस जो है हमारा जो धंधा है वो बिना किसी रेस्ट्रिक्शन के हो पाएगा, अरे अभी कुछ भी करना है तो, तो ये अंग्रेज आया था बीच बीच में यार, ठीक है, इस पर टैक्स उस पर टैक्स, ये फलाना ये ढिमकाना, तो हमारा तो दिमाग खराब हो जाता है कि हम पहले टैक्स भरते धंधा चला ले। तो बिजनेस क्लास वाले लोगों का कि जिस दिन अंग्रेज भाग जाएंगे उस दिन हमारा धंधा सही साथ चलेगा, तो इसलिए उनको बहुत इंतजार था कि भाई कब ये जाएंगे। पुअर पेजेंट्स का क्या था, पुअर पेजेंट्स का साथ में दिक्कत ये थी कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के अंदर क्या हुआ कि आ, इनकी और कांग्रेस की कोई अच्छी रिलेशनशिप बिल्ड नहीं हो पाई। क्यों नहीं हो पाई, उसका एक मेजर रीजन था कि कांग्रेस को सपोर्ट करने वाले जो फाइनेंशियल सपोर्ट देते थे, जिन जो पैसों की जरूरत को फुलफिल करते थे, वो कौन होते थे, रिच पेजेंट्स होते थे। अब अगर हम पुअर पेजेंट्स को सपोर्ट कर लेंगे तो पुअर पेजेंट्स का सबसे बड़ा दुश्मन कौन है, रिच पेजेंट्स ही है, जो उनके ऊपर प्रेशर डाल रहे हैं, जो उनसे आ, आ, काम करवा रहे हैं, जो उनकी सैलरीज कम रख रहे हैं, जो उनसे रेवेन्यू कलेक्ट कर रहे हैं, जो उनसे टैक्स मांग रहे हैं, किराया मांग रहे हैं, ये मांग रहे हैं, वो मांग रहे हैं। तो इनके दुश्मन कौन हुए, रिच पेजेंट्स। इनको रिच पेजेंट से छुटकारा छुटकारा चाहिए कि भाई हमारा ये काम कर दो, ये कम कर दो, ये कम कर दो। और अगर कांग्रेस इनका साथ दे देती तो रिच पेजेंट्स बुरा मान जाते कि भाई यार हम तुमको फाइनेंशियल सपोर्ट दें और तुम उल्टा हमारे खिलाफ हमारे पैर पे कुल्हाड़ी मारो। तो <coughs> इसलिए रिलेशनशिप को ढंग से बिल्डअप नहीं हो पाई।
पर बाद में गांधी जी ने बोला कि यार <coughs> ऐसे काम तो होगा नहीं, तो उन्होंने फिर बाद में जितने भी लो कास्ट लोग थे उन सबको साथ में लेके चले, ठीक है। और रिच पेजेंट्स के लिए क्या था, रिच पेजेंट्स के लिए हायर रेवेन्यू के अगेंस्ट <coughs> था, क्योंकि जितने भी रिच पेजेंट्स थे उनको बहुत ज्यादा रेवेन्यू भरना पड़ता था, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया, कूल है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं जीवन के अंदर। अगला चैप्टर कौन सा करें भाई, पूरा समाप्त हो गया है, पहले थोड़ी जोश वोश मचा लो यार, अपने सारे दोस्तों को लेके आओ। देखो अगला नया चैप्टर स्टार्ट होने वाला है तो अभी सबको ले आओ, तो क्या होगा कि समझ में आ जाएगा, मतलब वरना क्या दिक्कत हो जाएगी बीच में, ठीक है। चलो वेरी वेरी नाइस। कहां तक पहुंचे हम, कहां तक पहुंचे हम, कहां तक पहुंचे हम? उम, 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 उम। आगे बात समझ में ले आओगे दोस्तों को, इतना समझ में आ गया, इतना समझ में आ गया भाई, उठ के जाना मत गलती से भी, ठीक है। ये सेशन किसी हाल में तुम मिस नहीं कर सकते, पता है क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि हमारा ना बिल्कुल एंड गेम वाला सेशन है। क्या है हमारा? एंड गेम वाला सेशन है, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया, तगड़ी व्यूइंग चल रही है भाई इस चैनल के ऊपर, ठीक है। थोड़ा आ, क्या करो यार, टूट जाएगा, टूट जाएगा तो पैसे दे देना प्लीज यार, मैं जोश में बहुत हूं क्योंकि मेरी एनर्जी अपरंपार लेवल पे। चलो अगला स्टार्ट करें, अगला स्टार्ट करें। चलो कौन सा था अगला हमारा? Next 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 क्या स्टार्ट करें जल्दी बताओ। आ, चलो civics उठा के खत्म कर देते, पॉलिटिकल पार्टीज। आहा, ये बहुत ही क्यूट चैप्टर है, इसमें कोई दिमाग ही नहीं लगा हुआ है। इसमें जो हम रोज रोज देखते हैं ना जीवन के अंदर, बस वही चीजें लिखी हुई है अलग भाषा में। आहा, जूम हो गया। चलो बेसिकली भाई ये देखो कितने प्यारे वन पेज नोट्स हैं, ठीक है। तुम्हें जो फ्लो चार्ट मैं बनाने को बोलता हूं ना, वो खुद यहां पे बना हुआ है, तुमको मेहनत ही नहीं करनी जीवन के अंदर, पर थोड़ी बहुत मेहनत कर लो, ठीक है। चलो क्या है भाई पॉलिटिकल पार्टीज। पॉलिटिकल पार्टी क्या होता है? सबसे पहले इट इज अ ग्रुप। देखो तो क्या पॉलिटिकल पार्टी कोई फल होता है, पॉलिटिकल पार्टी कोई कैमरा होता है, पॉलिटिकल पार्टी कोई टीवी शो होता है? भाई पॉलिटिकल पार्टी क्या होता है? क्या पॉलिटिकल पार्टी एक्चुअली में है क्या? भाई कुछ ग्रुप ऑफ पीपल ही है, है कि नहीं? भाई क्लास टेंथ क्या है? क्लास, क्लास टेंथ तो चलो गंदा एग्जांपल हो गया, और पॉलिटिकल पार्टी का समझ रहे हो ना तुम, ये एक ग्रुप ऑफ पीपल है, ठीक है, जो सेम व्यू शेयर करता है, ठीक है। दूसरा point, it is the most visible institution in democracy. का मतलब क्या हुआ कि भाई तुम अगर किसी गांव में जाओगे तो वहां पे पूछोगे कि भैया कॉन्स्टिट्यूशन क्या है पता है, तो बोलेंगे नहीं हमको तो नहीं पता है क्या होता है। तुम उनसे पूछोगे कि भैया प्रिएम्बल क्या है आपको पता है, बोलेंगे नहीं हमको नहीं पता, हमने सुना नहीं। तुम बोलोगे कि मोदी जी का, अरे हाँ मोदी जी पता है हमको, पता है कौन है ये, ठीक है। तुम पूछोगे कि कांग्रेस, अरे हाँ हमको पता है कांग्रेस कौन है, हाँ, आप, हाँ हमको पता है आप कौन है, ठीक है। एआईटीसी हमको पता है वाली पार्टी कौन सी है। तो कहने का मतलब क्या है कि उनको बाकी चीजें नहीं पता, ठीक है। उनको यह भी नहीं पता होगा कि आरबीआई क्या होता है, ठीक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। उनको यह भी नहीं पता होगा बहुत सारे बैंक्स का नॉलेज नहीं होगा, पर उनको यह पता है कि पॉलिटिकल पार्टी कौन सी है, क्योंकि सबसे ज्यादा विजिबल यही है, ठीक है, सबसे ज्यादा लोग रिलेट इसी से कर पाते हैं, ठीक है। तो लोगों को यह नहीं पता है कि इंडिया का प्रेसिडेंट कौन है, बहुत सारे लोगों को, ठीक है, पर यह मैं सच्चाई बता रहा हूं, पर बहुत सारे लोगों को, मतलब सब लोगों को पता है कि प्राइम मिनिस्टर कौन है, सब लोगों को यह तक पता है कि ऑपोजिशन पार्टी के अंदर कोई सी पर्टिकुलर चीज को कौन लीड कर रहा है, क्योंकि वो चीजें विजिबल है, उसका प्रचार होता है, ठीक है, सब लोगों के घर घर जाके बताया जाता है ये चीज, झंडे लगे हुए होते हैं, ठीक है, पैम्पलेट बंटते हैं लोगों के, मतलब वो लाउड स्पीकर पे बजता है। पर कभी तुमने प्रेसिडेंट का नाम लाउड स्पीकर पे बजते हो सुना?
कभी तुमने गवर्नर का नाम सुना? नाइन्टी परसेंट लोगों को नहीं पता होगा कि उनका स्टेट का गवर्नर कौन है, ठीक है, पर सबको पता होगा कि चीफ मिनिस्टर कौन है, ठीक है। तो कुल मिला के जो भी चीजें हैं ऐसी होती है। कंपोनेंट्स ऑफ पॉलिटिकल पार्टी भाई लीडर, एक्टिव मेंबर्स और फॉलोअर्स, ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। पॉलिटिकल पार्टी के फंक्शन क्या क्या होता है भाई? सीधी सी बात है, पॉलिटिकल पार्टी करने क्या आई है? पॉलिटिकल पार्टी खाना बनाना तो आई नहीं, पॉलिटिकल पार्टी क्या करना है? पॉलिटिकल पार्टी इलेक्शंस लड़ने के लिए आई, तो पहला उसका फंक्शन ये होगा कि उसको कंटेस्ट इलेक्शंस, ठीक है। दूसरा कि वो अगर इलेक्शन जीत जाती है तो वो क्या करेगी, क्या बैठ जाएगी? नहीं, वो बैठेगी नहीं। वो क्या करेगी? पॉलिटिकल पार्टी अलग अलग प्रोग्राम्स लेके आएगी, अलग अलग पॉलिसीज लेके आएगी, ठीक है। ऐसे रोल्स प्ले करेगी जो कि डिसाइसिव हो, मतलब decisive role in making laws. ये जो ये जो वर्ड्स है ना मेरे भाई, ये ना ऐसे कैसे आंसर लिख के मत आ जाना, यहां पर तुम अंडरलाइन करोगे कंटेस्ट इलेक्शंस, ठीक है, फॉरवर्ड डिफरेंट पॉलिसीज, ठीक है, डिसाइसिव रोल, क्योंकि ये जो वर्ड्स है ना ये सेम टू सेम एनसीईआरटी वाले वर्ड्स हैं। तो जो भी तुम्हारा चेक करने वाला बंदा होगा ना, जो भी तुम्हारे चेक करने वाले होंगे सर या मैडम, वो ये चीज ही देखेंगे कि भैया तुमने ये वर्ड लिख रखा है, तुमने ये लिख रखा है, तुमने ये लिख रखा है, चलो फट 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 अगला क्वेश्चन। वो दिमाग नहीं लगाएंगे फिर पूरा रीड करने में। तो हमको ना उनका समय और उनका दिमाग सबसे कम लगवाना है। चलो बहुत ही शानदार, आ, ये हो गया। Losing party plays the role of opposition, ठीक है, ये सबसे बढ़िया काम होता है। और political party shape the public opinion, ठीक है, मतलब कि ये जो लोग क्या सोच रहे हैं ये वो कंट्रोल करते हैं, ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट वो है यार, ठीक है। <laughs> चलो आगे बढ़ जाते हैं थोड़ी सी लाइफ के अंदर। नेसेसिटी ऑफ पॉलिटिकल पार्टी, पॉलिटिकल पार्टी necessary क्यों है? एक बार मैं पूछूं कि खाना जरूरी क्यों है, तो हम इसको ऐसा समझते हैं कि अगर मैं नहीं खाना खाऊंगा तो क्या होगा, अगर मैं खाना नहीं खाऊंगा तो क्या होगा, चक्कर आ जाएंगे, मेटाबॉलिज्म खत्म हो जाएगा, एनर्जी नहीं बचेगी, मैं जो इतनी चिल्ला चिल्ला के पढ़ा रहा हूं, उचका उचका पढ़ा रहा हूं, फिर मुझे ऐसे पढ़ाना पड़ेगा कि भैया पॉलिटिकल पार्टीज क्या होती है, पॉलिटिकल पार्टीज ना नेसेसिटी समझ लेते हैं पॉलिटिकल पार्टी की, तो पहली नेसेसिटी, तो समझ में आ रही बात, खाना जरूरी क्यों है, ऐसा ये समझने के लिए हम क्या करेंगे, खाना नहीं खाया तो क्या होगा। सिमिलरली पॉलिटिकल पार्टी जरूरी क्यों है, तो एक काम करते हैं, ऐसा सिनेरियो इमेजिन करते हैं जहां पर पॉलिटिकल पार्टी एग्जिस्ट नहीं होती है, ठीक है। आज हमको पता है भैया यार कुछ दस पंद्रह पॉलिटिकल पार्टीज हैं, या उनमें से भी मेनली जो सिर्फ तीन चार पॉलिटिकल पार्टीज है जिनमें से हमको किसी को वोट देना है। पर अगर मान लो कि इन अगर मान लो कि सारी पॉलिटिकल पार्टीज में लेट से कि दस हजार लोग भी होंगे कुल मिला के, तो अगर मान लो पॉलिटिकल पार्टी नहीं होती और दस हजार इंडिपेंडेंटली खड़े हो जाते हैं, तो तुम्हारा दिमाग खराब नहीं हो जाता? अबे दस हजार लोगों में से किसको इलेक्ट करूं यार, मेरा तो दिमाग ही नहीं चल रहा है, इसको करूं इसको करूं। अब दस हजार लोग तो भाई तुम जीवन में मिलते नहीं हो दस हजार लोगों से, तुम दस हजार लोगों को लिस्ट बना के इलेक्ट कैसे कर पाओगे कि कौन अच्छा कौन बुरा, ठीक है। तो सबसे बड़ी समस्या तो होगी कि अगर इंडिपेंडेंट लगने लग, लड़ने लग जाएंगे तो दिमाग खराब हो जाएगा। दूसरा, कोई यूनिफॉर्म डिसीजन नहीं बन पाएगा, भाई दस हजार के दस हजार अलग अलग रोल लेंगे, अलग अलग रूल बनाएंगे, इसने अलग बोल दिया, इसने अलग बोल दिया, इसने अलग बोल दिया, इसने अलग बोल दिया। फिर ये अपने जिस इलाके से आया है ये सिर्फ वहीं का वहीं के बारे में अकाउंटेबल रहेगा। भाई मैं तो बोल दूंगा कि मैं रामनगर से खड़ा हुआ हूं तो मैं सिर्फ रामनगर के डिसीजन लूंगा, तुमको तिलक नगर में कोई प्रॉब्लम हो रही तो वहां के जाके पार्षद जाके जो भी वहां का हो उससे बात करो, मुझसे बात मत करो आके। तो ऐसे तो भाई हम एक ही कंट्री के अंदर बहुत छोटी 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 अपनी अपनी कंट्रीज बना लेंगे जहां पर अलग ही राज चल रहे हैं, तो ये तो बहुत समस्या हो जाएगी, ठीक है। अकाउंटेबिलिटी नहीं रहेगी भाई, कोई भी मान लो कंट्री के अंदर कुछ भी उल्टा सीधा हो गया तो आप किसको जिम्मेदार ठहराओगे, ठीक है।
रामनगर वाले को, तिलक नगर वाले को, सिविल लाइंस वाले को, कौन से वाले को जिम्मेदार ठहराओगे? तो हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं बचेगा इसमें, ठीक है। चलो, तो इसलिए नेसेसरी है। No one would be there to responsible, no one would be responsible after the country. अब देखो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी ये क्या होता है, देखो मेरी बात सुनो भाई, मेरी बात सुनो, सिंपल सी बात आ रही बात समझ में तुमको फील आ रही है कि नहीं आ रही है? फील आती जा रही है ना, फील आनी चाहिए बस, सबसे ज्यादा जीवन में फील इंपॉर्टेंट है, ज्यादा कुछ नहीं है। चलो फटाफट समझते हैं यार, मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा लंबा हो जाएगा ये, बट तुम खुद समझो, मैं सिर्फ रीड करके नहीं समझा रहा हूँ यार, मैं तुमको सच्ची में एग्जाम्पल दे रहा हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि अभी मैं तुमको सिर्फ रीड रीड करके बोल दूं कि जाओ पढ़ लो अपने हिसाब से, ठीक है। चलो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी मतलब क्या हो कि देखो मेरी क्लास के अंदर पचास बच्चे हैं, मेरी क्लास के पचास बच्चों को इच्छा हुई कि चलो हम पिकनिक पे चलते हैं, तो क्या हम पचास के पचास बच्चे प्रिंसिपल सर के गेट पे चले जाएंगे कि भैया हमको पिकनिक, मतलब सर हमको पिकनिक में जाने दो? नहीं, ऐसा नहीं होगा। हम क्या करेंगे, हम इसके अंदर से दो तीन लीडर भेजेंगे, जिसमें से एक लीडर जनरली मैं ही रहता था। ऐसे उल्टे सीधे काम कराने के लिए मेरी क्लास वाले मुझे ही भेजते थे, क्योंकि उनको पता था कि डांट पड़ेगी तो मुझे पड़ जाएगी और मैं तो डांट सुन लेता हूं, ठीक है। तो हम जैसे दो तीन लोग जो है सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार होते हैं, जैसे अब्दुल होता था, अगर तुमने वो स्टैंड अप कॉमेडी देखी होता, तो हम दो तीन लोग जाएंगे यहाँ पे। तो बेसिकली हम दो तीन लोग क्या कर रहे हैं, हम इन पचास की डिमांड जो कि पिकनिक में जाने की है, इसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं प्रिंसिपल सर के सामने। वो अलग बात है कि प्रिंसिपल सर हमको लात मार के भगा देंगे यहाँ पे, क्योंकि पिकनिक पे नहीं जाना, पर कहने का मतलब यहां पर क्या हुआ कि रिप्रेजेंट करना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो बड़ी बड़ी सोसाइटीज जो होती है उनको रिप्रेजेंटेशन की जरूरत होती है। भाई मान लो तीन चार बच्चों की क्लास होती है तो डायरेक्ट ही चला जाता, पर सोसाइटी बहुत बड़ी पचास लोगों की, और यहां पर तो देश की बात करें जो कि एक सौ बीस करोड़ लोगों का है, ठीक है। चलो बहुत ही पॉपुलेशन बढ़ते जा रही है हमारे देश की, कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, ठीक है। तो different views of society can be different. हाँ अब देखो क्या है कि अलग अलग व्यूज है ना, सिंगल एजेंसी ढंग से वो नहीं कर पाएगी, ठीक है। तो इसीलिए रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट तब फॉर्म हो सकती है जब हमारे पास में रिप्रेजेंट करने के लिए कोई हो। अब देखो अलग अलग पार्टी सिस्टम देख लेते हैं। वन पार्टी सिस्टम मतलब ऑब्वियस बात है, नाम ही बता रहा है, जहां पर सिर्फ एक पार्टी और टू पार्टी मतलब जहां पर दो पार्टी, मल्टी पार्टी मतलब तीन पार्टी। वन पार्टी सिस्टम के अंदर क्या है कि बस एक ही पार्टी आएगी, वही इलेक्शन के अंदर खड़ी होगी और वही जीत जाएगी। मतलब ये कुल मिला के क्या हुआ है कि डेमोक्रेसी के नाम पे हमारा पागल बना दिया है, ठीक है। <laughs> बोल दिया है कि डेमोक्रेसी है, पर एक्चुअली भाई तुम एक ही पार्टी से लड़ रहे हो तो काई की खाक डेमोक्रेसी, ठीक है। तो ये कोई डेमोक्रेटिक ऑप्शन नहीं है। तो ऐसा चाइना के अंदर होता है, वैसे ही चाइना बेवकूफ बनाने में फेमस है, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया भाई, चाइनीज लोग मारने नहीं आ जाए मुझे डर लग रहा है मुझे, तो तुम लोग बचा लेना प्लीज। चलो बहुत बढ़िया। ये मेरे मुझे मेल कौन कर रहा है बीच में? चलो आगे बढ़े जीवन के अंदर। दूसरा टू पार्टी सिस्टम, जहां पर दो पार्टी हो, तो इसमें चांसेस किसके बीच में, एक एग्जांपल यूके और यूएस हो गया, दो एग्जांपल इसके याद कर लो। Multi party system India, India के अंदर पार्टी पार्टी है, हर घर घर में पार्टी बनी हुई है एक, ठीक है। तो इंडिया इज, और इंडिया के अंदर कोalition गवर्नमेंट भी बनती है, मतलब मान लो कि कोई एक पार्टी बहुमत में नहीं आती है तो वो दो पार्टीज मिलकर कोalition गवर्नमेंट फॉर्म कर लेते हैं, ठीक है। अब तुम बोलोगे कि भैया तीनों में से बेटर कौन सा है, तो ऐसा कुछ कह नहीं सकते कि तीनों में से बेटर क्या। अब तुम अगर बोल दो कि मल्टी पार्टी सिस्टम बेटर है, तो फिर तो भैया यूके और यूएस तो इतना डेवलप्ड है, वहां पर तो टू पार्टी सिस्टम है, तो वो वाला सिस्टम बेटर हुआ ना। और ऐसा सोचो तो भाई चाइना के अंदर कितना डेवलपमेंट है, तो हमारी मल्टी पार्टी सिस्टम तो इनके सामने कुछ भी नहीं लग रहा है। पर अगर तुम वैसे देखो तो भाई चाइना में डिविजन्स कम है, इंडिया के अंदर religious division, linguistic division, geographical division, दुनिया भर के डिवीजन है, ठीक है, लोग अलग अलग जगह से आ रहे हैं, तो इसके लिए मल्टी पार्टी सिस्टम जरूरी है ताकि अलग अलग लोगों के व्यूज को अलग अलग रिप्रेजेंटेशन मिल पाए, ठीक है। चलो नेशनल पार्टी समझ लेते हैं कि भाई क्या होता है, पहले कॉल भी कर लो मुझे बीच में ही, ठीक है। नेशनल पार्टी समझ लेते हैं कि क्या होता है, नेशनल पार्टी समझ लेते हैं क्या होता है। तुम्हारे अथर भैया का कॉल आ रहा है, कह रहे हैं कि उनको बेस्ट ऑफ लक बोलना है, तो एक मिनट में इस पूरा कर दूं, मैं फ्लो में हूं अभी, इसके बाद में अपन कॉल करता हूं उनको, ठीक है। पहले तुम लोगों को लाइक करना पड़ेगा उसके लिए। भाई क्या कर रहे हो यार, जब हम 2000 व्यूइंग पे होते तब भी तुम 8000 लाइक करते हो, आज तो 7000 लोग देख रहे हैं, तुम 7000 लोग कर क्या रहे हो इतनी खतरनाक तरीके से, तुमको समझ में आ रहा है क्या? तो लाइक वाइक करो, दो, बीस तीस पचास हजार लाइक आने चाहिए आज तो, ठीक है। आज तो कोई लिमिट विमिट नहीं है लाइक्स के ऊपर। अच्छा एक और चीज बता दूं कि डिस्क्रिप्शन में फिर से बताता हूं, डिस्क्रिप्शन के अंदर एक फॉर्म है जिसके अंदर भैया ग्यारहवीं कक्षा में हम क्या करेंगे उसका एक फॉर्म दे रखा है मैंने, ताकि तुम हमको एक आइडिया लग जाए कि भाई तुम करने क्या वाले हो, ठीक है। तुम्हारे जीवन के अंदर क्या प्लान है, तुम्हारा कोई प्लान नहीं हो तो अदर पर डाल के लिख देना कि कोई प्लान नहीं है, जैसे तुमको लिखना हो लिख देना, पर हार्डली तुम्हारे दस बीस सेकंड लगेंगे, पर ये फॉर्म अभी भर दो, ठीक है। मतलब अभी छोड़ के मत जाओ, तुम्हारे हिसाब से देख लो, पर डिस्क्रिप्शन में लिंक है इसकी, ठीक है। ये हमारा वीडियो है। अच्छा सर, ओ भाई साहब क्या बात है यार, ये क्या हम अभी कर लेंगे दो लाख ती-, तीन लाख, क्या बोलते हो, क्या बोलते भाई, क्या बोलते। चलो कहां चले गया यार मैं, ये रहा, ठीक है। चलो आई बात समझ में। अब देखो नेशनल पार्टीज, ठीक है, तो नेशनल पार्टी, हर पार्टी को इलेक्शन कमीशन के साथ में रजिस्टर होना तुमको पता ही है। सात मेनली नेशनल पार्टीज है, उनके एग्जांपल याद रखना, ठीक है। अच्छा ये जो ये क्वेश्चन है तीन नंबर के लिए बहुत फेमस है, ये तीन नंबर के लिए क्वेश्चन आ सकता है कि भाई क्राइटेरिया क्या है रिकॉग्नाइज पॉलिटिकल पार्टी का, ठीक है। मतलब वो देखो क्या होता है, इलेक्शन कमीशन वैसे तो सब पार्टीज को इक्वली ट्रीट करता है, पर, पर, पर कितने लाइक्स हो गए भाई, बीस हजार तो अभी चाहिए, अभी हाल राइट नाउ, ठीक है। चलो मेरी बात सुनो, अब क्या कह रहा था मैं, अब क्या कह रहा था मैं, हाँ रिकॉग्नाइज पार्टी। भाई मेरी बात सुनो, ऐसा नहीं होता कि टीचर सबको, बेटा हम है ना टीचर हैं, हम सबको एक नजरों से देखते हैं, ठीक है, मतलब ऐसे टीचर्स बोलते हैं ना कि हम सबको एक नजरों से देखते हैं, ठीक है, हमारे लिए वीक बच्चा भी हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट है और स्ट्रांग बच्चा भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। पर क्या होता है कि जो स्ट्रांग बच्चा होता है ना उसके पास में थोड़े से एक्स्ट्रा फीचर्स तो रहते हैं, ठीक है। मतलब जो टॉपर होते हैं ना, क्या भाई क्या जोमेटो, अभी जोमेटो खेल लूं मैं, अभी खाना खा लूं क्या? <laughs> हेलो भैया क्या है भाई, सौ रुपए के सुपर चैट आई मेरे पास में, देख लेते हैं यार, सुपर चैट ऊपर चैट देते हो तुम, अपनी जेब से पैसे निकालते हो, तो मैं इस चीज का कहां गए यार, माउस भी नहीं चल रहा मेरा, एक तो समस्या इतनी है लाइफ के अंदर, मैं क्या बताऊं तुमको। चलो क्या कहा जा रहा है, गट्टू भैया है, क्या बात है, गट्टू भैया आज तो सुपर चैट दे रहे हैं हमको। चलो छह परसेंट वोट, देखो तो टॉपर होने के लिए क्या क्या क्राइटेरिया भाई, हो सकता है कि तुमको स्पोर्ट्स में ए प्लस लाना पड़े, हो सकता है तुम्हारे हर एग्जाम में 95% हो, ऐसे कुछ क्राइटेरिया से। वैसे ही इलेक्शन कमीशन क्या करता है कि जो रिकॉग्नाइज पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं उनको कुछ स्पेशल फीचर्स देता है, जैसे कि उनको परमिशन दे देगा कि तुम अपना एक सिंबल बना सकते हो, जैसे तुम कमल का फूल, झाड़ू, हाथ, पंजा, ये सब जो देखते हो ये क्या है, सिंबल्स है कि हर, हर पार्टी के लिए नहीं ला सकते, तो हर पार्टी के लिए अलाउड नहीं होता। इलेक्शन कमीशन कुछ पार्टीज को ये, अ, लेवरेज देती है। तो क्या क्राइटेरिया है तुम्हारे पास में, कम से कम ये क्राइटेरिया और ये, ये दो क्राइटेरिया तो होने ही चाहिए, ठीक है। ये क्राइटेरिया क्या है कि या तो तुम्हारे पास में छह परसेंट वोट हो लोकसभा इलेक्शन में, या फिर छह परसेंट वोट हो असेंबली In assembly in four states. तो या तो चार स्टेट्स के असेंबली में छह परसेंट वोट हो या फिर पूरे लोकसभा के इलेक्शन में छह परसेंट वोट हो, इन दोनों में से कोई एक हो तो चलेगा, पर यह तो कंपलसरीली होना चाहिए, ठीक है। मतलब कम से कम लोकसभा इलेक्शन में चार सीट तो तुम्हारी होनी चाहिए। अब चार भी नहीं हुई तो तुमको क्या मतलब थोड़ी ना डिक्लेयर कर देंगे यार, ऐसा थोड़ी होता है, ठीक है। चलो फिर क्राइटेरिया फॉर रीजनल पार्टीज, ठीक है, छह percent vote in state legislative assembly और विन एटलीस्ट टू सीट्स, ठीक है। चलो अच्छा, ये स्टेट पार्टीज देख लो, state parties are also known as regional parties, ठीक है। स्टेट पार्टीज को रीजनल पार्टी बोलते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि क्या होता है कि नेशनल पार्टी है ना, इनके साथ में उनको अलायंस बना के काम करना पड़ता है, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया, जैसे समाजवादी पार्टी हो गई। अच्छा ये देखो जितनी पार्टीज है इन सब का ना एक ही जगह पे तुमको दे रखा है, जो मैं तुमको शुरू से बोलता था कि भाई लिख लो लिख लो लिख लो, अब वो तुमको खुद ही लिख के दे दिया, तो स्क्रीनशॉट निकाल लो, या तुमको इस सेशन के बाद में इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, वो डाउनलोड कर लेना, ठीक है, Telegram के ऊपर। Challenges to political parties, lack of internal democracy within the party. भाई पॉलिटिकल पार्टी का सबसे बड़ा चैलेंज क्या है कि उनके अंदर ही डेमोक्रेसी नहीं है, ठीक है। <laughs> मतलब तुम समझ रहे हो क्या शानदार काम है ये भाई, ये तुम इतनी चैट्स भर रहे हो ना यहाँ पर कि यही बंद हो गया है, चैट सेक्शन ही बंद हो गया मेरा। एनिवर्सरी नहीं है भाई, मेरी शादी नहीं हुई है, प्लीज। मैं तुम लोगों को पक्का गारंटीड अपनी शादी में बुलाऊंगा, पर अभी मेरी शादी नहीं हुई है, ठीक है। मतलब अगर सात हजार लोग भी इसको देख रहे हैं और मान लो मेरी शादी में अपन थोड़ा ऐसा खर्चा कर देते हैं, थोड़ी अच्छी शादी करता है, और मान लो हम अगर तीन हजार रुपए प्लेट, नहीं यार बहुत महंगा हो जाएगा, चलो एक काम करते हैं दो हजार रुपए प्लेट भी रखते हैं, और अगर सात हजार लोग इसके अंदर आ जाते हैं तो ये कितना हुआ है भाई, एक दो तीन चार पांच छह फोर्टीन, मतलब कुल मिला के एक, ओ नहीं कर रहा भाई मैं शादी, प्लान कैंसिल भाई, प्लान ड्रॉप, छोड़ो शादी वादी नहीं कर रहा अब मैं, अब मेरा प्लान चेंज हो गया, अब मैं सिर्फ बर्थडे सेलिब्रेट करूंगा। <laughs> ये सारी पार्टीज कब लॉन्च हुई थी, किसकी लीडरशिप में लॉन्च हुई थी, इनका मेन वो क्या है, क्या कहते हैं, व्यूज क्या है, वो सब यहां पर दे रखे हैं, ठीक है। चैलेंजेस यही है, इंटरनल वो है, मनी एंड मसल पावर्स होते हैं, ठीक है। इलेक्शन के टाइम पे है ना, लोग आए थे मारा पीटी करने के लिए, पैसे खिलाने के लिए, हमारी पार्टी को वोट कर दो, इसको वोट कर दो, उसको वोट कर दो। डायनेस्टिक सक्सेशन, मेरा मेरा भतीजा, भांजा, बेटा, बहू, यही को मैं, इन्हीं को मैं आगे अपनी पोजीशन पे बिठाऊंगा, तो भाई डायनेस्टिक सक्सेशन हो गया तो बहुत ही खराब चीज हो गई, ठीक है। पार्टीज के पास में ऑफर नहीं है, मीनिंगफुल चॉइसेस ऑफर करने के लिए नहीं है, ठीक है। किसी को भी खड़ा कर देंगे और उसको बोल देंगे कि इसको वोट दे दो जाके, तो हम थोड़ा देखें तो सही कि वोट किसको डाल रहे हैं, तो ऐसे ढंग की चॉइसेस होती नहीं इनके पास में, ठीक है। अब पॉलिटिकल पार्टीज को रिफॉर्म कैसे कर सकते हैं, अब ये दो क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। दो क्वेश्चन क्या बन सकते हैं कि कौन से एफर्ट्स ले लिए गए हैं और कौन से एफर्ट्स लिए जा सकते हैं। ये दो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली बन सकते हैं, तीन तीन नंबर में अभी बता रहा हूं, लिख के रख लो। ये द कॉन्स्टिट्यूशन, देखो क्या क्या हुआ था, पहली बात तो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर थोड़ा सा अमेंडमेंट डाला था कि एमएलए और एमपी जो है ना वो पार्टी चेंज ना कर पाए, मतलब पहले तो तुम इलेक्ट हो जाओ उसके बाद पार्टी चेंज कर लो, तो ये काम नहीं, यहाँ पार्टी वार्टी नहीं बदल सकते तुम, ठीक है। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर पास कर दिया कि भाई influence of money and criminals नहीं होना चाहिए, और इसके अंदर एक और था कि इनके लिए इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना कंपलसरी हो गया, आईटीआर, ठीक है, कि तुम्हारे पास कितना पैसा आ रहा है, कितना पैसा खर्चा हो रहा है, उसका थोड़ा हिसाब दो हमको, मंदबत्ती पैसा मत खर्च करो। अब सजेशंस और क्या क्या किया जा सकता है, तो ऐसा लॉ बना सकते हैं जिससे भाई इंटरनल अफेयर्स पॉलिटिकल पार्टी के रेगुलेट हो जाए, ठीक है। ये मैंडेटरी होना चाहिए कि मिनिमम वुमेन को इतनी सीट दी जाए। और तीसरा यह है कि भाई, इसमें ऑर्गेनाइजेशनल इलेक्शंस होने चाहिए, ठीक है, मतलब कि पॉलिटिकल पार्टी के अंदर के अंदर ही कुछ ना कुछ इलेक्शंस होने चाहिए। बहुत ही बढ़िया, हमने दूसरा चैप्टर भी कंप्लीट कर लिया है। तीसरा चैप्टर में आ जाते हैं आउटकम्स ऑफ डेमोक्रेसी। फटाफट इसको कर लेते हैं। History civics दोनों खत्म, फिफ्टी परसेंट हमारा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। चलो आ, यार सॉरी यार, थोड़ा सा ना आ, बड़ा जा रहा है, पर यार तुमको कोई दिक्कत नहीं है। कल जिसका बर्थडे ना बहुत लकी है, क्योंकि कल तुम्हारा मेन पेपर खत्म हो गया। आप बेस्ट हो, थैंक यू सो मच। चलो आ रही बात समझ में, फील आ रही है ना? आगे बढ़े, आगे बढ़े, चलो बहुत ही बढ़िया, फटाफट ये वाला चैप्टर कर लेते हैं। अरे आप हट जाओ यार बिटवा, एक सेकेंड। ओ हो हो, ओ भाई तुमने देखा, अरे मुझे बहुत मजा आया। देखो फिर से करेंगे हम, तुम देखो कितना सेटिस्फाइंग है। आ मुझे ऐसा ना छोटे छोटे मजे बहुत, मतलब मैं छोटी छोटी खुशियों में बहुत खुश हो जाता हूँ। मैं बहुत ही संतोषी जीव हूँ लाइफ में, ठीक है। चलो भैया अथर भैया का कॉल आ गया, उनको पता चल गया है कि वो हो गया हमारा, क्या हो गया, क्या हो गया, चैप्टर खत्म हो गया, तो मैं कॉल बैक कर लेता हूँ उनको, ठीक है। चलो
आपके द्वारा डायल किया।
हम्म, यार ये कमाल के आदमी है यार, फोन काट दे मेरा, भाई मेरा फोन काट दिया, मेरा ईगो हर्ट हो गया यार, बुरा लग गया मुझे, मेरा फोन क्यों काट दिया। चलो कोई बात नहीं। अब देखो, ये देखो हम इस ऑप्शन पे गए, अरे हाँ ये तो इरेजर आ गया। अब देखो सब गायब है कि नहीं जादू। चलो कॉल वॉल उठा लेते हैं हम। ये मिस कॉल मिस कॉल क्यों खेल रहे हैं मेरे साथ में यार? हेलो हेलो, ये क्या चाहते हैं जीवन से, इनको समझा दो यार।
आपके द्वारा डायल।
चलो रहने दो, अभी तो काट दिया इन्होंने कॉल फिर से। Okay why democracy is better, चलो चालू हो जाओ भाई, डेमोक्रेसी की तारीफ करना चालू हो जाओ, अंधी तारीफ करेंगे। डेमोक्रेसी से अच्छा दुनिया में कुछ भी नहीं है। तुमको बटर चिकन अच्छा लगता है कि पनीर अच्छा लगता है, हमको डेमोक्रेसी अच्छी लगती है, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया। क्या कहना चाह रहे हैं डेमोक्रेसी बेटर क्यों है? क्योंकि ये इक्वालिटी, आहा वही यार क्या ऐसी चीजें लिखी तो हमको पता ही नहीं थी कभी, ठीक है। तो वही चीजें लिखी हुई है, डेमोक्रेसी इक्वालिटी प्रमोट कर देता है, democracy enhances the dignity of the individual, मतलब कि एक इंडिविजुअल मतलब मेरी क्या वैल्यू है इस कंट्री के अंदर, वो सबकी इक्वल है क्योंकि हम सबको सेम वोट दे पा रहे हैं। अब मैं ना फोन काट के फेंक दूंगा अब इस, हाँ चलो आया। हेलो, लाउड स्पीकर कर लूं?
कर लो कर लो।
ओके, फोन क्यों काट रहे हो मेरा? कर लिया मैंने, देख लो भाई, भाई जी से बात चल रही है हमारी।
अरे मैं ड्राइव कर रहा था।
ड्राइव ही करते रह जाओगे यार आप यार। चलो बोलो क्या चल रहा है बताओ।
बताओ। हाय गाइस, सभी को कल के लिए।
हाय, ऑल द बेस्ट आपको भी गाड़ी चलाने के लिए।
मैं देख रहा हूँ यार, बहुत सारे बच्चे आज लाइव में है, तो प्रिपरेशन तगड़ी चल रही है, कल आखिरी पेपर है अपना।
हाँ हाँ।
हाँ तो पता है, लोग सबको पता है, मैं तो बता रहा हूँ।
<laughs> यार आप शेयर वेयर कर दो लाइव स्ट्रीम यार।
यार लाइव स्ट्रीम तो क्या शेयर है, मैं शेयर करने की क्या जरूरत है यार, इतने सारे बच्चे हैं तो सही।
अरे तो 10 20 50 हजार बच्चे देखने चाहिए कम से कम।
अरे जिनको देखना है वो बिल्कुल देख ही रहे हैं यार।
चलो डेमोक्रेसी समझना है क्या आपको?
मेरे को नहीं, मैं समझ चुका हूँ डेमोक्रेसी।
आप बहुत डेमोक्रेसी समझ चुके। चलो ऑल द बेस्ट बोल दो फिर सबको एक बार अच्छे से।
चलो all the best guys, take care, bye bye. कल फोड़ के आना पेपर, फिर कल मिलते हैं अपन लोग, है ना। और वो, अ, आपने वो फॉर्म की लिंक डाल दी डिस्क्रिप्शन में?
ओ हाँ हाँ, वो फॉर्म का मैंने तुमको बताया था ना, ये रहा फॉर्म भाई, इसमें बता दो। देखो अथर भैया भी बहुत उतावले हो रहे हैं कि तुम ग्यारहवीं में क्या करना चाहते हो, हमको थोड़ा आइडिया तो लगे। तो ये रहा फॉर्म तुम्हारा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। हार्डली 20 सेकंड लगेंगे। ईमेल आईडी डाल दो, मोबाइल नंबर डाल दो, नाम डाल दो और बता दो कि तुम करना क्या चाहते हो जीवन के अंदर, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया। एक और डिसीजन मैंने लिया है, मैं शादी नहीं कर रहा हूं कभी, मैंने लाइफ में डिसीजन लिया है।
ठीक है, चलो बाय गाइस।
हाँ हाँ
नहीं करोगे? अरे यार मेरे को खाना खाना था, चलो ठीक है।
चलो कोई बात नहीं, मैं खिला दूंगा अलग से खाना। बाय बाय।
चलो बाबा।
देखा तुमने, देखा है कभी कि कुछ पढ़ाने वाले लोग <laughs> इतनी ज्यादा बकवास कर लेते हैं? पर कोई बात नहीं भाई, इसी बकवास से तो हमें पढ़ाई हो रही है। चलो फटाफट, है ना, ये नेसेसिटी समझ ली। अरे वापस से यहां कहां गए हम? चलो, improve the quality of decision making. भाई ऐसा दूसरी इसमें नहीं होता, क्या होता है इसमें डिसीजन क्वालिटी की डिसीजन, क्योंकि बहुत सारे लोगों के थ्रू बनता है, भले इसमें एक महीना लग जाता है एक छोटी सी चीज डिसाइड करने में, पर वो डिसीजन अच्छा होता है, ठीक है। Provide the method to resolve conflict. भाई लड़ाई झगड़ा होगा तो ये बता देते कि हमको कैसे रिजॉल्व करना है। Allows room to correct mistake. ये पांच पॉइंट जो है ना, ये बिल्कुल ऐसे के ऐसे पॉइंट्स उतार देना, मतलब उल्टी करके आ जाना, इसमें 100% पूरे नंबर मिल जाएंगे तुमको। Most basic outcomes of democracy, भाई तीन सबसे बेसिक आउटकम्स है, डायरेक्टली तुमसे पूछा जा सकता है। इस आंसर को कैसे लिखोगे? ऐसा लिखना, democracy is the government of the people, by the people, for the people. फिर उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट में लिखना द मोस्ट, uh, क्या लिखा है, the most basic outcomes of democracy are number 1 accountable. Accountable को अंडरलाइन करना और यहां से डैश लगा के फिर लिखना कि अकाउंटेबल कैसे है। फिर दूसरा पॉइंट बनाना रिस्पॉन्सिव, ठीक है, रिस्पॉन्सिव को अंडरलाइन करना और यहां से लिखना आगे रिस्पॉन्सिव क्या है, ठीक है। तो अकाउंटेबल क्यों है भैया? क्योंकि यार हमारे पास में आंसरेबल है कोई, ठीक है, किसी से पूछ सकते हैं हम, हम जाके पूछ सकते हैं कि ये तुमने क्या कर दिया, रिस्पॉन्सिबिलिटी है इसमें सरकार की, ठीक है। चलो, citizens have the right to know whether a decision was taken, ठीक है, लोगों को ये जानने का अधिकार है कि डिसीजन जो लिया गया है किस प्रोसेस से लिया गया। डिक्टेटरशिप में क्या होता है, डिसीजन ले लेते और बता देते कि ये डिसीजन है, और तुम जाते कि अरे तुमने क्या कर दिया, तुमको लात मार के भगा देते, ठीक है, कि जाओ यहाँ पे जो डिसीजन ले लो ले लिया, चुपचाप मान लो इसको। तो हम बेचारे ऐसा आया था कि ठीक है सर सॉरी, क्या कह रहे हो आप, हाँ जूते पहनना छोड़ दे, ठीक चलो नंगे पैर घूमेंगे अब हम। तो ये डिक्टेटरशिप में होता है। डेमोक्रेसी में अगर बोल दे कि जूते उतार के घुमाओ तो अपन बोलते कि क्यों जूता उतार के घुमाए, तो फिर उनको सौ जवाब देने पड़ेंगे कि भाई इसीलिए इसलिए इसलिए। फिर हमको अच्छा नहीं लगा ना, बोल सकते कि हमको पसंद नहीं, हम तो जूते पहन के घूमेंगे। तो मतलब कुल मिला के सरकार लोगों की है, ठीक है।
चलो, रिस्पॉन्सिव मतलब कि भाई जवाब देना पड़ेगा इसको, ठीक है। <laughs> मतलब मैं इससे पूछूँगा कि तुमने ये क्या कर दिया, तो उसको जवाब देना पड़ेगा कि हमने ये कर दिया और इसलिए कर दिया। डिक्टेटरशिप, मोनार्की, हाँ तुम किससे जवाब मांगने जाओगे? राजा से? बाहर सैनिक तुमको उठा के तुमको वैसे ही जैसे बाहुबली के अंदर ऐसे उंगलियाँ उंगलियाँ काट देते वैसा कर देंगे तुम्हारे साथ, फिर अच्छा नहीं लगेगा ना, ठीक है। लेजिटिमेट, अब चूँकि ये हमने इलेक्ट की है तो हमारा कॉन्फिडेंस होता है, हमारा भरोसा होता है कि चलो हमने जो इलेक्ट किया है वो अच्छा काम ही करेगा, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। आ, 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 हाँ ये चीज है बहुत important, economic growth and development. देखो एक चीज जो डेमोक्रेसी में अच्छी नहीं होती वो है इकोनॉमिक ग्रोथ, ठीक है। इकोनॉमिक ग्रोथ हमेशा डिक्टेटरशिप, जनरली देखा गया कि डिक्टेटरशिप के अंदर इकोनॉमिक ग्रोथ ज्यादा अच्छी होती है। तुम देखो कि दुबई वर्सेस दिल्ली को कंपेयर करो तो Dubai is far better than Delhi. क्यों? मतलब वहाँ पर क्या है, भले ही वहाँ पर डेमोक्रेसी तो है नहीं, तो हम ये नहीं कह सकते कि डेमोक्रेसी दुनिया की सबसे अच्छी चीज है। डेफिनेटली कुछ चीजों में डेमोक्रेसी अच्छी नहीं है, पर मोस्ट ऑफ द चीजों में डेमोक्रेसी अच्छी है। मतलब मान लो कि हम अगर रिश्ता ढूँढने के लिए जा रहे हैं, तुमको ऐसी शादी शादी में इतना इंटरेस्ट होता है, ठीक है, तो एक शादी का सिनेरियो मान लेते हैं, ठीक है। मान लो कि मेरे लिए हम लड़की ढूंढ रहे हैं, ठीक है, तो अगर मेरे लिए हम लड़की ढूंढ रहे हैं तो हम क्या क्या देखेंगे कि भाई लड़की का स्वभाव कैसा है, पढ़ने में कैसी है, ठीक है, फैमिली को मतलब फैमिलियर है कि नहीं है, ठीक है, मुझसे वाइब मैच होती है कि नहीं होती है, ठीक है, फिर आ, वो उसका एजुकेशन क्या है, या फिर वो काम क्या करती है, ठीक है, या फिर उसकी सैलरी कितनी है, या जो भी चीज है, ठीक है। तो क्या हम सिर्फ एक चीज देख के डिसाइड कर लेंगे कि हाँ रिजेक्टेड, हाँ हम नहीं कर रहे शादी, चलो घर जा रहे हैं? ऐसा तो नहीं करेंगे, हम सारी चीजें देखेंगे भाई, कहीं ना कहीं समझौता करना पड़ता है, <laughs> ठीक है। तो हम यहाँ पे वो समझौता कर लिया हमने, हमको पता चला कि भाई डेमोक्रेसी अंदर इकोनॉमिक डेवलपमेंट तो अच्छी खास नहीं हो रही है, पर फिर भी डेमोक्रेसी अच्छी है बाकी चीजों के कंपेरिजन में, ठीक है। चलो दिक्कत क्या है डेमोक्रेसी के अंदर? डेमोक्रेसी के अंदर दिक्कत यह है कि जो टॉप के 5-10% लोग हैं ना, उनके पास में 95% वेल्थ है, मतलब 90 टू 95% वेल्थ उन लोगों के हाथ में जो कि सिर्फ 5-10% है। मतलब तुम सोचो अगर अगर, अगर मैं अकेले सिर्फ मुकेश अंबानी की बात करूँ तो आई गेस कुछ 50,000 करोड़ की नेटवर्थ है उनकी। अब 50,000 करोड़ इंडिया के अंदर 99% लोगों ने कभी 1 करोड़ रुपए भी नहीं देखे हैं, ठीक है। तो तुम समझ रहे हो बात क्या कहना चाह रहा हूँ मैं, कि बहुत कम लोगों के पास में बहुत ज्यादा वेल्थ है, तो इसके कारण जो गरीब है वो गरीब होते जा रहे हैं और अमीर जो है वो अमीर होते जा रहे हैं, ठीक है। A small section of ultra rich people have a large share of economy, ठीक है। और डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट जो है वो इतनी ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं होती on the question of poverty. क्यों? क्योंकि उनको सबसे ज्यादा सपोर्ट आता है यहीं से, ठीक है। चलो एकोमोडेशन ऑफ सोशल डाइवर्सिटी, ये डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। मतलब सबसे ज्यादा सोशल डाइवर्सिटी का एकोमोडेशन डेमोक्रेसी में हो सकता है। इसका मतलब क्या है? एकोमोडेट करना मतलब कि साथ में लेके चलना, ठीक है। मतलब मैं सब लोगों को एकोमोडेट कर रहा हूं कि नहीं कर रहा हूं, इसका मतलब कि मैं सबको साथ में लेके चल रहा हूं कि नहीं चल रहा हूं। तो ये चीज डेमोक्रेसी में सबसे अच्छे से हो सकती है, एकोमोडेशन ऑफ सोशल डाइवर्सिटी, मतलब कि अलग अलग फॉर्म में जो डाइवर्स लोग होते हैं, जैसे कि रिलीजन के मामले में, कास्ट के मामले में, लैंग्वेज के मामले में, तो उन सबको सबसे ज्यादा अच्छे से कौन लेके चल सकता है? डेमोक्रेसी। अगर मान लो डिक्टेटरशिप होती और वो सिर्फ एक रिलीजन को सपोर्ट करती है, सिर्फ एक लैंग्वेज को सपोर्ट करती है, तो बाकी सब लोगों का तो दिमाग खराब हो जाता, तो ये लड़ाई झगड़ा ना हो, इसलिए ये वाली चीज होती है डेमोक्रेसी में सबसे बेस्ट होता है, ठीक है।
Dignity and freedom of citizens. Democracy stands much superior to any other form of government in promoting dignity and freedom of individual, ठीक है। तो डिग्निटी और सबसे ज्यादा डिग्निटी और फ्रीडम जो होती है वो डेमोक्रेसी के अंदर ही होती है, ठीक है। डेमोक्रेसी में हम सड़कों पे आकर कुछ ना कुछ नारे वारे लगा सकते हैं, डिक्टेटरशिप में हमको वही करने पे जूते पड़ जाएंगे, ठीक है। चलो अगला चैप्टर करते हैं, मनी एंड क्रेडिट। पैसे की बात कर लेते हैं थोड़ी देर, क्या बोलते हो, थोड़ा मनी मनी हो जाए भाई। एनर्जी कैसी है सबके, पहले तो ये बताओ मुझे चैट के अंदर, ढीले तो नहीं पड़ रहे हैं कोई भी? बस मुश्किल से आधा आधा घंटा और लूंगा, वैसे तो मैं एक घंटे में कंप्लीट करना था, पर ठीक है कोई बात नहीं यार, कभी कभी चल जाता है, ठीक है। हम भी दोस्तों को बोलते हैं कि बस पांच मिनट मारो और हम बिस्तर से भी नहीं उठे होते हैं, तो थोड़ा बहुत तो मुझे भी अलाउड है, मैं भी तुम्हारा दोस्त हूं, इतना तो कर ही सकते हैं, ठीक है। और मैं अभी तक चुप नहीं हुआ हूं, बिल्कुल एक सेकंड के लिए मुझे आइडिया नहीं कि मैं चुप हुआ हूं, मैं बस बोलते जा रहा हूं, बोलते जा रहा हूं, मैं ऑलरेडी टू एक्स में बोल रहा हूं ताकि तुमको इसको टू एक्स में देखने की जरूरत ना पड़े। अगर मैं नॉर्मल स्पीड में बोल रहा हूं तो ये दो तीन घंटे की बन जाएगी, ठीक है। चलो मजा आ रहा है, समझ में आ रहा है ना? मतलब ये जो चीज हम कर रहे हैं ये सच्ची में तुम्हारे लिए काम कर रही है ना, ऐसा तो नहीं कि बस मैं बकबक कर रहा हूं तुमको कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। इससे हो रहा है ना रिवीजन? यस भाई, रिवीजन हो रहा है कि नहीं हो रहा है? और एनर्जी लो क्यों भाई, एनर्जी तो हाई करो, ऐसे चलो जॉगिंग कर लेते थोड़ी देर हम, ठीक है। स्किपिंग करें क्या? कैच कैच खेलना है? कैच कैच खेलना है? पापा डांट देंगे, ठीक है। ये क्या है भाई, ये क्या लिखा हुआ है? ये आंसर शीट से दिख रही है मुझे, ठीक है। गेम वेम खेलना है, एरोप्लेन बना के सिखाऊं, ठीक है, एनर्जी बूस्ट करने के लिए। कल पेपर है, आज एरोप्लेन बनाना सीख ले हम। देखो तुम बोर नहीं होने चाहिए बस, ठीक है, क्योंकि तुम बोर हो गए, अरे पेन गिर गया, तुम बोर हो जाओगे तो मजा कैसे आएगा फिर, ठीक है। फिर रहेगा ही क्या कि प्रणय भैया ने क्या ही करा दिया भाई, लगना चाहिए ना, लेगेसी होनी चाहिए तुम्हें अपने इतिहास में। जब तुम्हारे बच्चे होंगे, पोते होंगे, पर पोते होंगे, तब तुम उनको बोलने को तो रहो कि हमें एक social science पढ़ा रहा था बंदा एक दिन पहले, उसने हमारे साथ बहुत मस्ती की थी और मस्ती मस्ती में हमने पढ़ाई भी कर ली थी, तो ये चीज बोलने को तो होनी चाहिए, है ना। अब, अब तुम अपने बच्चों को पो, पोते पोतियों को बोल ही नहीं पाओ कहानी, जब उन क्या कहानी सुनाओगे तुम अपने पोते पोतियों को, हैं? तुम्हारे पास आएंगे दादा हमको कहानी सुनाओ, दादी हमको कहानी सुनाओ, तो क्या कहानी सुनाओगे? ये कहानी सुनाना उनको, ठीक है। पक्का प्रॉमिस कर दो मुझसे एक बार, पिंकी प्रॉमिस कर दो सब लोग, ठीक है। पिंकी प्रॉमिस कर ले हम लोग, कर ले। <laughs> अरे ये क्या हो गया, ओ मम्मी ये क्या हो गया, इसको चलाते कैसे हो, इसके आगे कैसे बढ़ते हैं, होम पे चले जाऊं भाई। ये क्या हो गया यार लाइफ में मेरी, सब अच्छा वाला चल रहा था तो। <laughs> एरोप्लेन नहीं बनाना चाहिए था गाइस, एरोप्लेन से हमको दिक्कत हो गई यार। एक तो मैंने चलाया भी नहीं है यार ये। ये रहा पीसी, दिखा लिखा हुआ दिख रहा है मुझे। ओह yes, I am the smartest, ठीक है, मुझे आता है सब कुछ, मैं ही सब जानता हूं। ओ भाई इस ईगो से नहीं जाना पेपर में, ठीक है, नहीं इस कॉन्फिडेंस से जरूर जाना, ईगो से नहीं जाना। चलो भाई एरोप्लेन बन गया है हमारा, तैयार है क्या हम लोग, क्या हम इसको उड़ाने के लिए तैयार हैं? चलो एक मिनट, पता है मेरे साथ में एक लड़का था, मेरा पड़ोसी, वो क्या करता था, एरोप्लेन बनाने के बाद फूंक मार देता था। मतलब उसको ऐसा लग रहा था कि ये फूंक उसके अंदर स्टोर हो रही है, तो जब वो फेंकेगा तो फूंक बाहर निकलेगी और आगे बढ़ेगा। मतलब physics OP, physics on the next level. Newton का भी सर चक्कर खा गया था सुन के। पर कोई बात नहीं, हमको ये चीज पसंद है, हमारा इससे कॉन्फिडेंस बढ़ता है, ठीक है। करें भाई, सीधे डस्टबिन में गिरा। भाई मैं मजाक नहीं करूंगा, ये सामने डस्टबिन रखी है उसके अंदर गिर गया। डस्टबिन गंदी, वरना मैं तुमको उठा के दिखाता भाई क्या मैं इतना घटिया एरोप्लेन बनाता हूँ कि डस्टबिन में गिर गया। चलो कोई बात नहीं, लाइफ के अंदर ये एक फेलियर भी हम झेल लेंगे, पर कल एग्जाम में बिल्कुल फेलियर झेलेंगे नहीं, इसलिए हम कंटिन्यू करते हैं। पैसा की बात करें तो भैया पैसा जरूरी क्यों है? पैसा इसलिए जरूरी है क्योंकि अगर पैसा नहीं होगा और मान लो कि मेरे पास में मैं क्या काम कर रहा हूं, मैं जूते बनाने का काम कर रहा हूं, अब घर में आटा खत्म हो गया, मम्मी ने बोला कि बेटा आटा लेके आ वरना रोटी कैसे बनेगी। अब नोट जैसी पैसा ऐसी कोई चीज नहीं होती। अब मुझे तो सिर्फ जूते बनाना आता है, तो मैं बाजार जाऊंगा जूते लेके, ठीक है। अब मैं जूते लेके जाऊंगा और मैं दस लोगों से मिलूंगा। अब गेहूं बनाने वाले मान लो दस लोग हैं, ये गेहूं बना रहा है, ये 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 ये, और मैं जूते लेके इन सबके पास जाऊंगा, ठीक है। तो मुझे ऐसा गेहूं बनाने वाला ढूंढना पड़ेगा जिसको जूतों की जरूरत है। अब भाई मान लो कि इन सबके पास में ऑलरेडी जूता है, तो मुझे तो सब जूते मार के भगा देंगे, पर आटा कोई नहीं देगा, ठीक है। तो ये समस्या हो रही थी, हमको लगा कोई तो ऐसी कॉमन चीज चाहिए जो कि एक्सचेंज कर सके, हम यूनिवर्सली एक्सचेंज कर सके। तो money acts as a medium of exchange, ठीक है। ये देखो शू मैन्युफैक्चर वाला है, वही एग्जांपल है, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स, मतलब डबल यानी कि दो तरफ से कोइंसिडेंस यानी कि इत्तेफाक ऑफ वांट्स यानी कि हमारी चाहत क्या है, ठीक है भाई। अभी गाना रोमांटिक गाने वाली चाहत की बात नहीं कर रहा मैं, नॉर्मली बात कर रहा हूं। तो <laughs> डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स का मतलब क्या होता है, ठीक है। चलो हाँ इसको इरेज कर दे एक बार सेटिस्फाइंग तरीके से, क्या बोलते हो? यस, चलो नीचे चलते हैं। अरे अरे तो why transactions are made in money? Because money acts as an intermediate, ठीक है। It is used as a medium of exchange in goods and services. अच्छा, अलग अलग समय पे मनी को कैसे कैसे यूज किया गया? तो भाई एंशिएंट पीरियड में पैसे को ग्रेन्स, कैटल इस टाइप से, मिडिवल पीरियड के अंदर मेटालिक कॉइन्स। क्या ट्रेंडिंग ट्रेंडिंग में चल रही है क्या अपनी स्ट्रीम? तुम लोगों को दिख रहा है क्या? एक बार चेक कर लो प्लीज, ठीक है। और मॉडर्न पीरियड में हम कैसे यूज कर रहे हैं? पेपर मनी। पहले क्या करते थे हम, कैटल वेटल बेच देते थे, ठीक है, कि मैं अपनी दो सौ बकरियों के बदले, सॉरी दो हजार, तो मैं अपनी दो सौ बकरियों के बदले तुझे नहीं, मैं तेरी दो सौ बकरियों के बदले तुझे पचास भैंस दे दूंगा, ठीक है। तो ये डील होती थी पहले। आज हम डायरेक्टली पैसे मांग सकते हैं, ठीक है। अब मान लो मेरे पास में बकरियां नहीं है, अब मैं क्या बकरियों को चेक करूं एक एक बकरी को कि भाई बकरी अच्छे से बात कर रही है कि नहीं कर रही है, मैं कर रही है कि नहीं कर रही है, ठीक है। चलो क्या टू नाइनटी फाइव क्या हो गए, देख लें। ओहो वेरी नाइस, चलो वापस आ जाओ, ठीक है, बहुत हो गया मस्ती मजाक। पैसा कहां गया हमारा, ये रहा। चलो मॉडर्न फॉर्म्स ऑफ मनी क्या क्या भैया, करेंसी, डिपॉजिट, एक्सचेंज। करेंसी मतलब कि पेपर नोट्स, कॉइन्स और डिपॉजिट मतलब कि बैंक्स। बैंक्स के अंदर हम डिपॉजिट कर सकते हैं। करेंसी में क्या होगा, पेपर नोट हो गया, कॉइन हो गया। मैंने तुमको उस दिन पांच सौ रुपए का दस, मेरे पास में उस दिन पांच सौ दस रुपए थे, अब उसमें सिर्फ दस रुपए बचे, क्योंकि पांच सौ रुपए में है ना खाना खाने में खर्च कर दिया, ठीक है, पिज्जा विज्जा खा लिया था मैंने उसका, तो अब मैं सिर्फ दस रुपए मैं जेब में। तुम सोचो कितने उससे काम कर रहा हूं मैं, स्ट्रगल्स में, ठीक है। देखो currency is any form of money where in use as a medium of exchange and being circulated legally. भाई लीगली काम कर रहा है, जैसे बिटकॉइन है, बिटकॉइन तो खैर अभी थोड़ा सा चलने लगा है, वरना बिटकॉइन को बहुत सारी जगह पे इलीगल माना जाता है। तो बिटकॉइन लिख के मत आ जाना भाई, तुम्हारा जो चेक करने वाला होगा ना उसको समझ में नहीं आएगा बिटकॉइन क्या लिखा हुआ है तुमने, ये क्या कौन सी करेंसी है, तुमको तो पता है, पता है करेंसी है, पर उनको नहीं पता करेंसी है, तो तुम बिटकॉइन मत लिख देना यहाँ पे, ठीक है। बाकी लिख देना, चेक लिख देना, डेबिट कार्ड लिख देना, क्रेडिट कार्ड लिख देना, ठीक है। बैंक क्या एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, ठीक है। भाई मैंने नए जूते लिए, इतने कंफर्टेबल यार, मजा आ रहा है मुझे जूते पहन के। तुम लोगों को जानना है मैंने कौन से जूते लिए? हाँ चलो, चेक क्या भाई, cheque is a paper instructing, मतलब मैं क्या लिखूंगा, paper instructing bank to give someone this amount of money. मैंने लिख दिया गट्टू के नाम पे एक चेक फाड़ दिया और मान लो एक लाख रुपए का चेक फाड़ दिया, तो इस पर लिखा रहता है, आ, मतलब इसका मतलब यह है कि मैंने बैंक को इंस्ट्रक्शन दिया है कि मेरे बैंक से, मेरे बैंक अकाउंट से एक लाख रुपए निकाल के ये गट्टू भैया के बैंक अकाउंट में एक लाख रुपए डाल दो, ठीक है। चलो मनी को, अच्छा अब मैं क्यों मानूं कि तुमने जो पांच सौ रुपए का नोट दिया वो मैं मान लूं, मैं क्यों उस पांच सौ रुपए का नोट को मानूं, है मैं क्यों मान लूं कि पांच सौ रुपए का नोट सही है, this is the real currency, मतलब मैं इसको मीडियम ऑफ एक्सचेंज क्यों मानूं, उस पर ऐसा क्या है, है तो पीस ऑफ पेपर ही वो, पर उस पीस ऑफ पेपर पे ऐसा क्या है, तो उस पीस ऑफ पेपर पे जो आरबीआई गवर्नर है इंडिया के, उन्होंने सिग्नेचर करके बोला है कि जिस भी इंसान के पास में नोट है, मैं धारक को पांच सौ रुपए देने का वचन देता हूं, ये चीज लिखी हुई है उसमें। ये भी लिखा है, I promise to pay the bearer the sum of five hundred rupees which is signed by the governor of India, मतलब गवर्नर, गवर्नर ऑफ आरबीआई, ठीक है। तो ये लिखा हुआ है reserve bank of India on the behalf of government, ठीक है। तो सरकार के बिहाफ पे आरबीआई ने। अब बैंक कैसे काम करती है, बैंक बहुत ही बैंक का काम बहुत सिंपल है, ठीक है। बैंक क्या करती है, जो तुम पैसा जमा करते हो उसमें से बहुत कम खुद के पास रखती है और बाकी सारा लोन दे देती है। अब जब वो लोन दे रही है तो लोन पे इंटरेस्ट चार्ज करती है, तो वहां से वो पैसे कमा लेती है, ठीक है। चलो आगे बढ़े, आ रही फील आ रही है, फील आ रही है, चलो फटाफट कर लेते बाकी का, ठीक है। यार एक घंटा तो हो गया हमारा, जल्दी जल्दी करना पड़ेगा हमको, ठीक है। बैंक में पैसा जमा कैसे करते हैं, तो बैंक जाके पैसा जमा कर लेते हैं, ठीक है, और हमको इंटरेस्ट मिल जाता है। डिमांड डिपॉजिट क्या होता है, डिमांड डिपॉजिट मतलब एक तरीके से बैंक के अंदर जब हम पैसा जमा करते हैं तो डिमांड डिपॉजिट हो गया कि हम जब चाहते हैं तो उसको विड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है, जब चाहे तो हम उसको रख सकते हैं वहां पर। क्रेडिट मतलब क्या हो गया, लोन। लोन मतलब जब भी हम उधार लेते हैं ना, हमारे दोस्त उधार ले आते हैं कि भाई पांच सौ रुपए दे दे प्लीज यार, अगले हफ्ते लौटा दूंगा, भाई दस रुपए दे दे यार, भाई एक काम कर आज वो पचास रुपए की टेनिस की बॉल है वो तू दिला दे, मैं बाद में पैसे मिला दूंगा, ठीक है, भाई आज प्लीज काम करना, दो प्लेट मोमोज खिला दे यार, कल वापस दे दूंगा। तो इस तरीके की चीजें क्या होती है, उधार, ठीक है, क्रेडिट।
जनरली वापस नहीं देते वो, पर कोई बात नहीं, ठीक है। It is agreement in which, इस, ये क्या है, लोन क्या है, एक एग्रीमेंट है जिसमें जो देने वाला है पैसे और जो लेने वाला है पैसे है उनके बीच में एक एग्रीमेंट होता है, ठीक है, कि हम कैसे कैसे उसको पैसे रिटर्न करने वाले हैं, ठीक है। एक कंसेप्ट है डेट ट्रैप का। डेट ट्रैप मतलब, डेट ट्रैप होता है माया जाल। माया जाल मतलब भाई मेरी बात सुनो, तुमने किसी से लोन लिया, मान लो तुमने मुझसे लोन लिया, अब मैंने तुमको बोल दिया कि पैसे चुका, अब तुम्हारा काम हो नहीं पाया तो तुम मुझे पैसे चुकाने के लिए क्या करोगे, तुम्हारा पैसा मान लो डूब गया तो तुम मुझे पैसे चुकाने के लिए किसी और से लोन लोगे, ठीक है, और फिर अब मेरा पैसा चुका दिया, मैं निकल गया। अब तुमने जिससे लोन लिया मुझे देने के लिए, उसको लोन, उससे उसको चुकाने के लिए किसी और से लोन लोगे, तो I know they know that we know वाला काम हो जाएगा अगर तुमने फ्रेंड्स देखा तो। बट एनी विच वेज नहीं भी देखो तो भी ये बार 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 पैसे मतलब तुमको लेने पड़ जाएंगे और तुम फंस जाओगे माया जाल में, मतलब तुमको जीवन भर करते रहना पड़ेगा, ठीक है। टर्म्स ऑफ क्रेडिट क्या होता है कि भाई हम किस टर्म्स पे क्रेडिट ले रहे हैं। ये वन पेज नोट तुमको कहां मिलेंगे, वन पेज नोट सेशन के बाद में Telegram चैनल पे मिल जाएंगे। Telegram चैनल के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जस्ट इस फॉर्म की लिंक के नीचे, ठीक है। तो ये फॉर्म भी तुम फिल कर देना अगर नहीं फिल किया हो तो, ठीक है, अभी तक। चलो ओके, ठीक है। तो, अ, टर्म्स ऑफ क्रेडिट मतलब कि हम जो ये लोन, हम जो ये पूरा वो कर रहे हैं, ठीक है, जो लोन दे रहे हैं और लोन ले रहे हैं, वो पूरा हिसाब ऑन पेपर होना चाहिए, ठीक है। तो उसमें क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट होती है, सबसे पहली चीज होती है कोलेटरल। कोलेटरल क्या है, कोलेटरल एक सिक्योरिटी है कि मान लो बाय चांस तुम पैसे नहीं दे पाए मुझे वापस, तो तुम्हारे पास कुछ ऐसी जमीन जायदाद होनी चाहिए जिसको मैं बेच कर अपना पैसा वसूल लूं, ठीक है। तो बैंक के पास में हम कोलेटरल रखते हैं, ठीक है, ताकि बैंक को लगे कि हाँ भाई चलो इसने अगर पैसा नहीं भी दिया बाय चांस किसी वर्स्ट के सिनेरियो में, तो हम इसकी जमीन बेच के पैसा वसूल कर सकते हैं, क्योंकि हमको, हमको थोड़ी ना नल्ला होना है इसके चक्कर में, ठीक है। दूसरा डॉक्यूमेंटेशन, मतलब कि प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, कोलेटरल पेपर होने चाहिए, आइडेंटिटी प्रूफ होनी चाहिए, ठीक है। मोड ऑफ रीपेमेंट, ठीक है, मोड ऑफ रीपेमेंट मतलब कि पैसे वापस कैसे देंगे, मतलब मंथली देंगे, क्वार्टरली देंगे, वीकली देंगे, कैश से देंगे, चेक से देंगे, ऑनलाइन ट्रांसफर करेंगे, ये चीजें पहले ही डिसाइड हो जाती है। ऐसा नहीं कि तुमने लोन लिया फिर पंद्रह दिन बाद तुम्हारे जिसने लोन दिया वो आके बोले कि ला पैसा दे, ठीक है। तो ये पहले से डिसाइड होना चाहिए कि भाई महीने महीने पैसे मिलेंगे तुमको, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया। <clears throat> पांच सौ कहां से आए? ये पांच सौ मैंने वो जो उधारी वाली बात, बात बता रहा था ना, मैं वो उधार लेके आया अपने दोस्त से। अभी तक मेरे दोस्त मुझसे उधार ले रहे थे, अब मैं अपने दोस्त, अब मैं नंबर वन चीज करने लग गया, ठीक है। <clears throat> भैया वी आर ट्रेंडिंग नंबर वन, यार तुम मजे लेते हो बस, होते करते कुछ है नहीं अपन ट्रेंडिंग पे, ठीक है, तुम ना मजे ले लेते हो मेरे बस। एक बार देख लूं मैं, ओके ट्रेंडिंग सेक्शन कहाँ है यार इसका? एक तो मुझे नया वाला यूट्यूब समझ में भी नहीं आता है। एक्सप्लोर पेज, ट्रेंडिंग कहाँ है भाई? ट्रेंडिंग पे, हम्म, कहाँ है ट्रेंडिंग पे? लाइव नहीं है भाई ट्रेंडिंग पे तो सबका आता है, बस अपना ही नहीं आता है। जिनमें दस दस बीस बीस व्यूइंग है वो भी ट्रेंडिंग में है यार, हमारे से पता क्यों नहीं है? हमारे से पता नहीं क्या दुश्मनी है यूट्यूब के, पर कोई बात नहीं, हम इस बात से कोई वो नहीं करेंगे, ठीक है, क्या नहीं करेंगे, हम मायूस नहीं होंगे इस बात से, ठीक है।
चलो आगे बढ़े जीवन के अंदर फटाफट यार, चलो जल्दी जल्दी करना है हमको। चलो नेक्स्ट यार, तुम लोग जाओ मत उठ के, ठीक है, ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट जो मैं करा रहा हूँ, ठीक है। फिर लोन फ्रॉम कोऑपरेटिव्स, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। कोऑपरेटिव मतलब क्या होता है कि कुछ लोग मिलकर अपनी कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाते हैं, ये सब तुमको रिकॉल करना, मैं रिकॉल करवाने के लिए काम कर रहा हूँ, ठीक है, मैं ये नहीं कर रहा कि तुमको एक एक टॉपिक यहाँ पर समझ रहा है, ठीक है। चलो लोन फ्रॉम कोऑपरेटिव आगे समझ में, अच्छा इतना ही है क्या? <laughs> मैं वेट कर रहा हूँ कि नीचे क्यों नहीं आ रहा है, है ही इतना हो। चलो फॉर्मल इनफॉर्मल के बीच का डिफरेंस है, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जा सकता है तीन नंबर के अंदर अंदर, ठीक है। तो फॉर्मल में वही सारी चीजें हो गई, इनफॉर्मल वही सब चीजें आ गई कि लोकल जो मनी लेंडर्स होते हैं, जो दोस्तों और रिश्तेदारों से पैसे लेते हैं, ठीक है। Poor people, why do poor people depend on informal credit, ये भी क्वेश्चन आ सकता है दो नंबर में। तो इसके दो रीजन है, पहला रीजन तो ये कि lack of bank in rural area, दूसरा है कि इनका डॉक्यूमेंटेशन नहीं होता और कोलेटरल नहीं होता, ठीक है। और इसीलिए इस प्रॉब्लम को हल करने के लिए सेल्फ हेल्प ग्रुप्स है। सेल्फ हेल्प ग्रुप्स क्या होते हैं भाई, ये जो कुछ पुअर पीपल होते हैं ये साथ में मिलकर अपने कुछ कुछ सेविंग डाल देते हैं, और ऐसे पंद्रह बीस लोग होते हैं और वैसे मस्त सेविंग में डाल लेते हैं और किसी को लोन की जरूरत हो तो उसमें से निकाल के दे देते हैं, ठीक है। इसका एडवांटेज क्या है कि लोगों को उनके पास नहीं जाना, मनी लेंडर के पास में, ठीक है, इजीली लोन मिल जाएगा इनको, रीजनेबल इंटरेस्ट पे लोन मिल जाएगा, ठीक है। और इससे क्या होगा कि लोग जब मिलेंगे ना आसपास, जब मान लो कि पंद्रह बीस लोग मिल रहे हैं रोज डेली बेसिस पे, तो इससे क्या होगा एडवांटेज, इससे होगा कि लोग अलग अलग चीजों के बारे में वार्तालाप भी करेंगे, बात भी करेंगे, समझेंगे भी सही कि अच्छा भैया ये नई चीज चल रही है मार्केट में, ये चीज नहीं चल रही है। चलो नेक्स्ट चैप्टर कर लेते हैं फटाफट, life lines of national economy, ठीक है, कर लें फटाफट, बोलो चैट के अंदर यस नो बोलो। मनी एंड क्रेडिट के बाद, अरे नहीं नहीं तो Geography का चैप्टर आ गया हमारा, वाला कहां गया यार, ग्लोबलाइजेशन, ठीक है। चलो जल्दी बताओ चैट के अंदर कर ले नेक्स्ट, आ रही बात समझ में अभी तक आ रहा है, ये पीडीएफ तुम लोगों को मिल जाएगी, ठीक है। अभी मेरी बात सुनो यार, जितने भी तुम्हारे दोस्त भाई जितने भी है सबको उठा के लेकर आओ, मुझे सात हजार की बुकिंग कांस्टेंट चाहिए, ठीक है। ये देख लोगे ना भाई तुम्हारी सच्ची में बहुत मजा आ जाएगा तुमको। देखिए आप क्या हाल है, बहुत ही शानदार, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही सुंदर, ठीक है। बाय द टाइम तुम ये फॉर्म फॉर्म फिल कर दो, ठीक है, इससे थोड़ा आइडिया वाइडिया लग जाएगा मुझको कि तुम क्या करना चाह रहे हो लाइफ में, ठीक है। चलो हाँ आ जाओ ग्लोबलाइजेशन के ऊपर। ग्लोबलाइजेशन क्या है भाई, बहुत सिंपल सी चीज है, ठीक है, बहुत सिंपल सी चीज है। इस चैप्टर के अंदर क्या हो रहा है, इस चैप्टर के अंदर कुछ नहीं हो रहा। ग्लोबलाइजेशन मतलब ग्लोबल मार्केट, हम अलग अलग जगह के मार्केट को कैसे एक्सप्लोर कर पाए हैं वो चीज यहां पर है। अच्छा चैट वैट पढ़ लो मैं थोड़ी देर तुम्हारी, चलो एक मिनट के लिए हम चैट पढ़ लेते हैं, ठीक है। सात बज के चौदह मिनट हो रहे हैं, सात बज के पंद्रह मिनट में मैं पढ़ाना चालू कर दूंगा, तब तक चैट वैट देख लेते हैं। मतलब एक मिनट, तुमको ये सुनने में थोड़ा लैग होता है ना, तो दस बीस सेकंड बाद तुम सुन रहे होगे, ठीक है। चलो थोड़ा और नाच नाच के पढ़ाऊं क्या? अगर तुम्हें थोड़ा सा बोरिंग लग रहा है तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। अगर तुम्हें थोड़ा सा भी ऐसा लग रहा है कि भैया थोड़ा सा और मोटिवेशन दो, ये दो वो दो, तो मैं थोड़ा और नाचने के लिए भी तैयार हूँ। मतलब नाचने के लिए ऐसे मतलब ऐसे डांस वाला नाचना नहीं, थोड़ा एनर्जी रखना, ठीक है। पीडीएफ मिल जाएगी यहाँ पर, Telegram पे मिल जाएगी, Telegram के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या तुम जाके सर्च भी कर सकते हो, padhle ninth and tenth Telegram के ऊपर padhle आए, कुछ शायद चालीस हजार सब्सक्राइबर्स के आसपास थे जब मैंने लास्ट चेक किया था, तो उसके अराउंड या उसके ऊपर ही तुम लोगों को जिस पे सब्सक्राइबर्स दिखे वो अपना ही है, जिसपे प्रणय या अथर्व द्वारा दिए गए मैसेज, मतलब हमारे अलावा कोई मैसेज नहीं कर रहा यहाँ पर, तो प्रणय और अथर्व तुमको नीचे मिल जाएगा, अगर वो दिख रहा है तो वो ओरिजिनल ही है, ठीक है। बाकी किसी फेक वेक को ज्वाइन मत करना। चलो चलो ग्लोबलाइजेशन क्या है? Globalization is the integration between countries through foreign investment by multinational companies, ठीक है। बेसिकली फॉरेन इन्वेस्टमेंट जब भी किसी कंट्री के अंदर, मान लो हमारी कंट्री है इंडिया, ठीक है, अब इंडिया के अंदर कोई फॉरेन कंट्री की कोई मान लो कि जैसे सैमसंग, अब सैमसंग हमारे अंदर इन्वेस्ट कर रही है, सैमसंग आ रही है इंडिया के अंदर कुछ लैंड परचेस कर रही है या फिर इंडिया के, इंडिया के लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे रही है, तो बेसिकली क्या हो रहा है कि इससे जो वहां की कंपनी है सैमसंग और जो हम इंडियन है, तो इससे हमारे बीच में एक रिलेशन बन रहा है, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं? ग्लोबलाइजेशन, ठीक है। ग्लोबलाइजेशन के पहले क्या हो रहा था कि जो जनरली प्रोडक्शन था वो कंट्रीज के अंदर ही ऑर्गेनाइज था, ठीक है। रॉ मटेरियल और ये सारी चीजें तो बहुत लंबे समय से ट्रेडिंग चल रही थी इनकी, ठीक है। अब इंडिया जैसी कॉलोनीज क्या कर रही थी, रॉ मटेरियल्स को बहुत ज्यादा एक्सपोर्ट करती थी, जैसे कि फूड हो गया या फिर फैब्रिक वगैरह हो गया, ठीक है। अब देखते हैं भाई एमएनसी क्या होता है, यहां से हमारा मेन चैप्टर चालू होता है। एमएनसी कंपनी का मतलब होता है मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन या मल्टीनेशनल कंपनी। ये ऐसी कंपनी होती है जिसका प्रोडक्शन जो है वो एक से ज्यादा कंट्री में होता है, ठीक है, इसको हम एमएनसी बोलते हैं। जैसे एमएनसी क्या करती है, अलग-अलग कंट्रीज में अपनी फैक्ट्री सेटअप करती है, ठीक है। अब वो ऐसा क्यों करती है, जहां पर उनको सस्ते लेबर और सस्ती रिसोर्सेज मिल पाए, इसलिए करती है वो, ठीक है। चलो फटाफट आगे बढ़ते हैं। ऐसा क्यों होता है, ताकि ये काम हो पाए। आ रही बात समझ में? चलो बहुत ही बढ़िया। एडवांटेजेस क्या क्या एमएनसी के भाई, एमएनसी के एडवांटेजेस क्या क्या है? सबसे पहली बात तो इससे क्या होता है कि गुड्स और सर्विसेज दुनिया भर में प्रोड्यूस हो पाते हैं। दूसरा, इससे जो कॉस्ट होती है वो कम हो जाती है, मतलब कि एक ही कंट्री में अगर मैं सब कुछ मैन्युफैक्चर करता हूं तो उससे कॉस्ट ज्यादा होती है क्योंकि टैक्स ज्यादा लगता है, ठीक है। पर अगर मैं अलग-अलग कंट्रीज में करता हूं तो मेरा, मेरा जो काम बहुत सस्ते में हो जाता है, तो मुझे प्रॉफिट ज्यादा मिलता है, ठीक है। और एमएनसी क्या होता है कि not only sells the products globally but also prepares the products globally, ठीक है। Selection of country for production, आप कंट्री कैसे सिलेक्ट करेंगे भाई? मगर मान लो मेरी कोई एमएनसी है और मुझे सिलेक्ट करना, शूज दिखाओ, शूज कैसे दिखाओ, ऐसे दिखा <laughs> चलो आ, अगर कोई कंट्री है, आ, मतलब <laughs> अगर कोई एमएनसी है तो मैं डिसाइड कैसे करूंगा कि मुझे कौन सी कंट्री में काम करना, मतलब कौन सी कंट्री में फैक्ट्री सेटअप करनी है। तो ऑब्वियसली बात है सबसे पहले कि जो मार्केट के सबसे पास में होगी मैं वहीं जाऊंगा, ठीक है। फालतू में कोई ऐसी जगह नहीं जाऊंगा जो कि मार्केट से दूर हो, पता चला कि मैं माल तो यहाँ बना रहा हूँ और मुझे मेरा जो मार्केट है खरीदने वाला वो 2000 किलोमीटर दूर है यहाँ से, तो मैं तो पागल ही हो जाऊंगा। सामान यहाँ से ट्रांसपोर्ट करते करते एक मिनट उसको जूम होने देता है, ठीक है, थोड़ा सा और कर लेते हैं, चलो ठीक है। भाई ये पीडीएफ की साइज इतनी बड़ी है, मतलब इतना सारा कंटेंट भर भर के लिखा है ना कि ये कुछ पीडीएफ जो है ना, गेम और tricks official, thank you so much. One page notes तुमको यार Telegram पे मिल जाएंगे, रुक जाओ इस सेशन के बाद, ठीक है। चलो आगे बढ़े, ओके। तो कंट्री कैसे सिलेक्ट करते हैं, जो कि मार्केट के पास में हो, जहां पर स्किल और अनस्किल्ड लेबर दोनों अवेलेबल हो, जहां पर अदर जितने भी फैक्टर्स जैसे गवर्नमेंट पॉलिसीज हो गई, जहां पर इलेक्ट्रिसिटी, इंफ्रास्ट्रक्चर, वो सारी चीजें अवेलेबल हो, ठीक है। फॉरेन इन्वेस्टमेंट क्या होता है, देखो इन्वेस्टमेंट हम किस चीज को बोलते हैं, जब भी कोई मान लो कोई भी कंपनी कोई लैंड परचेस करती है, कोई बिल्डिंग, मशीनरी, इंफ्रास्ट्रक्चर कुछ भी परचेस करती है ताकि वो अपनी प्रोडक्शन कर पाए, उसको हम इन्वेस्टमेंट बोलते हैं। भाई मैंने मान लो कि मान लो मेरी फैक्ट्री है, अब उसके लिए मुझे ना जमीन मुझे एक्सपांड करनी है तो मुझे जमीन की जरूरत है, तो मैंने 10 एकड़ का लैंड खरीद लिया, तो वो क्या मेरा इन्वेस्टमेंट हो गया, ठीक है, मेरा क्या हो गया इन्वेस्टमेंट। तो वैसे ही जब भी कोई फॉरेन कंपनी इन्वेस्टमेंट करती है उसको हम फॉरेन इन्वेस्टमेंट बोलते हैं, सिंपल, ठीक है, वेरी वेरी सिंपल।
Okay, why MNC set up production jointly with local companies, ठीक है। तो देखो लोकल कंपनीज के साथ में जॉइंटली काम क्यों करती है, क्योंकि देखो इससे क्या होता है, इससे इनका प्रोडक्शन फास्ट हो जाता है, मतलब उनको जो माथापच्ची होती है ना उस कंट्री में घुसने की वो नहीं करनी पड़ती, आसानी से क्लियरली अपना काम कर सकते हैं इजीली, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार, ठीक है। MNCs might bring with them the latest technology for production, ठीक है। Why MNC buy local companies, तो लोकल कंपनीज को खरीद लेते हो। तो इसका एक केस स्टडी है कारगिल फूड्स वाली। तो कारगिल फूड्स को किसने खरीद लिया था, सॉरी कारगिल फूड्स तो एक फॉरेन कंपनी है, इसने इंडिया के अंदर हाँ, हमारी एक कंपनी को खरीद लिया था, पारक फूड्स को, ठीक है। तो पारक फूड्स ने क्या किया था, पारक फूड्स ने ऑलरेडी बहुत सारा काम कर रखा है। जैसे भाई फ्लिपकार्ट है, अब फ्लिपकार्ट ने बहुत तगड़ी कंपनी बना रखी है ऑलरेडी, तो वॉलमार्ट इंडिया में आए, वो शुरू से कंपनी सेटअप करे, इससे अच्छा फ्लिपकार्ट क्या कर रहा है, वो डायरेक्ट वॉलमार्ट को खरीद लेता है, ठीक है। तो ये चीज समझ में आ गई, ठीक है। अब एक कारगिल फूड्स ने पारक फूड्स को खरीद लिया, तो कारगिल फूड्स का तो बहुत इजीली सब कुछ अवेलेबल होगा, तो वो इजीली सब कुछ मतलब डेवलप कर सकता है, उसको ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी। अब क्या है कि कारगिल फूड्स और पारक फूड्स दोनों, कारगिल और पारक दोनों मिलकर पांच मिलियन पाउचेस डेली बना सकते हैं, मतलब पचास लाख तेल के पाउच रोज बन सकते हैं, ठीक है। एमएनसीज एंड स्मॉल प्रोड्यूसर्स, तो बेसिकली एमएनसीज क्या करती है जनरली कि स्मॉल प्रोड्यूसर से माल लेके अपनी ब्रांडिंग करके बेच देती है, ठीक है। तो इस समय उनके पास में बहुत ज्यादा कंट्रोल होता है, बहुत ज्यादा कंट्रोल किस चीज का होता है कि प्राइस क्या रखनी है, ठीक है, किस क्वांटिटी में बेचना है, इस चीज का बहुत कंट्रोल होता है, ठीक है। चलो नीचे चलते हैं। Basic function of foreign trade. Foreign trade से क्या होता है भाई, हमारे पास में अपॉर्चुनिटी बनती है कि हम अपने डोमेस्टिक मार्केट से बाहर जा पाए। मतलब मैं क्या कब तक यहीं कहीं काम करता रहूंगा, मुझे बाहर निकलना है अगर तो मुझे फॉरेन में जाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज आ गई। बायर्स के पास में चॉइसेस बढ़ जाती है भाई। पहले मैं सिर्फ माइक्रोमैक्स का फोन खरीद पा रहा था, आज मैं Xiaomi, Realme, Redmi, Redmi, Xiaomi तो हो गया, Samsung, Apple, Oppo, Vivo, OnePlus, ठीक है, रेड, इन सब के फोन खरीद पा सकता हूं, ठीक है। चलो चाइनीज टॉयज इन इंडिया, भाई खिलौने खिलौने से खेलना है किसी को? भाई चाइनीज टॉयज का तो सबसे बड़ा मार्केट है, ठीक है। चाइनीज ने देखा कि भाई इंडिया के अंदर जो टॉयज बन रहे हो बहुत महंगे, लोग अफोर्ड नहीं कर पा रहे, तो चाइनीज ने सोचा कि हम तो बहुत सस्ते बना सकते हैं, उन्होंने बना के दे दिया। अब इंडियन को बहुत पसंद है, हमको लगा कि यार ये तो बहुत सही चीज है। मतलब पहले तो हम बस है ना, पहले तो हम रस्सी वाली खिलौना दे रहे थे, हम क्या कर रहे थे, अपने छोटे बच्चे को बोल रहे थे, मान लो किसी बच्चे का नाम बिट्टू है, तो हम बिट्टू को बोलते थे कि बिट्टू ये ले खिलौना, वो क्या करता था कि वो रस्सी बांध के ट्रैक्टर चलाता था। फिर चाइनीज लोगों ने देखा कि ये तो रस्सी बांध के चला रहे हैं, तो हम इनको सेल वाला ट्रैक्टर दे देते हैं। तो अब वो गट्टू के पास में रिमोट वाला ट्रैक्टर आ गया, तो रिमोट वाला ट्रैक्टर क्या है, मेड इन चाइना है, ठीक है। तो गट्टू को, सॉरी बिट्टू को रिमोट वाला ट्रैक्टर ज्यादा पसंद आएगा कि रस्सी खींचने वाला? ऑब्वियसली रिमोट वाला। पेरेंट्स को क्या अच्छा लगेगा, पेरेंट्स को लगेगा कि यार बिट्टू ज्यादा किसमें खुश है, तो इसमें खुश हो रहा है, सस्ता भी तो जा ले ले, मेरे तो पैसे बच रहे हैं, पेरेंट्स को पैसे बचाना है, ठीक है। तो इसीलिए कुल मिला के चाइनीज टॉयज जो है उनका मार्केट बहुत ज्यादा बढ़ गया, ठीक है, और इंडियन टॉयज का मार्केट बहुत कम हो जाए। तो seventy to eighty percent toy shops जो है उन्होंने इंडियन टॉयज हटा के चाइनीज टॉयज रख लिए, ठीक है।
चलो, तो चाइनीज के लिए तो बहुत बढ़िया काम हो गया, पर इंडियन जो कस्टमर्स थे उनके लिए बहुत बढ़िया काम हो गया, चाइनीज के लिए बढ़िया काम हो गया और इंडियन कस्टमर्स के लिए बढ़िया काम हो गया। क्यों? क्योंकि अब उनके उसमें चॉइसेस बहुत सारी हैं। अब वो बिट्टू को, बिट्टू जो पहले बहुत जिद्दी था कि उसको कोई खिलौना नहीं पसंद आ रहा हो तो बस <laughs> कर रहा है जाके दुकान पे, अब बिट्टू को जाएँगे दुकान पे दिखाएँगे ये देख पचास खिलौना है, जो पसंद आ रहा हो ले ले, तो बिट्टू भी चुप, पेरेंट्स का सस्ते में काम हो गया, पेरेंट्स भी खुश, दुकानदार ने माल बेच दिया, दुकानदार को कमीशन मिल गया, दुकानदार भी खुश, चाइनीज मैन्युफैक्चरर जिसने बनाया वो भी खुश। बस एक इंसान जो दुखी है वो इसमें यह है इंडियन टॉय मैन्युफैक्चरर, जिसका खिलौना नहीं बिक रहा है, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। तो ये चाइनीज वाली खेल समझ में आ गई तुमको, ठीक है। एक मिनट, हाँ, factors that enabled globalisation, enabled होगा ये, अनेबल्ड नहीं है, ठीक है। टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी के कारण ग्लोबलाइजेशन बहुत बढ़ गया भाई। भाई आज अगर मुझे मान लो कि यूएस से कुछ माल मंगवाना है, मान लो दस हजार मोबाइल का स्टॉक बुलवाना है जो मैं यहां बेचना चाहता हूं, ये क्या होगा, ग्लोबलाइजेशन होगा एक तरीके का। मतलब मैं फॉरेन प्रोडक्ट बुला के उसको बेच रहा हूं, मतलब मैं दो कंट्रीज को लिंक कर रहा हूं, तो ये मैं पहले नहीं कर सकता था, आज मैं इजीली कॉल कर सकता हूं, आज मैं इजीली मेल डाल सकता हूं। भाई पहले हम क्या खत लिखे थे, ठीक है, क्या हम ऐसा करते कि लिखे दो खत तुझे, मुझे पचास हजार फोन दे दे, दस हजार फोन दे दे, ये काम तो कर नहीं सकते थे हम, ठीक है। चलो भाई चैट के अंदर हाँ ना बोलते जाओ यार, नहीं बेवफा वेफा कोई नहीं है यहाँ पे यार। आ, फिर से गिर गया यार, उप्स, मेरे जूतों को तो कुछ नहीं हुआ ना, मेरे नए जूते, मेरे प्यारे जूते। चलो <laughs> भाई आप तो बिल्कुल हमारी तरह, हम भी ऐसे ही करते हैं। अरे हाँ टेक्नोलॉजी, चलो ऊपर आ जाओ। Okay, this made, this has made much faster delivery of goods, ठीक है, इससे गुड्स बढ़ गए। लिबरलाइजेशन, लिबरलाइजेशन देखो ये कहने का मतलब ये है कि ग्लोबलाइजेशन कैसे हुआ, मतलब ग्लोबलाइजेशन में कौन कौन सी चीजों ने हेल्प की। तो पहली चीज तो होगी टेक्नोलॉजी, दूसरी चीज होगी लिबरलाइजेशन। लिबरलाइजेशन मतलब कि भैया पापा हमको जनरली आठ बजे बोलते हैं कि आठ बजे घर के अंदर आना है, तो आठ बजे से पहले घर तक पहुंच जाना। आज पापा ने बोला कि अरे चल एक काम करते हैं, एग्जाम खत्म हुई तो तू ग्यारह बजे तक घूम ले बाहर, पर ग्यारह बजे आ जाना। तो हम क्या बोलेंगे कि पापा तो आज लिबरल हो गए हैं, मतलब कि हमारे जो रेस्ट्रिक्शंस थे वो कम हो गए हैं, ठीक है। तो रेस्ट्रिक्शंस कम होने का मतलब लिबरल हो जाना, ठीक है। जैसे हम बोलते हैं ना कि तुम्हारे फैमिली लिबरल फैमिली है, ऑर्थोडॉक्स फैमिली, तो ऑर्थोडॉक्स फैमिली वो होती है जिसके जो व्यूज हो पुराने होते हैं, लिबरल फैमिली जो ओपन माइंडेड होती है, जो कि जनरली रेस्ट्रिक्शंस नहीं प्लेस करती, जिसको जो करना हो करो, ठीक है। तो लिबरलाइजेशन हो गया। तो लिबरलाइजेशन मतलब कि जो ट्रेड बैरियर से हटा दिया गया, गवर्नमेंट ने क्या किया, ट्रेड बैरियर हटा दिया, ठीक है। चलो कम रेस्ट्रिक्शन है तो अलग अलग कंपनीज को लगा हम यहाँ पर आकर अपना धंधा कर सकते हैं। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ये क्या चीज है भाई, ये एक ऐसी चीज है जो कि ओवरऑल ग्लोबल लेवल पे ये चेक करती है कि भाई ग्लोबल जो ग्लोबलाइजेशन मतलब ग्लोबलाइजेशन जो हो रहा है वो सही तरीके से हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ये कुछ रूल्स वगैरह बनाती है कि कंट्रीज किस हद तक क्या टैक्स चार्ज कर सकती है, क्या नहीं कर सकती है। तो कुछ 164 कंट्रीज इसका पार्ट है, ठीक है। इसका एम क्या है, to make rules regarding international trade, ठीक है। अब इसके साथ में प्रॉब्लम्स क्या है, इसके साथ में प्रॉब्लम्स ये है कि <clears throat> ऐसा देखा गया है कि जो जनरली डब्ल्यू जो है वो डेवलप्ड कंट्रीज की ज्यादा सुनती है, ठीक है। तो जनरली क्या करते हैं, देखो कोई भी कंट्री नहीं चाहती है कि उसके अंदर कोई घुसे, हमेशा कंट्रीज क्या चाहती है कि ज्यादा से ज्यादा एक्सपोर्ट हो, इंपोर्ट कम हो, ठीक है। तो डब्ल्यूटीओ ने क्या किया, ठीक है, मतलब बेसिकली ये डेवलप्ड कंट्रीज क्या चाहती हैं कि बाहर के मैन्युफैक्चरर्स की ग्रोथ नहीं होनी चाहिए, हमारे मैन्युफैक्चरर्स की होनी चाहिए। तो हमारे जो मैन्युफैक्चरर है, हमारे जो काम करने वाले, वो बाहर जाए, एक्सपांड करे अपना बिजनेस, तो बहुत बढ़िया बात है, ठीक है, पर बाहर के यहाँ नहीं आने चाहिए। तो क्या किया उन्होंने, ड्यूटी बहुत बढ़ा दी, import export duty, sorry import duty. तो कुछ कंट्रीज ने इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ा दी और डब्ल्यूटीओ उनकी बात मान गया, क्या चलो ठीक है तुम कर लो, क्योंकि वो डेवलप्ड कंट्रीज है। तो मतलब डब्ल्यूटीओ इनकी बात ज्यादा सुन रहा है, ठीक है। तो इनके जो ट्रेड बैरियर्स थे, जो इन्होंने टैक्सेस बढ़ा के रखे थे, वो डब्ल्यूटीओ ने नहीं हटवाया। उन्होंने बोला कि चलो ठीक है तुम रख लो यार, छोटी कंट्री से हटवाएंगे। क्यों? क्योंकि डब्ल्यूटीओ को ज्यादातर डेवलप्ड कंट्रीज ही कंट्रोल करती है। मतलब कहने को तो ये ऑर्गेनाइजेशन है, पर यहां पर भी बहुत पॉलिटिक्स चलता है ना, इसीलिए। चलो, तो डब्ल्यूटीओ ने क्या किया कि जो छोटी कंट्रीज हैं उनको फोर्स किया कि ट्रेड बैरियर्स हटाओ, बाहर की कंट्रीज को अंदर आने दो, ठीक है। और बड़ी कंट्रीज के साथ में क्या किया कि तुम रख लो ट्रेड बैरियर्स, हाँ रख लो रख लो रख लो, हाँ कोई दिक्कत नहीं, हाँ अरे आराम से जो इच्छा हो रही वो करो, ठीक है, हाँ जो तुमको करना वो करो। पर ये जो छोटी कंट्रीज उनको बोला कि ये ट्रेड बैरियर हटा, बाकी कंट्रीज तो घुसने दे अंदर, है, बाकी कंट्रीज को अपना इन्वेस्टमेंट डालने दे यहाँ पर, बाकी कंट्रीज को अपना मार्केट एक्सपांड करने दे। और जो डेवलप्ड कंट्रीज थी उनके पास में ऐसे भीगी भीगी से चले गए कि हाँ सर ट्रेड बैरियर रखना, हाँ रखो रखो, कोई कंट्री आपके अंदर नहीं आएगी, किसी का धंधा नहीं बढ़ने देंगे, सिर्फ आपका धंधा बढ़ेगा। तो ऐसे पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स चल गए, ठीक है। <laughs> तो ये चीज हो गई डब्ल्यूटीओ के साथ में, तो ये प्रॉब्लम है डब्ल्यूटीओ की, ठीक है। चलो, impact of globalisation India for producer. अब देखो ये सबके लिए अलग अलग है, ठीक है, फॉर प्रोड्यूसर्स और फॉर वर्कर्स और फॉर कंज्यूमर्स, तो ये तीनों याद कर लेना तुम, ठीक है। स्ट्रगल फॉर फेयर ग्लोबलाइजेशन, ये क्वेश्चन डायरेक्टली बना, बन सकता है, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। स्ट्रगल फॉर फेयर ग्लोबलाइजेशन, तो क्या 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 स्ट्रगल है, देखो ग्लोबलाइजेशन जो है वो सबके लिए फायदेमंद हुआ ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक है। जैसे कंज्यूमर्स के लिए बहुत फायदेमंद है क्योंकि हमारे पास में ऑप्शंस बहुत सारे हैं, ठीक है। जो बेचने वाले उनके लिए बहुत फायदेमंद है, पर इनके लिए फायदेमंद नहीं है कुछ लोगों के लिए। किनके लिए? जैसे कि जो जो छोटे प्रोड्यूसर्स हैं उनके लिए फायदेमंद नहीं है, ठीक है। People with education skill and wealth, जो जिनके पास में एजुकेशन है, स्किल है, वो तो अच्छा काम कर गए, पर जिनके पास में स्किल्स नहीं है उनकी तो नौकरी बिल्कुल ऐसी हो गई कि उनको कभी भी निकाल सकते हैं, तो ये दिक्कत हो गई। तो इसलिए फेयर ग्लोबलाइजेशन कैसे किया जा सकता है, कुछ रूल्स वगैरह बना के, ठीक है, कुछ गवर्नमेंट को रूल्स बनाने चाहिए, रेस्ट्रिक्शंस होनी चाहिए, डब्ल्यूटीओ को थोड़ा इजीली काम, मतलब अच्छे से काम करना चाहिए, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया। अब हमारा लास्ट का सिर्फ Geography बचा है, उसको फटाफट कर लेते हैं, ठीक है। मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज के साथ में, अब देखो इसके अंदर मेनली चीजें समझने वाली नहीं है, सिर्फ याद करने वाली है, तो इसको मैं फटाफट कंप्लीट कर लूंगा पांच दस मिनट के अंदर अंदर, ठीक है। थोड़ा सा तुमको फटाफट एक जाले झड़वा देता हूं तुम्हारे अंदर जो भी जो भी थे, ठीक है। चलो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज क्या है भाई, production of goods raw material से लेके फिनिश प्रोडक्ट तक, इसको बोलते हैं मैन्युफैक्चरिंग। ये जनरली सेकेंडरी सेक्टर में आता है, ठीक है। अब इंडस्ट्रीज और एग्रीकल्चर कैसे हैंड इन हैंड मूव होते हैं, जैसे जैसे इंडस्ट्री बढ़ी वैसे वैसे एग्रीकल्चर बढ़ गया। क्यों? क्योंकि भाई अगर इंडस्ट्रीज बढ़ी तो इंडस्ट्रीज बढ़ने के कारण क्या क्या होगा कि हम और अच्छे टूल्स बना पाए। भाई ये क्वेश्चन आ सकता है कि एग्रीकल्चर को कैसे बेनिफिट मिला फ्रॉम इंडस्ट्रीज, तो क्या बोलोगे कि भाई इंडस्ट्रीज के कारण हम बहुत सारे टूल्स बना सकते हैं, जैसे कि हम इरिगेशन पंप्स बना सकते हैं, हम ट्रैक्टर्स बना सकते हैं, ठीक है, हम और एग्रीकल्चर के लिए कुछ टूल्स बना सकते हैं, तो एग्रीकल्चर इससे तेज होने लगा। अब एग्रीकल्चर तेज हुआ तो चूंकि एग्रीकल्चर बढ़ रहा है तो एग्रीकल्चरल रिलेटेड जो भी industries, agro based industries, agro based मतलब जो एग्रीकल्चर से रिलेटेड होती है, जैसे कि गन्ने के गन्ने की मतलब शक्कर की फैक्ट्री हो गई, बिस्कुट की फैक्ट्री हो गई, तो ये सब कैसे काम कर रहे हैं, बिस्कुट, ठीक है, नॉट बिस्किट, बिस्कुट की फैक्ट्री हो गई, तो वो सब कैसे काम कर रहे हैं? जब एग्रीकल्चर बढ़ेगा तो एग्रीकल्चर बढ़ा मतलब बहुत सारा वीट प्रोड्यूस हुआ, बहुत सारा वीट आएगा फैक्ट्रीज के अंदर, तो बहुत सारा बिस्कुट बन पाएगा, और बहुत सारा बिस्कुट बन पाएगा तो इंडस्ट्रीज ग्रो हुई, ठीक है, तो एग्रीकल्चर ग्रो हो रहा है तो इंडस्ट्री ग्रो हो रही है, इंडस्ट्री ग्रो हो रही है तो एग्रीकल्चर ग्रो हो रहा है, ठीक है। चलो भाई सिर्फ तेरह हजार लाइक्स अपनी स्ट्रीम के ऊपर, मतलब ये तो कोई बात ही नहीं होती है यार, ये तो मतलब बिल्कुल डिसअपॉइंटिंग सी बात हो गई है, ठीक है, डिसअपॉइंटिंग सी बात हो गई है। बीस हजार लाइक्स करना है यार, मुझे पता है तुम में से आधे से ज्यादा लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और लाइक भी नहीं किया है, तो भाई मेक श्योर कि तुम वो चीज कर लो यार, ठीक है, ऐसा नहीं करो अपने साथ, ऐसा अच्छा नहीं लगता ना फिर। ये देखे कहां तक बढ़ रहा है, ओ भाई साहब, चलो वेरी वेरी नाइस। हाँ कहां गए हम, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज, ठीक है, आ रही बात समझ में भाई। बीस हजार लाइक्स करना है इसको, मुझे नहीं पता कैसे भी, पर हो जाने चाहिए, ठीक है। चलो फटाफट करें। Telegram लिंक क्या है डिस्क्रिप्शन के अंदर, क्या हो रहा है भाई, Telegram लिंक नहीं चल रही है क्या? रुक जाओ एक सेकंड, मुझे पढ़ने दो क्या कह रहे हो तुम लोग। पीडीएफ मिलेगी Telegram के ऊपर, रुक जाओ। और जिन लोगों को भी ट्रेंडिंग में देख रहा है प्लीज स्क्रीनशॉट डाल के मुझे Instagram पर डाल दो। चलो Telegram का मैं बता दूंगा तुमको इस सेशन के बाद में Telegram पर डल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वो भी चेक कर लूंगा, ठीक है। ये बात समझ में आ गई है ना। अब देखो बैकबोन ऑफ डेवलपमेंट क्यों बोलते हैं इसको, क्योंकि इससे एग्रीकल्चर मॉडर्नाइज होता है, इससे अनएम्प्लॉयमेंट हटती है, ठीक है, इससे मैन्युफैक्चर गुड्स से क्या होता है कि ट्रेड और कॉमर्स बढ़ जाता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट बढ़ जाता है, ठीक है। इंडस्ट्री कंट्रीब्यूशन कितना है इसका, सेवनटीन परसेंट कंट्रीब्यूशन है, ठीक है। एनएमसीसी, एनएमसीसी क्या है, एनएमसीसी क्या है भाई, चैट के अंदर बताओ, ठीक है। तो इससे क्या होता है, government to improve productivity of manufacturing industries, ठीक है, ओके। ये एग्लोमरेशन इकोनॉमी एक और पॉइंट तुम्हारी एनसीईआरटी के अंदर जो कि इतना ज्यादा हाईलाइट नहीं किया हमने, पर ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट हो सकता है, तुमको वही सब कुछ इसमें से रीड कर लोगे तो काम हो जाएगा, ठीक है। क्लासिफिकेशन क्या on the basis of raw material, भाई रॉ मटेरियल कहां से आ रहा है भाई, एग्रीकल्चर से आ रहा है कि मिनरल से आ रहा है, फिर मेन रोल क्या है इसका, ये बड़ी बड़ी चीजें बना रहे हैं कि छोटी छोटी चीजें बना रहे हैं, ठीक है। फिर ओनरशिप किसकी आ रहा है भाई, गवर्नमेंट ओन्ड है या फिर प्राइवेट सेक्टर ओन्ड है या फिर जॉइंट सेक्टर ओन्ड है, ठीक है। तो एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री का मैं यहाँ पर चर्चा की हुई थोड़ी सी, ठीक है। एक और एक और था, ठीक है, on the base of capital, मतलब कि भैया एक करोड़ रुपए से ज्यादा पैसे लगाए हैं कि एक करोड़ रुपए से कम पैसे लगाए हैं, और on the basis of bulk and weight कि भाई लाइट वेट इंडस्ट्री है, हैवी वेट इंडस्ट्री है। तो एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री क्या है, एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री के अंदर आगे टेक्सटाइल इंडस्ट्री आ गई, शुगर इंडस्ट्री आ गई, ठीक है। तो हर इंडस्ट्री के कुछ कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स दे रखे जो तुम इस वन पेज नोट से पढ़ सकते हो, ठीक है। ये तुमको मिल जाएंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, ठीक है। बाकी तो यहाँ पर सारी याद करने वाली कहानी दे रखी है, ठीक है। अच्छा, शुगर इंडस्ट्री के मेजर चैलेंजेस पूछ ले पूछ ले जा सकते हैं, तो ये सारी चीजें तुमसे एक एक दो दो नंबर में पूछी जा सकती है, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया, ओके। आ, फिर मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री में आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री है, तो इसके लिमिटेशंस पूछ लेगा तुमको, ठीक है। ये आयरन स्टील स्टील इंडस्ट्री और फिर ये फुल पोटेंशियल पे काम क्यों नहीं कर पा रहा, मतलब इसके लिमिटेशंस क्या है वो पूछ लिया। एल्यूमिनियम स्मेल्टिंग ये पूछ लिया, फिर इसी में तुमको ये भी पूछ लिया जाएगा, ठीक है। फिर केमिकल इंडस्ट्री कितना जीडीपी में कंट्रीब्यूट करे, फर्टिलाइजर इंडस्ट्री, सीमेंट इंडस्ट्री, मतलब बस यहाँ पर अलग अलग टाइप की इंडस्ट्रीज के बारे में चर्चा की हुई है। और लास्ट में तुमसे बात की गई है पॉल्यूशन के बारे में, एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन, ठीक है। तो एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन वाला जो पोर्शन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको हल्के में मत लेना। तुमको लगता है कि भैया ये तो हमको आता है, पर इसको हल्के में नहीं लेना, ठीक है। ये बहुत ही सुंदर हैंडराइटिंग में लिखे हुए हैं कि कौन-कौन से इंडस्ट्रियल, अ, अ, जो प्रॉब्लम्स हैं उनके क्या-क्या कॉजेज हैं, ठीक है। चलो सबसे पहले तो भाई लाइक हमारे कितने हो गए हैं, तेरह हजार पांच सौ दस ही हुए अभी भी। अभी भाई जितने लोगों ने, मैं देख ही रहा हूँ सामने लाइक, ये चौदह हजार तो अब भी हाल हो जाने चाहिए। मतलब जितने भी लोग देख रहे हो ना, तुम में से बचा आधे से ज्यादा लोगों ने लाइक का बटन नहीं दबाया। कुछ भी नहीं करना भाई, बस लाइक बटन पे क्लिक करना है। उस एक तुम्हारे इतने एफर्ट से बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलता है मुझे, ठीक है। चलो ये टाइप ऑफ पॉल्यूशन दे रखा है भाई, एयर पॉल्यूशन, इसके कॉजेज, स्टेप्स टू कंट्रोल, ये सारी चीजें तुमको यहाँ पर दे रखी है कि एयर पॉल्यूशन कैसे हो रहा है, वाटर पॉल्यूशन कैसे हो रहा है, थर्मल पॉल्यूशन कैसे हो रहा है, ठीक है। चलो लास्ट चैप्टर कर लेते हैं जो कि है लाइफलाइंस ऑफ नेशनल इकोनॉमी, मतलब रोड वोड बनाने की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, जो जनरली ढंग के बनते ही नहीं हमारे यहाँ। सबसे लास्ट और सबसे क्यूटी सा चैप्टर है हमारा, ठीक है, क्यूटी सा चैप्टर है। ओके थोड़ी चैट वैट पढ़ ले। जूता दिखाओ भाई, तुमको जूते क्यों देखना है यार, मैं कैसे दिखाऊं ऐसे? <laughs> चलो जूता दिखा दूंगा मैं तुम लोगों को यार Instagram के ऊपर, पर Instagram कल देखना। फोर्टीन थाउजेंड लाइक्स करने हमको अभी। अच्छा एक चीज और बता दूं बीच में, ये फॉर्म अगर तुमने फिल नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, देखो यार हमारा वीडियो कहाँ गया, हमारा वीडियो पता नहीं कहाँ गया, ठीक है, मतलब डिस्क्रिप्शन में तुमको लिंक मिल जाएगी, लिंक टू द फॉर्म, बस जाओ अपना नाम, मोबाइल नंबर, जो भी तुम्हारा प्लान है वो भर दो यहाँ पे, क्योंकि तुम्हारी एग्जाम मेनली खत्म हो जाएगी तो फिर तुम लोग फिर ज्यादा, अ, थोड़ा, ताकि तुम लोग भी चिल कर पाओ, पर तब तक जब तक तुम चिल करोगे तब तक हम ड्रिल करेंगे, ठीक है। <laughs> ओ डिवाइन। चलो कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब ये है कि हमको एक आइडिया लग जाएगा कि भाई हमको किस चीज पे कितना फोकस करना है, ठीक है। जेई करोगे, नीट करोगे, सीयूईटी एक नई टाइप की एग्जाम है जिससे तुमको बाकी कॉलेजेस मिल जाएंगे, तो अगर तुमको बिल्कुल हाई एंड आईआईटी जेई वगैरह और आईआईटी एनआईटी नहीं चाहिए तो तुम सीयूईटी से कॉलेजेस ले सकते हो। नीट तो तुम्हारी अलग ही हो गई डॉक्टर्स के लिए, ठीक है, जिनको डॉक्टर बनना है, डॉक्टर साहब बनना है जिनको, ठीक है। तुम कौन सी स्ट्रीम लोगे तो साइंस विद मैथ्स मतलब पीसीएम हो गई, ठीक है, जो हमारी पीसीएम होते हैं ना उसको साइंस विद मैथ्स बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि अगर फिजिक्स केमिस्ट्री मतलब science with maths, science with biology मतलब कि फिजिक्स केमिस्ट्री जो साइंस में आ गया वो प्लस बायोलॉजी, ठीक है। कॉमर्स, अगर कॉमर्स है या फिर अदर्स में तुम डाल सकते हो, जैसे ह्यूमैनिटीज हो गई, आर्ट्स हो गई, तो वो चीजें तुम डाल सकते हो, ठीक है। सिर्फ यहाँ पर ह्यूमैनिटीज डाल देना ताकि वो, अ, समझना आसान हो, जैसे कि ह्यूमैनिटीज है तो सिर्फ ह्यूमैनिटीज लिख दो सही स्पेलिंग में, आर्ट्स है तो सिर्फ आर्ट्स लिख दो ए आर टी एस सही स्पेलिंग में, ठीक है। या फिर अगर कुछ ऑप्शन भी है तो कॉमा लगा के लिख दो, कॉमा लगा के, ताकि हमको इजीली जब एक्सेल शीट बनेगी ना तो हम समझ पाए कि भाई किन किन बच्चों के लिए हमको क्या क्या काम करना है और कितना कितना काम करना है, ठीक है। ये काम मुश्किल से तुम्हारे बीस सेकंड का है, ठीक है। आज मैंने इसलिए तुमको कोई बड़ा टास्क नहीं दे रहा हूँ, बस दस पंद्रह सेकंड का ही काम है इसलिए दे रहा हूँ। अगर कुछ लंबा होता तो आज देता भी नहीं कि भाई एग्जाम टाइम में तुम अपनी पढ़ाई कर लो, ये सब बाद में करना, ठीक है। ओके चलो कहाँ गए हम? हाँ भाई बताओ चैट के अंदर क्या चल रहा है, चैट के अंदर क्या चल रहा है? एनएमसीसी का फुल फॉर्म चाहिए क्या तुमको? भाई तुम्हें एनएमसीसी का फुल फॉर्म नहीं पता क्या? एक बार मैं जरा, अ, इस पे देख लेता हूँ कि हमारी स्ट्रीम क्या चल रही है, कहाँ नहीं चल रही है। चलो बहुत ही शानदार।
ओके ओके ओके, kaunpranay? लो एनर्जी? अरे नहीं भाई, लो एनर्जी नहीं है, ऐसे नहीं बोलो प्लीज। और कुछ, और कुछ? चैट देख रहा हूं मैं भी तुम्हारी, चैट्स में कुछ डालते जाओ। अच्छा अच्छा ठीक है, प्यारी प्यारी बातें करो। एक सेकंड में माउस यहाँ ले लेता हूँ यार, ताकि मैं इजीली चैट्स देख पाऊँ, ठीक है। देखो अपने दिल पे तुम्हें, अपने दिल पे रख के माउस चला रहा हूँ मैं, इतना प्यार करता हूँ मैं तुमसे। अरे भैया चलो, क्या नॉट वर्किंग? Telegram लिंक नहीं चल रही है क्या? ओ भाई साहब एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट रुक जाओ, मैं अभी इसको ठीक कर रहा हूँ। एक सेकंड रुक जाओ, मैं यहीं बैठा हूँ, मुझे चेक करने दो प्लीज एक बार Telegram लिंक कौन सी डली हुई है यहाँ पे, ठीक है। बस मैं एक बार चेक कर लूँ। भाई Telegram लिंक सही तो है मेरे ख्याल से यार, टी डॉट एम ई स्लैश padhle इन, यही लिंक है मेरे ख्याल से। देखो मैं अपने फोन में खोल के देख लेता हूँ एक बार, एक सेकंड रुक जाओ, मैं अपने फोन में खोल के देख लूँ पहले। हाँ पहले ऐड दे दो। ओ जूतों का ऐड आ रहा है मेरे पास में, वाह भाई मैं क्लिक कर रहा हूं तो, तो सही खुल रहा है, ठीक है। ये देखो सही लिंक खुल रही है, पता नहीं क्या इशू आ रहा है। चलो कोई बात नहीं, मैं तुमको क्या कह रहा हूं, मैं तुमको इतना सा कह रहा हूं कि तुम Telegram पे चले जाओ खुद, ठीक है, Telegram पे चले जाओ और ऐसा सा दिखेगा ये ग्रुप, ठीक है, ऐसा सा दिखेगा। इसमें जो लास्ट मैसेज है ना वो यही है जो मैंने वीडियो का डाल रखा है, ठीक है। इसके ऊपर ये Telegram पे जाओगे तुम तो तुमको ये सब देखने को मिल जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये देख लो, यहाँ पर भी वही लिंक दी हुई है, टी डॉट एम। अच्छा अगर तुमको क्यूआर कोड स्कैन करना हो, अगर इससे काम हो रहा हो तो ठीक है, मैं क्यूआर कोड भी डाल देता हूँ। ये देख लो भाई क्यूआर कोड, अगर तुम इससे स्कैन कर पाओ कभी तो, वैसे तो ब्लर दिखेगा यार, पर मैं क्यूआर कोड Instagram के ऊपर डाल दूंगा अपने, ताकि तुम इसको इजीली, अ, यूज कर पाओ, ठीक है। अदरवाइज तुम यहाँ से देख लो, वैसे चल रहा है नहीं चल रहा है, क्या प्रॉब्लम आ रही है तुमको यार, चल रहा है ना अभी? डैशिंग प्रणय भैया, thank you so much Akif. I don't think so यार कि फोकस लेगा, मैनुअल फोकस पे सेट है, ठीक है। और मैं इसको यहाँ से यहाँ भी नहीं डाल सकता अभी, पता नहीं मैं कैसे डालूंगा। खैर चलो कोई नहीं, ठीक है। कुल मिला के मेरे कहने का मतलब क्या है, बस इतना सा है कि इसको तुम देख लो, वरना Telegram पे जाके सर्च कर लो, padhle 9th एंड 10th, ठीक है, padhle 9वीं एवं 10वीं। Thanks for ever, thank you so much DJ नॉकटॉम। चलो भाई आगे बढ़े जीवन के अंदर, आखिरी चैप्टर फटाफट कर लेते हैं 5-10 मिनट के अंदर, है ना। चलो भाई लाइफ लाइन्स ऑफ नेशनल इकोनॉमी, भाई सिंपल सी बात है, मान लो कि मैंने दुकान डाल ली, मैंने फैक्ट्री डाल ली, मैंने बिस्कुट बना लिया, पर मेरे पास में बिस्कुट का अगर ऑर्डर ही नहीं आएगा, भाई मेरी बात, मेरी बात सुनो, मेरे पास में बिस्कुट की फैक्ट्री है, है कि नहीं? अब बिस्कुट बना लिया आपने बहुत सारा, कौन सा बिस्कुट खाओगे तुम? जिम जैम खाओगे, हाइड एंड सीक खाओगे, कौन सा खाओगे? चलो लेट्स से कि एक नया बिस्कुट बना लिया, गट्टू बिस्कुट। गट्टू बिस्कुट के अंदर क्या है कि सारे टाइप के बिस्किट्स मिक्स्ड है, ठीक है। अब Gattu biscuit is the new biscuit that we have produced right now, ठीक है। Now the thing is that if we don't get any orders from outside, how will we get orders in the first place? तो नंबर 1, हमको कोई फोन लगा के बोलेगा कि भैया 5000 बिस्कुट के पैकेट भेज दो, है ना। मतलब कोई दुकानदार पांच हजार ही मांगेगा, दो तीन तो मांगेगा नहीं। भैया एक हजार बिस्कुट के पैकेट भेज दो, ठीक है। तो बिस्कुट के पैकेट मांग रहा है कुल मिला के, है ना। तो ये कैसे हुआ, उसने मुझे फोन लगाया। दूसरा तरीका क्या हो सकता है कि मुझे मेल डाल दे कि I I want to place an order for fifty thousand biscuit के पैकेट्स टाइप्स या थाउजेंड बिस्कुट के पैकेट टाइप्स, तो मेल डाल दिया, ठीक है। अब ये चीज कैसे हो पाई, क्योंकि हम कम्युनिकेट कर रहे हैं ना। मान लो कि वो मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं था, मैं बिस्कुट बना के बैठ गया, ठीक है, मैंने पचास हजार बिस्कुट बनाए अपने फैक्ट्री के अंदर, मैं बस बाहर जाके ताक रहा हूं बालकनी में कि कोई बिस्कुट लेने आ जाए, कोई बिस्कुट लेने आ जाए, तो भाई ऐसा तो होगा नहीं, है ना। तो कम्युनिकेट तो करना पड़ेगा भाई, बातचीत तो होनी चाहिए, बिना बातचीत को तो हमारी लाइफ लाइन ही नहीं चलती है, है ना, है ना। मैं इस चैप्टर के सेंस से बोल रहा हूं, तुम अपनी अलग लाइफ लाइन की बात मत करना कि हाँ भैया मैं बात नहीं करता हूं तो मेरी लाइफ लाइन नहीं चलती है, ठीक है। <laughs> तो अभी इस पे ध्यान दे लो, ठीक है। तो कुल मिला के मेरा कहने का मतलब क्या है, what I am trying to say is the very simple fact is कि if I am if I manufacture something I need something to communicate, ठीक है, कहीं ना कहीं से कम्युनिकेशन तो लगेगा। अब मेरे पास में भैया मनोज भैया का फोन आ गया, ठीक है, अमृतसर से मनोज भैया ने बोला कि एक काम करो यार, तुम ना हमारे पास में एक हजार बिस्कुट का पैकेट भेज दो। अब उन्होंने तो ऐसा बोल दिया, अब मेरे पास में ऑर्डर भी आ गया, अब मैं खुश कि यस ऑर्डर आया, चलो आज तो पार्टी करेंगे, ठीक है। पर मैं जब घर आया तो मैंने सोचा कि यार इन्होंने हजार बिस्कुट के पैकेट मांग तो लिए हैं, अब मैं वहां तक पहुंचाऊंगा कैसे, ठीक है। अब बिस्कुट उनको देना भी तो है, सिर्फ ऑर्डर थोड़ी लेना था। तो अगर बिस्कुट देना है तो मुझे ट्रांसपोर्ट की जरूरत पड़ेगी। तो इस पूरे ट्रेड एंड कॉमर्स में सबसे इंपॉर्टेंट दो चीजें कौन सी हुई, एक तो हो गई कम्युनिकेशन और दूसरा हो गया ट्रांसपोर्ट। तो life lines of national economy क्या हो गई, कम्युनिकेशन एंड ट्रांसपोर्ट। चैप्टर समाप्त। इससे ज्यादा और क्या लोगे जीवन में यार। चलो बहुत ही बढ़िया तरीके से हमने गट्टू बिट्टू मनोज सब कर करके समझ लिया। अब मेरा वो रिमोट कहाँ गया यार, मैं कहाँ रख देता हूँ यार, <laughs> रिमोट कहाँ गया? अच्छा वैसे रिमोट की जरूरत ही नहीं आज तो अपने को ना, हाँ आज तो आज से पढ़ा रहे हैं यार, रिमोट की आदत हो गई मुझे, सॉरी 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 गाइस। चलो ट्रांसपोर्ट इंपॉर्टेंट क्यों है भाई? ट्रांसपोर्ट इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि उससे हमको खाने मिलता है। मतलब बेसिक सवाल है ना, इतना तो समझ में आता ही है, ये तो पढ़ने की जरूरत नहीं हमको। ट्रांसपोर्ट ऑब्वियसली इसलिए इंपॉर्टेंट है ताकि हम गुड्स एंड सर्विसेज मूव कर पाए। अगर मुझे बिट्टू के घर जाना है तो मैं कैसे जाऊंगा? ट्रांसपोर्ट से जाऊंगा, रोड से जाऊंगा, ठीक है। अगर दूर रहता होगा तो ट्रेन से जाऊंगा, अगर दूर रहता है और मेरे पास में पैसे आ गए तो फ्लाइट से जाऊंगा, अगर बहुत दूर रहता है, ठीक है, तो मैं शिप में बैठ के चले जाऊंगा। पर गिवन that कि गट्टू से उतना प्यार भी है मुझे, नहीं हो तो मैं नहीं जाऊंगा, ठीक है। Transport communication and trade are complementary, मतलब ट्रांसपोर्ट कम्युनिकेशन बढ़ेगा तो ट्रेड बढ़ेगा, ट्रेड बढ़ेगा तो ट्रांसपोर्ट कम्युनिकेशन अगेन बढ़ेगा, ठीक है। ये सब कॉम्प्लीमेंट्री है। क्यों? क्योंकि साइंस एंड टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट हुआ है। भाई ये फोन पे मैं बात कर पा रहा हूं, ये मैंने किसी को फोन लगाया, ठीक है, हेलो, और फिर किसी दूसरे ने उठाया, हाँ भैया बोलो, तो ये किसके कारण हो रहा है? टेक्नोलॉजी के कारण ही हो रहा है, ठीक है। भाई मैं फ्लाइट में घूम रहा हूं तो फ्लाइट कैसे चल रही है भाई? टेक्नोलॉजी से ही चल रही है। ऐसा तो नहीं कोई धक्का लगा रहा है और फिर उसको कैसे के फूंक मार के उड़ा रहा है, टेक्नोलॉजी यूज हुई है, ठीक है। हाँ, एनीवेयर डोर वाह, एनीवेयर डोर की बातें हो गई गाइस, सब खत्म। कल पेपर वेपर नहीं होगा तुम्हारा, ठीक है? हम कल डोरेमोन देखेंगे। <laughs> बढ़िया मजाक करते हो तुम लोग यार, लाइफ के अंदर मजा आता है मुझे देख के ये। ओ भाई साहब क्या बात है यार, चैट, ओहो बहुत सारे सुपर सुपर चैट भेज दिया यार, सुपर चैट बोलने वाला था मैं। चलो आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट क्या भैया? लैंड, एयर, वाटर, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। लैंड में क्या क्या आ गया? रोडवेज, रेलवेज, पाइपलाइन, ठीक है। वाटर में क्या क्या आ गया? दो टाइप के वाटरवेज, एक इनलैंड जो कि देश के अंदर के अंदर होते हैं ओवरसीज, और एयर में कौन सा आ गया? इंटरनेशनल, डोमेस्टिक। डोमेस्टिक के अंदर क्या गया? पब्लिक अंडरटेकिंग और प्राइवेट अंडरटेकिंग। तो पब्लिक में पहले एयर इंडिया था, अब एयर इंडिया भी मतलब काफी ज्यादा हद तक प्राइवेट सेक्टर में बिक चुका है। और प्राइवेट अंडरटेकिंग में कौन कौन से एयरलाइंस हो गई? इंडिगो हो गई, एयर एशिया हो गई, किंगफिशर जो कि थी एक जमाने में, ठीक है। फिर विजय माल्या भाग गए देश छोड़कर, ओह सॉरी। फिर अलग अलग टाइप के यहाँ पर रोड्स दे रखे हैं तुमको, ठीक है। कौन कौन से रोड्स हैं? एक सेकंड, हाँ एक सेकंड, सॉरी, रोड्स वाला एक क्वेश्चन ये बन जाएगा तुम्हारा डायरेक्टली, ठीक है। एक क्वेश्चन कौन सा बन जाएगा कि road why is roadways better over railways, ठीक है। अब क्लासिफिकेशन ऑफ रोड्स तो देखो पांच छह टाइप के रोड्स है। एक तो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवे, तो एक क्वाड्रिलेटरल है, क्वाड्रिलेटरल समझ जाओ कि चार सिटीज को लिंक करता है, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, मुंबई, ये सबसे चार इंपॉर्टेंट सिटीज है। और ये छह लेन के बिल्कुल सुपर मक्खन रोड है। इनको कौन इंप्लीमेंट करता है? एनएचएआई। तो जितने भी रोड्स हैं तुमको क्या याद रखना है कि ये किन चीजों को लिंक कर रहा है और इनको मेंटेन कौन करता है और इसका यूज क्या है, ठीक है। बस यही चीज तुमको सारे रोड्स में याद रखनी है और कुछ भी याद नहीं रखना, तुम्हारा काम बड़ी आसानी से हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़े। नेशनल हाईवेज क्या लिंक करता है? Extreme parts of the country. इसको मेंटेन कौन करता है? सीपीडब्ल्यूडी, ठीक है। जैसे हिस्टोरिकल शेरशाह सूरी मार्ग is NH one from Delhi to Amritsar. State highways जो कि स्टेट के कैपिटल को बाकी डिस्ट्रिक्ट से लिंक करता है, ठीक है। इसको कौन मेंटेन करता है? पीडब्ल्यूडी। भाई इसको सेंट्रल पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट करता है और इसको सेंट्रल हटा दो पीडब्ल्यूडी करता है, सिंपल, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट रोड्स क्या है भाई? डिस्ट्रिक्ट रोड्स जो कि डिस्ट्रिक्ट जो हेडक्वार्टर है उनको टाउन से लिंक करता है, ठीक है। इसको कौन मेंटेन करता है? जिला परिषद, जो कि एक लोकल बॉडी हो गई, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। अदर रोड्स और कौन कौन से रोड्स है भाई? एक सेकेंड, लाइव व्यूइंग देख रहा हूं मैं फिर से यार, एक बार देखे तो सही कि क्या चल रहा है हमारे लाइव में। 5.3 के लोग देख रहे हैं भाई, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। चलो वेरी नाइस, ठीक है। ठीक है, बॉर्डर रोड कौन सा हो गया? जो कि रोड्स बॉर्डर पे, अदर रोड्स मतलब जो कि गांव के जो रोड्स जो बड़े से बड़े हाईवे से छोटे छोटे कच्चे रास्ते निकलते हैं, धमाल मूवी के अंदर तुमने देखा था, ठीक है। चलो बॉर्डर रोड जो कि बॉर्डर पे होता है, जो हमारे लिए जो मेन फूड एम्यूनेशन वगैरह है डिफिकल्ट टेरेन में, वो हमको प्रोवाइड करते हैं। रोड डेंसिटी क्या होता है? रोड डेंसिटी मतलब लेंथ ऑफ रोड पर 100 स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। इंडिया की रोड डेंसिटी 142.68 किलोमीटर, मतलब बेसिकली कि 100 किलोमीटर एरिया, मतलब 100 किलोमीटर स्क्वायर एरिया के अंदर कितने किलोमीटर लेंथ की रोड है, ठीक है। चलो अब देखो रेलवेज की बात करते हैं तो रेलवेज सबसे अब देखो जब तुम ये आंसर लिखोगे ना तो कुछ कीवर्ड्स हो गए, जैसे ये कीवर्ड हो गया प्रिंसिपल मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट, ठीक है। फिर बॉर्डर रोड के अंदर क्या क्या हो गया 1960, ठीक है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, फिर डिफिकल्ट टेरेन, ठीक है, मैटर, हाँ ये चीजें हो गई इंपॉर्टेंट, ठीक है। सिमिलरली जब भी तुम स्टेट हाईवेज की बात करो तो कैपिटल विद डिस्ट्रिक्ट्स, पीडब्ल्यूडी, ठीक है, ऐसी चीजें, ये सब चीजें अंडरलाइन करने की होती है भाई, इससे नंबर मिलता है, ठीक है। चलो ऊपर आते हैं, थोड़ा समय लगता है ऊपर आने में, ठीक है। फिर conducts multifarious activities like business pilgrimage along, ठीक है, business pilgrimage, transportation of goods to long distances, ठीक है। फिर ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये जनरल डायरेक्टली पूछा जा सकता है तीन मार्क्स के अंदर, ठीक है। Advantages of roadways over railways, ठीक है, क्या क्या है, कंस्ट्रक्शन कॉस्ट इज लेस, ठीक है। इसमें एक और चीज है, डोर टू डोर सर्विस देता है, ठीक है। इसको हम ऐसी ऊंची खड़ाई, खड़ी चढ़ाई पे हम बना सकते हैं। रेलवेज के साथ में क्या क्या प्रॉब्लम है भाई, लोग मग्गे चुरा के ले आते हैं यार बाथरूम के अंदर से, बेडशीट चुरा लेते हैं, दिक्कत है सबसे बड़ी थेफ्ट, सच्ची मजाक नहीं कर रहा हूं, सच्ची में बहुत बड़ी दिक्कत है भाई। अगर तुम एक मग्गा भी चुरा लो तो भाई दो सौ तीन सौ रुपए का नुकसान हो गया ना, क्योंकि वो स्टील वाले होते हैं। <laughs> ठीक है, मैंने <laughs> और तुम क्यों चुराओगे, छोटी बच्ची हो गया, हाँ छोटी बच्ची हो गया, कोई भी आपसे मग्गा चुरा तो उसको बोल देना छोटी बच्ची हो गया, उसको हम एक मग्गा दे देंगे अपनी तरफ से, ठीक है, पर मग्गे नहीं चुराना यार, ऐसा काम मत करो, ठीक है। और बहुत सारे परसेंट टिकट के बिना चले जाते हैं यार, ठीक है, तो ये भी समस्या है। पाइपलाइन, पाइपलाइन क्या है, पाइपलाइन से क्रूड ऑयल और इस टाइप की चीजें हम ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। एक सेकंड थोड़ा ऊपर चलेगा वो, ठीक है, अरे चलो पाइपलाइन क्या है, use to transport crude oil, petroleum product, जो ऐसे भी ऐसे जो भी फ्लूइड वाली चीज होती है ना उनको इजीली ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। सॉलिड्स भी ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है, थ्रू स्लरी, मतलब उनको कन्वर्ट, मतलब क्या होता है कुछ पाइपलाइंस को हम स्लरी में कन्वर्ट कर देते हैं तो उससे हम ये चीज कर सकते हैं, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया, एक सेकंड ना मैं ये चैट वापस से रिफ्रेश कर दूं, फिर से चैट हैंग हो गई है, ठीक है, तब तक सुनते जाओ और क्या क्या लिखा है, ठीक है। रूल्स आउट ट्रांसशिपमेंट लॉसेस, मतलब भाई जैसे ट्रक कभी पलटी मार जाता है, ठीक है, पेट्रोल डीजल सबका खर्चा लगता है, तो ये चीज इसमें नहीं होती है, ठीक है, तो ये काम हमारा बच जाता है। अरे सही दिख रहा है ना, ठीक है। चलो अब ये इंपॉर्टेंट गैस पाइपलाइन, ये पाइपलाइन यहाँ पर कुछ कुछ इंपॉर्टेंट दे रखी है, इंपॉर्टेंट याद रखना, ठीक है। चलो वाटरवेज क्या है, वाटरवेज सबसे सस्ते मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट है, ठीक है, most suitable for carrying heavy and bulky goods, ठीक है, हैवी जितने भी गुड्स होते हैं वो हम इजीली इससे कैरी कर सकते हैं। फ्यूल एफिशिएंट भी होते हैं, एनवायरनमेंट फ्रेंडली भी होती है। National waterways one, national waterways two, national waterways three, ये तीनों नाम याद कर लो, एग्जांपल डायरेक्टली पूछ सकते हैं। जब भी तुमसे क्वेश्चन के अंदर पूछा जाए वाटरवेज के बारे में तो ये तीन पॉइंट के साथ में ये भी डाल देना, इंप्रेशन बहुत अच्छा पड़ेगा, नंबर पूरे के पूरे मिलेंगे और चेक करने वाला खुश हो जाएगा। जो तुम बेच रहे हो ना अपना आंसर वो बहुत अच्छे तरीके से बिक जाएगा, ठीक है। मेजर सीपोर्ट्स कौन कौन से हैं, ठीक है, ये मेजर सीपोर्ट्स दे रखे हैं, ये सीपोर्ट्स ऐसे कैसे याद रख लो, ठीक है। ये तुम्हारे मैप पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, जो हमने मैप का सेशन कराया था जो कुछ अठारह बीस मिनट का था, उसके अंदर हमने सारे मैप के क्वेश्चंस कवर किए थे, तो उसमें ये सारी चीजें कवर की थी। ये मैप में तुमको ऐसे कैसे मार्क करने को आ सकते हैं, कोई कोंडला पोर्ट का है, मुंबई, मोरमुगांव, न्यू मैंगलोर, टुटिकोरिन पोर्ट, ये सब पोर्ट्स कहाँ पे। Airways fastest and most comfortable और लग्जरीज में सबसे ज्यादा ये होता है, फास्टेस्ट होता है भाई। अगर मुझे यहाँ से साउथ, साउथ में जाना है तो मुझे दो तीन दिन लग जाता है, पर अगर मैं फ्लाइट से हूँ तो दो घंटे में पहुंच जाऊंगा, ठीक है, तो ये चीज है।
जैसे देखो तुम्हारी एग्जाम चल रही है, देखो मैं तुमको एक असलियत की बात बताता हूँ, बिल्कुल सच्ची बात बता रहा हूँ, मजाक नहीं कर रहा हूँ, और मैं कोई ऐसे महान बनने की भी कोशिश नहीं कर रहा, एक फैक्ट बता रहा हूँ, ठीक है। कल मैं जाने वाला हूँ साउथ, ठीक है, क्योंकि मेरे जितने भी घर वाले हैं वो सब गए हैं पौंडीचेरी घूमने, और मैंने उनको बोला कि आप लोग चले जाओ, क्योंकि उनकी छुट्टियां चल रही है सबकी, ठीक है। मैंने उनको बोला कि भैया आप लोग चले जाओ, मैं अभी नहीं आ पाऊंगा। और मैं क्यों नहीं आ पाऊंगा, क्योंकि अभी सोशल का पेपर आने वाला है, तो मुझे उसके लिए ऑल डे काम करना पड़ेगा, मुझे कंटेंट बनवाना पड़ेगा, मुझे उसके लिए लेक्चर लेने पड़ेंगे, मैराथन लेनी पड़ेगी, ठीक है। तो इसी कारण मैं नहीं गया हूँ, ठीक है। तो तुम समझ लो, मतलब मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, सच्ची मुच्ची की बात है ये। मैं अपने फोटो भी दिखा दूंगा, घर वाले बढ़िया घूम रहे हैं पौंडीचेरी में, बीच में जाके फोटो भेज रहे हैं मुझे, पर मैंने बोला कोई बात नहीं, हम पहले बच्चों के एग्जाम करा दें मस्त तरीके से, ठीक है, क्योंकि मेरे भाई बंधु हैं, मेरे दोस्त हैं, बहुत प्यार करता हूँ मैं इनसे, तो इनके लिए ट्रैवल वेवल करने की कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। You have travel without ticket, हाँ भाई मैंने ट्रैवल किया है टिकट के अंदर, बिना, बिना टिकट के एक, एक बार ही किया होगा, पर वो, वो ट्रेन में नहीं, वो मुंबई लोकल में किया है, ठीक है। मतलब मुंबई लोकल में बहुत सारे लोग चढ़ जाते हो, तुम इजीली चढ़ पाते हो, क्योंकि कई बार क्या होता है, मतलब ऐसा नहीं कि मैं बीस रुपए देने में कतरा रहा था, भाई है मेरे पास बीस रुपए, यार इतना भी गरीब नहीं हूं यार मैं, <laughs> ठीक है, मैं गरीब हूं, मैं गरीब हूं, वैसी वाली हालत नहीं है, थैंक गॉड, मतलब टचवुड <laughs> वैसी नहीं है। पर कहने का मतलब क्या है मेरा कि उसमें ना कई बार ऐसा तो मुंबई लोकल के अंदर कहानी बताता हूँ कि जब भी तुम स्टेशन पे आते हो तो भीड़ इतनी होती है, इतनी ज्यादा होती है कि और ट्रेन बहुत जल्दी जल्दी निकलती है, ठीक है, तो तुम्हारे पास इतना टाइम नहीं होता कि तुम टिकट विकट कर पाओ। और उसमें एक दिक्कत होती है कि मोबाइल ऐप से तुम स्टेशन के अंदर खड़े होकर टिकट बुक नहीं कर सकते, मतलब उसके लिए तुमको स्टेशन से कम से कम सौ मीटर दूर होना पड़ता है, सौ दो सौ मीटर, जो मुंबई से वो समझ पाओगे मेरी बात, ठीक है। तो तुम जैसे रेलवे स्टेशन है तो रेलवे स्टेशन के अंदर खड़े होकर मोबाइल से टिकट बुक नहीं कर सकते हो, तुमको मोबाइल से टिकट बुक करना है तो तुमको सौ दो सौ मीटर दूर खड़े होना पड़ेगा स्टेशन से, ठीक है। झूठ क्या बोल रहा हूँ, सच बता रहा हूँ, गया हूं भाई बिना टिकट के, और एक बार मुझे पकड़ भी लिया था, तो बीस रुपए के टिकट के चक्कर में मुझे तीन सौ रुपए की पेनल्टी ठुक गई थी। तब के बाद से मैंने आज से सबक लिया कि भाई हम कभी भी बिना टिकट के ट्रैवल नहीं करेंगे, ठीक है। चलो पाइपलाइन बात हो गई, ठीक है। तो रोड जो है वो सॉरी एयर एयरवेज जो है अलग अलग टेरेन्स कवर कर सकते हैं, क्योंकि किसको चढ़ना तो नहीं, उसको बस उड़ना ही है, ठीक है। एयर इंडिया है वो बहुत सारी है अभी तो, पर एक्सपेंसिव बहुत होता है, ठीक है, ऑब्वियसली बात है एक्सपेंसिव है। जहां ट्रेन में तुम्हारा काम हजार पंद्रह सौ में होता है, यहाँ पर तुम्हें पांच छह हजार रुपए लग जाता है। अब देखो कम्युनिकेशन होता है दो टाइप का, एक होता है पर्सनल कम्युनिकेशन कि मैंने है ना किसी को फोन लगा लिया, हेलो क्या कर रहे हो, ठीक है, मैंने ऐसे करके फोन लगा लिया। दूसरा कम्युनिकेशन क्या होता है कि मैंने फोन, जैसे अभी अथर भैया से फोन लगाया मैंने, तो उन्होंने तुमसे बात की, तो वो मास कम्युनिकेशन हो गया। ये जैसे मैं जो करता हूँ मास कम्युनिकेशन, मैं बोल एक रहा हूँ, सुनने वाले बहुत सारे, ठीक है। तो जब भी सुनने वाले बहुत सारे होते हैं, जब भी मास में लोग सुन रहे होते हैं, अभी भाई मेरी आवाज को साढ़े पांच हजार लोग लाइव सुन रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, तो ये मास कम्युनिकेशन हो गया। अगर मैं सिर्फ एक ही बंदे को समझा रहा होता तो पर्सनल कम्युनिकेशन हो जाता। तो इसके क्या क्या एग्जाम्पल्स हैं, इसका एग्जाम्पल जो किताब में लिखा है, वैसे किताब में यूट्यूब तो लिखा नहीं है, ठीक है, किताब में वही पुरानी बात लिखी हुई है। पोस्टल लेटर हो गया, ठीक है, तो ये पर्सनल कम्युनिकेशन में आ गया हमारा, ठीक है। तो हम इससे पोस्टल लेटर से क्या कर सकते हैं, मतलब हम पोस्ट वोस्ट भेज सकते हैं, ठीक है, शादी की पत्रिका भेज सकते हैं, ठीक है। तुमको शादी की बहुत एक्साइटमेंट है ना, इसलिए मैं बोल रहा हूँ शादी की बात। फर्स्ट क्लास मेल के अंदर हम कार्ड्स और एनवेलप, जैसे कि अगर मुझे शादी की पत्रिका भेजनी है तो फर्स्ट क्लास मेल भेजूंगा। सेकंड क्लास मेल के अंदर वही न्यूज़पेपर, पीरियोडिकल, जो मैगजीन अगर आती है, चंपक वंपक, वो सब भेज सकते हैं, ठीक है। अच्छा, ये जो छह मेल चैनल्स है इनका नाम याद रख लो, ठीक है, Rajdhani, metro, green, bulk mail और पीरियोडिकल और बिजनेस, ये छह मेल चैनल्स है, इनका नाम याद रख लो, रिमेंबर दीजिए, ये रटने वाली चीज है, समझने वाली क्या है इसमें, इसको रट लो, रिमेंबर, ठीक है, एग्जाम में आ सकता है। टेलीकॉम, टेलीकॉम नेटवर्क बहुत बड़ा है, ठीक है, और अब तो और बड़ा हो गया। मास कम्युनिकेशन, अब देखो ये तो पर्सनल कम्युनिकेशन हो गया, अब मास कम्युनिकेशन की बात करता है, ठीक है, ये हमारे सब पर्सनल में आ गया, ठीक है। मास कम्युनिकेशन में क्या क्या भाई, provides entertainment and spreads awareness, ठीक है, तो ये टीवी की बात कर रहे हैं यहाँ पर हम, ठीक है। फिर फीचर फिल्म, ठीक है, अरे थोड़ा ऊपर, अरे और ऊपर, ठीक है, जैसे रेडियो हो गया तो आकाशवाणी, और इससे क्या होता है, रेडियो वीडियो से मास से क्या होता है, सबसे पहले बात तो अवेयरनेस फैलती है, ठीक है भाई। जैसे कोविड आया तो कोविड पता कैसे चला हमको, न्यूज चैनल्स के कारण पता चला, हालांकि न्यूज चैनल्स ने और भी कुछ कुछ बता दिया हमको, फालतू की बात है, पर फिर भी समझ लो। फीचर फिल्म, ठीक है, इंडिया द लार्जेस्ट, बहुत पिक्चर ही पिक्चर बन रही है यहाँ पे, समझ से कोई दिक्कत, पिक्चरों की कोई कमी नहीं हमारे देश के अंदर, ठीक है। जो central board of film certification वो बताती है कि भाई अथॉरिटी देती है, मतलब यू ए यू ए वो जो रेटिंग दिखता है ना तुमको पिक्चर स्टार्ट होने से पहले, वो ये देती है। किसी ने एडल्ट मूवी तो नहीं देखी ना अभी तक, तुम एडल्ट नहीं हुए हो, ठीक है, पर मुझे पता तुमने देख रहे हो, मैं जानता हूं तुमको, कम नहीं हो ना तुम, इसलिए। चलो इंटरनेशनल ट्रेड, अच्छा इंटरनेशनल ट्रेड, अच्छा बैलेंस ऑफ इंटरनेशनल ट्रेड तुमसे पूछा जाए तो ये क्या बोलोगे तुम कि देखो दो टाइप का होता है, एक होता है फेवरेबल और एक अनफेवरेबल, ठीक है। फेवरेबल मतलब कि फेवरेबल हम उसको बोलते हैं जब हमारा इंपोर्ट कम होता है और एक्सपोर्ट ज्यादा होता है, ये हमारे लिए फेवरेबल है। क्यों फेवरेबल है भाई? क्योंकि ये इसलिए फेवरेबल है क्योंकि हम इंपोर्ट कम कर रहे हैं, मतलब हम बाकी कंट्रीज पे कम डिपेंडेंट है, और एक्सपोर्ट ज्यादा कर रहे हैं, मतलब हमारे इंडिया की जो कंपनीज है वो ज्यादा ज्यादा ग्रो हो रही है, वो ज्यादा ज्यादा दूसरी कंट्रीज में जा रही है, वो अपना बिजनेस बढ़ा रही है, तो इसलिए हमारे लिए फेवरेबल है। अगर हमारा इंपोर्ट ज्यादा है और एक्सपोर्ट कम है तो इसमें क्या दिक्कत है? इसमें दिक्कत है कि हम बाकी कंट्रीज पे डिपेंडेंट ज्यादा है क्योंकि हमको इंपोर्ट ज्यादा करना पड़ रहा है, और एक्सपोर्ट कम कर रहे हैं हम, इसका मतलब कि बाकी कंट्रीज हम पे कम डिपेंडेंट है, ठीक है, और हम उन पे ज्यादा डिपेंडेंट है, और इससे हमारा धंधा भी कम, मतलब धंधा इतना बढ़ नहीं पा रहा है क्योंकि हम बाहर से ज्यादा इंपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए फेवरेबल कौन सा है जिसमें एक्सपोर्ट ज्यादा हो और इंपोर्ट कम हो, ठीक है, और अनफेवरेबल कौन सा है जिसमें इंपोर्ट ज्यादा हो और एक्सपोर्ट कम हो, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया, आगे बढ़े, ठीक है। हाँ, अब हम इंपोर्ट क्या क्या करते हैं, मेजरली इंपोर्ट हम करते हैं जेम्स, ज्वेलरी, पेट्रोलियम, क्रूड, ये पेट्रोलियम ऑब्वियसली बात है तुमको पता है पेट्रोलियम इंपोर्ट ही करते हैं, और एक्सपोर्ट क्या क्या करते हैं, agriculture, base metals, gems etcetera, ठीक है। चलो विद दैट बीइंग सेड हमने सारे चैप्टर्स कंप्लीट कर लिए। वैसे मैंने एक घंटा बोला था, पर देखो शुरू के दस बीस मिनट तो मैंने बात ही की, तो इफेक्टिवली मैंने डेढ़ घंटे के अंदर अंदर पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लिया, फटाफट रिवाइज कर लिया है। अब मेक श्योर अगर तुम किसी और को भेज रहे हो तो उसको बोल दो कि भाई टू एक्स पे इसको देख ले फटाफट। और अगर तुम लगता है डिस्क्रिप्शन में ये काम नहीं किया है तो भाई मुश्किल से तुम्हारे जीवन के बीस सेकंड लगेंगे, ये प्लीज कर दो, आई रिक्वेस्ट यू, जिससे मुझे आइडिया लग जाए कि भाई तुम्हारे लिए अब करना क्या है, ठीक है, क्योंकि तुम तो छुट्टियां मनाओगे थोड़े दिन तक, पर हमको तो तैयार रखना ना, क्योंकि तुम हमको पढ़ने का साथ खत्म थोड़ी करना है, ठीक है, तुमको यहीं रहना है, तुम कहां जाओगे, ठीक है।
तो इस साथ को बरकरार रखने के लिए हम बहुत तगड़ी तगड़ी चीजें लाएंगे, सबसे related maths, biology, commerce, JEE, NEET, CUET, सबसे रिलेटेड। तो तुम बस बताओ कि तुम क्या करने वाले हो, उस अकॉर्डिंग हम चीजें डिस्कस कर लेंगे और देख लेते हैं कि हम अपने, अ, इसमें कहाँ हैं। ओ भाई साहब, दैट्स सो नाइस। चलो, तो दैट बीइंग सेड, हम आ गए हैं social science की जो हमने की है। देखो, this is the last time in your life कि तुम social science पढ़ रहे हो, और तुम्हारी लाइफ में लास्ट टाइम ये है कि तुम social science की कोई मैराथन देख रहे हो, तो मतलब, अ, लाइव स्ट्रीम देख रहे हो। इसके बाद में तुमको किसी और के देखने तो अलग बात है, पर हमारी तरफ से मैंने तुमको जैसा बोला कि यार मैं लंबी लाइव स्ट्रीम नहीं खींचूंगा। लंबी लाइव स्ट्रीम के कुछ फायदे यूट्यूब की तरफ से भी होते हैं कि यार लाइव स्ट्रीम में व्यूइंग ज्यादा होती है, व्यू काउंट ज्यादा होता है, वॉच आवर ज्यादा होते हैं, व्यूज टोटली ओवरऑल ज्यादा होते हैं, कॉन्करेंट व्यूइंग बढ़ती जाती है, वो चीज होती है और वो अच्छी भी होती है। पर, अ, लास्ट दिन मेरा ऐसा मानना है कि अब तुम्हें सेल्फ स्टडी करने की ज्यादा जरूरत है, ठीक है। चार घंटे बचे आज के दिन के, आठ ऑल-, ऑलरेडी बच चुके हैं, ठीक है, कितना आ-, आठ बज चुका है, चार घंटे बचे। मैं तुमको ये रिकमेंड करता हूँ ग्यारह बारह बजे तक सो जाओ और सुबह तक पूरी नींद लो अच्छे से, और सुबह तो तुम पढ़ोगे नहीं कुछ, ठीक है, पढ़ना हो तो वन पेज नोट से पढ़ लो। तो मतलब मुश्किल से कुछ दो तीन घंटे बचे हैं, ठीक है। तो ये दो तीन घंटे तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि तुम सेल्फ स्टडी करो। अभी तुम किसी का वीडियो देखोगे ना तो तुम एग्जाम में उसको रिकॉल नहीं रख पाओगे जब तक तुम सेल्फ स्टडी नहीं करते हो। तो इसीलिए मेरी तरफ से बस इतना ही था तुम्हारे लिए। अच्छा, एक मैंने प्रेजेंटेशन के ऊपर वीडियो बना रखा है, वो मैं अच्छे से थोड़े आराम से डाल दूंगा, तुम थोड़ी सेल्फ स्टडी करो। वो मैंने कोशिश की, वो भी दस पंद्रह मिनट का, उसको तुम टू एक्स पे देखना, सात आठ दस मिनट में तुम्हारे लिए लगेंगे उसमें। पर उसमें मैंने तुमको बहुत अच्छी तरीके से बता रखा कि भाई प्रेजेंटेशन कैसे करना है पेपर के अंदर, मतलब उस वो वीडियो तुम्हारे लिए देखना बहुत जरूरी है। और बहुत जरूरी इसलिए है क्योंकि तुमको अगर कुछ नहीं भी आता होगा, जहां पर तुमको जीरो नंबर आ रहे होंगे ना, वहां पर भी मान लो इससे तुमको चार में से जीरो नंबर आने वाले हैं, तो वहां पर वो वीडियो तुमको चार में से दो या चार में से तीन नंबर तो पक्के दिला देगा, क्योंकि मैंने तुमको उसमें बताया अच्छे से कि आंसर बेचना कैसे है, सामने वाले को खुश कैसे करना है, इंप्रेस कैसे करना है, हमको कैसे मेक श्योर करना है कि हमारी गलतियों पर फोकस ना किया जाए और हमारा नंबर ज्यादा से ज्यादा बने, ठीक है। तो अभी एंड टाइम पे हमको सबसे ज्यादा चीज इस बात का ध्यान रखना है कि हमारा नंबर कैसे स-, कम से कम कटे, ठीक है। तो कहां का तुम्हारा नंबर कट सकते हैं, सिली मिस्टेक कर सकते हो, कैसे तुम दस नंबर, पांच, पांच से दस नंबर अपने कैसे इंक्रीज कर सकते हो, वो तुम्हें आने वाला जो पंद्रह मिनट का वीडियो वो पूरी तरीके से बता देगा। वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, मैं उसको स्केड्यूल कर दूंगा, शायद नौ बजे के लिए कर दूंगा, ठीक है। तो तुम नौ बजे जाके देख लेना उस वीडियो को। बाकी मेरी तरफ से लाइव सेशन इतने ही थे, ठीक है। तो हम आ चुके हैं लाइव सेशन जो हमारा आखिरी है, इसके बाद में हम हिंदी की तैयारी तो डेफिनेटली करेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, तुमको उसके लिए भी कहीं नहीं भागना, हिंदी के लिए भी तुम्हें मैराथन्स मिलेंगी, ठीक है। हिंदी का भी हम सेशन करेंगे, हिंदी के अंदर भी तुमको सारी तोड़फोड़ शुरू से लेकर आखिर तक ग्रामर, राइटिंग, लिटरेचर और, अ, मतलब जितनी भी बुक्स हैं, दो बुक्स है शायद उसमें, वो सारी चीज़ें तुम्हारी प्रिपेयर करवाई जाएंगी, तो वो चीज़ें तो तुमको मिलेंगी मिलेंगी। अच्छा, एक जो Telegram के तुमको दिक्कत आ रही है, मैं काम करता हूँ Telegram, अ, लिंक यहाँ पर चेक कर लेता हूँ और एक बार कम्युनिटी पे भी डाल दूंगा, अगर दिक्कत आती है तो तुम कम्युनिटी पे चेकआउट कर लेना, ठीक है। बाकी तुम लोग मुझे चैट के अंदर बताओ कि कैसा चल रहा है तुम्हारा, ठीक है। मैं चलो एक घंटे तिरपन मिनट की हो गई है, मैं दो चार मिनट तुमसे थोड़ी बातचीत कर लेता हूँ, तुम्हारी समस्याएं समझ लेता हूँ, क्या कहना चाह रहे हो, ठीक है। विल मिस यू. अरे मिस यू क्यों भाई, मैं कहीं जा थोड़े रहा हूँ यार, ग्यारहवीं भी तो करनी है। <laughs> कैसी बातें कर रहे हो, छोटी बच्ची हो गया।
ओके, आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, थैंक यू सो मच। ठीक है, तो बहुत मजा आया मुझे, मैंने तीन दिन back to back live stream की। ठीक है, पहले दिन हमने चार घंटे की की, चार घंटे सत्रह, चार घंटे अठारह मिनट कुछ की, मुझे इतना याद है। दूसरे दिन हमने अगेन शायद एक डेढ़ घंटे की की, और आज भी हमने ऑलमोस्ट दो घंटे की लाइव स्ट्रीम कर ली। और आज के लाइव स्ट्रीम में तुमने सबसे ज्यादा प्यार दिखाया, क्योंकि हमने करीब करीब साढ़े सात हज़ार की व्यूइंग क्रॉस कर दी है इसमें। ठीक है, और ऑलरेडी अभी जो मुझे व्यूज दिखा रहा है यहाँ पे एक लाख दस हज़ार व्यूज इस वीडियो पे ऑलरेडी हो चुके हैं। ठीक है, तो जब ये पब्लिश होगा तो तुम्हें कम दिखाएगा, तुम्हें शायद बीस हज़ार दिखाएगा, पर वो एक्चुअली इस पे एक लाख दस हज़ार व्यूज हो चुके हैं। ठीक है, और बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। और देखो मेरी बात सुनो, आखिरी का, आखिरी के कुछ चंद घंटे बचे हैं, तो लोड वोड मत लो, चिल करो, आराम से जाओ। ठीक है, बिल्कुल दिमाग नहीं लगाना, चिल करके जाना है, मस्ती करके आनी है, फोड़ के आना है, आग लगा देंगे हम। ठीक है, और उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए, ठीक है, ये टारगेट हम भी फुलफिल करेंगे, तुम भी फुलफिल करवाओ। ठीक है, ये हिंदी की तैयारी भी पूरी होगी भाई, ऐसा नहीं कि भाई खत्म बस आप जाओ चलो बाय बाय। हिंदी का पेपर भी है ना, हिंदी का पेपर दोगे नहीं दोगे तो वो भी तुमको यहीं प्रिपरेशन मिलेगी, उसको और कहाँ जाओगे ढूंढना। ठीक है, ये फॉर्म तुम एक बार फिल कर देना तुम्हारे पास में अगर जीवन में दस बीस सेकंड दे पाओ तुम तो, क्योंकि अभी अगर कर दोगे तो हम स्टार्ट अभी से कर देंगे प्रिपरेशन इसकी। ठीक है, बाकी सारे वन पेज नोट्स मैं अभी Telegram के ऊपर डालने वाला हूं, तो Telegram लिंक अगर तुम्हारी नहीं चल रही है मैं डिस्क्रिप्शन में एक बार चेक कर लेता हूं। वैसे मेरे फोन में तो चल रही है सही, पर मैं स्टिल चैट के अंदर पिन कर दूंगा, कम्युनिटी पोस्ट पर डाल दूंगा, अपने Instagram पर डाल दूंगा, सब जगह डाल दूंगा। तो दैट बीइंग सेड, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लाइव सेशन के अंदर, नेक्स्ट मतलब लाइव जब भी होगा, बट जो छोटा सा वीडियो आने वाला रात को नौ बजे, वो तुम देख लेना। ठीक है, तब तक के लिए मेरी तरफ से इतना ही। तुम्हारे ऑल द वेरी बेस्ट। कल सुबह हुआ तो मैं एक वीडियो अपलोड कर दूंगा एक मिनट का, तो मैं थोड़ा ऑल द बेस्ट, थोड़ा काम डाउन करने के लिए तुम्हारी एग्जाम से पहले, तो तुम वो वीडियो देख लेना, या फिर हुआ तो मैं अभी से उसको डाल दूंगा। ठीक है, कल सुबह तुम्हारा बेस्ट ऑफ लक करने के लिए, तो कल सुबह भी तुम अगर एक मिनट दे सको तो एक मिनट दे देना, पर उससे मैं गारंटी देता हूं कि तुम्हारी एग्जाम बहुत सिंपल तरीके से जाएगी। तो विद दैट बीइंग सेड, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट लाइव, नेक्स्ट वीडियो या नेक्स्ट लाइव सेशन के अंदर। बाकी तुम लोग Telegram पे जुड़े रहना, Instagram पे जुड़े रहना, अभी Instagram मत चलाओ, ठीक है, अभी रील वील मत देखो, कल घर आके दिन भर रील देखना, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, चलो ओके, तो दैट बीइंग सेड हम लोग मिलते हैं, तब तक के लिए good bye and I will see you. एक सेकंड रुक जाओ, मैं स्ट्रीम बंद करा दूं पहले, ठीक है, बाकी मैं यहीं हूं बीच में, रुक जाओ। चलो मैं वापस से आ गया, पर अब हम इस स्ट्रीम को समाप्त करते हैं। ठीक है, हम लोग मिलेंगे रात को जब भी वो वीडियो आएगा तब, और कल सुबह ऑल द बेस्ट वाला वीडियो आ जाएगा, तो कल तुम्हारा पेपर है। मिलते हैं हम लोग बहुत जल्दी, पर बिल्कुल ऐसे चिल विल करके आना, आग लगा देना, और इतना लोड मत देना, देखो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। ठीक है, पेपर जैसा भी जाए कुछ भी नहीं होगा उसका, वैसे भी आखिरी और social science दे रहे हो तो थोड़ा ऐसे ऐसे बस ऐसा ताव में देना कि हाँ चलो ठीक है यार तेरे लिए जा हमने, मतलब social science को थोड़ी सी दया करके अच्छे तरीके से दे देना। ठीक है, चलो मिलते हैं हम लोग, ठीक है, बाय बाय, चलो थैंक यू सो मच, जय हिंद, वंदे मातरम एंड सी यू ऑल।